हेलो स्टूडेंट्स, आप अगर civil इंजीनियर हो, आर्किटेक्ट हो या फिर INTERIOR डिज़ाइनर हो, आपके फील्ड में 3D मॉडलिंग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अपने पिछले वीडियोस में मैंने बहुत सारे 3D मॉडलिंग के सॉफ्टवेयर और प्रोजेक्ट्स को एक्सप्लेन किया है, जिसमें मैंने autocad और रेविट सॉफ्टवेयर का यूज़ किया हुआ है। बट ये दोनों सॉफ्टवेयर जो हैं वो एडवांस 3D मॉडलिंग के लिए नहीं बने। जो एडवांस 3D मॉडलिंग के लिए सबसे ज़्यादा फेमस और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला सॉफ्टवेयर है वो है SketchUp एंड 3ds max। इन दोनों में मैं 3ds max को ज़्यादा एडवांस मानता हूँ, क्योंकि इसमें हम एडवांस मॉडलिंग, टेक्सचरिंग, लाइटिंग और एडवांस रियलिस्टिक रेंडरिंग भी कर सकते हैं। तो इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 3ds Max complete course for beginners। तो आप अगर बिगिनर हो और बेसिक से 3ds max सीखना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि civil आर्किटेक्ट और INTERIOR डिज़ाइनर अपने 3D मॉडलिंग में यूज़ करता है वो सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। इस कंप्लीट कोर्स में मैंने 3ds max का लेटेस्ट वर्जन 2023 यूज़ किया है। आप चाहो तो ओल्ड वर्जन भी यूज़ कर सकते हो। 3ds max एक advance modelling and rendering software है, तो इसीलिए आपको यहाँ पर एडवांस स्पेसिफिकेशन का कंप्यूटर भी यहाँ पर यूज़ करना होगा। इस वीडियो में मैंने जिस कंप्यूटर का यूज़ किया है उसके स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने आई फाइव नाइन्थ जनरेशन प्रोसेसर का यूज़ किया हुआ है, eight G B RAM and four G B graphics card का यूज़ किया हुआ है। आप चाहो तो विदाउट ग्राफिक्स कार्ड भी यूज़ कर सकते हो, बट आने वाले एडवांस मॉडलिंग और एडवांस प्रोजेक्ट में आपको ग्राफिक्स कार्ड की ज़रूरत यहाँ पर ज़रूर पड़ेगी। अगर आप 3ds max course complete detail में सीखना चाहते हो तो आप हमारे CADDapp को गूगल प्ले स्टोर से download कर सकते हो, जिसमें मैंने सारे सर्टिफाइड कोर्सेज अवेलेबल किए हुए हैं। और अगर आप इंडिया से बाहर रहते हो और हमारे कोर्स को बाय करना चाहते हो तो udemy dot com से आप हमारे कोर्सेज को बाय कर सकते हो। इन सभी कोर्सेज के लिंक और डिस्काउंट कूपन मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर बाय कर सकते हो। तो और देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं यूज़ करने वाला हूँ 3ds max 2023, जो कि ऑटोडेस्क का अभी तक का सबसे लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है। आप चाहो तो कोई भी ओल्ड वर्जन भी यूज़ कर सकते हो। सेम इसी तरह के स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। तो यहाँ पर हमारा 3ds max 2023 ओपन हो गया है। अब यहाँ पर एक स्क्रीन आपको नजर आ रही है, जस्ट आपको इस क्लोज बटन पे जाकर इसे क्लोज कर देना है। तो आपने भी अगर 3ds max newly install किया है तो आपको भी कुछ इसी तरह का विंडो मिलेगा। तो चलिए क्विकली हम 3ds max के इंटरफेस को समझ लेते हैं। तो सबसे ऊपर आपको यहाँ पर टाइटल बार मिल रहा है, जिसमें आपके फाइल का नाम और सॉफ्टवेयर का नाम लिखा हुआ होता है। उसके नीचे यहाँ पर आपको मेन्यू बार मिल रहा है, जिसमें आपको 3ds max के सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे मेन टूल बार यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। इसमें बहुत सारे टूल बार्स रखे हुए हैं जिसका यूज हमें बार-बार अपने 3ds max में करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऑप्शंस है जिसे हमें बार-बार यूज करना पड़ेगा। उसके नीचे यहाँ पर एक छोटा सा बार नजर आ रहा है, देखिए इस पर आप क्लिक भी कर सकते हैं। Modelling, free form, selection, object paint, popular, इसे हम लोग यहाँ पर रिबन बोल सकते हैं। ये अभी छोटा नजर आ रहा है, मगर अगर आप यहाँ पर इस बटन पे क्लिक करोगे तो ये आपको बड़ा नजर आएगा। तो इसे हम रिबन बोल सकते हैं, जैसा कि autocad में होता है। तो इसे आप क्लिक करके छोटा भी कर सकते हो या फिर बड़ा भी रख सकते हो। वैसे हम इसका ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं तो हम इसे छोटा ही रख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर साइड में देखिए, यहाँ पर आपको लेयर्स टूल बार मिलेगा, या फिर आप सीन एक्सप्लोरर भी बोल सकते हो 3ds max language में। इसमें क्या होता है कि जो भी ऑब्जेक्ट्स आप क्रिएट करेंगे वो सारे ऑब्जेक्ट्स की लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप इन ऑप्शंस का यूज करके अपने ऑब्जेक्ट्स को फिल्टर भी कर सकते हैं। तो वैसे हम बिगिनर्स के लिए ये अभी ज़्यादा यूज़ नहीं है, तो आप चाहो तो इसे इस तरह से ड्रैग कर सकते हो यहाँ से और इसे क्लोज भी कर सकते हो ताकि हमें यहाँ पर वर्क स्पेस हमारा बड़ा नज़र आए। तो ये बटन्स आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे, इसे ग्रिप बोल सकते हो। इसके थ्रू आप इन्हें ड्रैग करके बाहर ले जा सकते हो और क्लोज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपको व्यू पोर्ट मिल रहा है। मेन यहाँ पर चार व्यू पोर्ट हमें नजर आ रहे हैं। 3ds max में अलग-अलग व्यूज में काम करना होता है, इसलिए हमें यहाँ पर अलग-अलग व्यूज के लिए अलग-अलग व्यू पोर्ट दिए गए हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टॉप व्यू यहाँ पर दिखाया गया है, यहाँ पर फ्रंट व्यू दिखाया गया है, यहाँ पर लेफ्ट साइड व्यू दिखाया गया है और यहाँ पर 3D पर्सपेक्टिव व्यू दिखाया गया है। तो जो भी ऑब्जेक्ट आप क्रिएट करेंगे उसका फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और लेफ्ट व्यू आप यहाँ पर देख पाएंगे। साथ ही साथ उसका एक पर्सपेक्टिव 3D व्यू भी यहाँ पर आपको नजर आएगा। तो 3ds max में अलग-अलग व्यूज से काम करना होता है, तो इसलिए ये सारे व्यूज यहाँ पर हमें दिखाए गए हैं। आप चाहो तो इन्हें चेंज भी कर सकते हो। आपको चार व्यू पोर्ट नहीं चाहिए, आपको सिंगल व्यू पोर्ट चाहिए तो आप यहाँ पर कॉर्नर में जा सकते हो। देखिए यहाँ पर सेटिंग है, यहाँ पर आप क्लिक करके अलग-अलग व्यू पोर्ट में चेंज कर सकते हो। लाइक सिंगल व्यू पोर्ट तो यहाँ पर सिंगल हो जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पर तीन व्यू पोर्ट को रख सकते हो। जितने व्यूज की आपको रिक्वायरमेंट है उतने व्यू पोर्ट आप रख सकते हो। फिलहाल हम लोग डिफॉल्ट फोर व्यू पोर्ट ही रखेंगे यहाँ पर, तो चार व्यू पोर्ट मैंने यहाँ पर रख दिए हैं। अब यहाँ पर आपको व्यू पोर्ट में और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, इन्हें हम लोग थोड़ी ही देर में देखने वाले हैं। तब तक नीचे आते हैं। यहाँ पर नीचे आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर टाइमलाइन है जिससे आप एनिमेशन क्रिएट कर सकते हो। जी हाँ, 3ds max में एनिमेशन भी आप कर सकते हो। तो ये टाइमलाइन है। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन एक्स वाई जेड एक्सिस नजर आ रहे होंगे, इसे हम कहते हैं कोऑर्डिनेट्स। आप जो भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्रिएट करेंगे उसके coordinates X Y Z coordinates आपको यहाँ पर नजर आएंगे। उम्मीद है आपको कोऑर्डिनेट्स का मतलब पता होगा। कोऑर्डिनेट्स का मतलब होता है हमारे ऑब्जेक्ट की position with respect to X Y Z axis. Okay, तो शॉर्टकट में मैंने बता दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए एनिमेशन कंट्रोल आपको यहाँ पर मिल रहा है। एनिमेशन करते वक्त इन कंट्रोल्स का आप यूज़ कर सकते हो। और भी यहाँ पर एनिमेशंस के कुछ ऑप्शंस हैं, मैं उन्हें ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि ये हमें यूज़ होने वाला अभी नहीं है। उसके बाद कॉर्नर में आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ नेविगेशन बटन्स दिए गए हैं। इसका यूज़ हम अपने ऑब्जेक्ट के व्यू को कंट्रोल करने के लिए कर सकते हैं, जैसे कि pan, zoom in, zoom out और यहाँ पर ऑर्बिट वगैरह बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उनका यूज़ आप कर सकते हो। वैसे इन सभी को आप माउस से भी कंट्रोल कर सकते हो शॉर्टकट के थ्रू। इसका यूज़ हम बहुत कम करते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमने नीचे के सारे बटन्स हमने देख लिए हैं। अब यहाँ पर साइड में आप देख सकते हो कि साइड में आपको यहाँ पर कमांड पैनल मिल रहा है और 3ds max में कमांड पैनल हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि 3ds max में हमें कोई भी ऑब्जेक्ट बनाना है या फिर उसमें कोई मॉडिफिकेशन करना है, जो कुछ भी करना है हम इस कमांड पैनल का ही यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर ये कमांड पैनल, उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन है ये क्रिएट का ऑप्शन है, जिसमें आपको ऑब्जेक्ट्स क्रिएट करने के लिए ऑप्शन मिलेंगे। दूसरा मॉडिफाई ऑप्शन है, जिसमें आपको ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करने के लिए ऑप्शन मिलेंगे। हायरार्की ऑप्शन और भी बहुत सारे ऑप्शन है, मैं इनको एक एक करके एक्सप्लेन बाद में कर दूंगा। अब नेक्स्ट मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि आप 3ds max start करते हो और अगर आपसे कोई भी गलती से टूल बार डिलीट हो जाता है या फिर कोई टूल बार आपको नजर नहीं आ रहा, तो आप उसे कैसे रिस्टोर कर सकते हो। तो मैं आपको डायरेक्टली व्यू पोर्ट को रिस्टोर करने का ऑप्शन बताऊंगा, जिससे सारे ऑप्शंस आपके रिस्टोर हो जाएंगे। तो कोई भी टूल बार अगर आपका डिलीट हो जाता है या फिर हाइड हो जाता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलेगा वर्क स्पेसेस। तो वर्क स्पेस में आपको यहाँ पर डिफॉल्ट ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर नीचे आपको मिलेगा रीसेट टू डिफॉल्ट स्टेट। इस बटन पर क्लिक करते ही आपके सारे टूल बार्स रीसेट हो जाएंगे। जैसे कि मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, मैं कमांड पैनल यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिफॉल्ट ऑप्शन में जाएंगे और reset to default state button पर क्लिक करेंगे। तो देख सकते हो कि हमारा यहाँ पर कमांड पैनल भी आ गया है और हमने यहाँ पर लेयर्स का जो टूल बार यहाँ पर डिलीट किया था वो भी आ गया है। तो हम इसे अगेन क्लोज कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन हमें देखना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर इसको क्लोज कर देता हूँ। कस्टमाइज में जाएंगे, कस्टम यूजर इंटरफेस, और यहाँ पर आपको टूल बार में आ जाना है। मेन यूआई यहाँ पर सिलेक्ट होना चाहिए। अब यहाँ पर रीसेट बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर यस कर देना है। अब यहाँ पर क्लोज करते ही देखिए जो टूल बार है अगेन हमारा यहाँ पर रिस्टोर हो गया है। तो दो ऑप्शन मैंने बता दिए, उससे आप रिस्टोर कर सकते हो। अब ज्यादा देर ना करते हुए हम ऑब्जेक्ट को यहाँ पर क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कुछ भी आपको क्रिएट करना है तो जनरली हम उसे यहाँ पर कमांड पैनल से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्रिएट पैनल पे यहाँ पर चले जाना है। क्रिएट पैनल में आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर आपको ज्योमेट्री ऑप्शन, शेप्स, लाइट्स, कैमरा और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन है ज्योमेट्री, इसमें आपको 3D रेडीमेड ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे। इसमें आपको 3D ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे, शेप्स में आपको यहाँ पर 2D ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे और लाइट्स में आपको लाइट क्रिएशन के ऑप्शन मिलेंगे। इसी तरह कैमरा, कैमरा क्रिएट करने के लिए तो यहाँ पर हम आ जाते हैं अब ज्योमेट्री ऑप्शन में। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स। यहाँ पर अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए हैं। सभी ऑप्शन में हमें अलग-अलग शेप्स और अलग-अलग रेडीमेड ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं। आप इनको एक-एक करके यूज कर सकते हो। स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स में कुछ रेडीमेड शेप्स हमें दिए जाते हैं, जैसे कि box, sphere, cylinder, torus, teapot, cone, ये सारे शेप्स हमें रेडीमेड दिए गए हैं। जनरली हम 3ds max में कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो एक बेसिक शेप का हम यहाँ पर यूज करते हैं। पहले हम ऑब्जेक्ट का एक बेसिक शेप क्रिएट करते हैं और उसके बाद उसमें हम लोग डिटेल्स ऐड करते हैं। जैसा कि अगर आपको कोई फुटबॉल बनाना है तो आप जनरली स्पेयर शेप का यूज करोगे। अगर आपको कोई टेलीविजन या फिर कोई रेक्टेंगुलर ऑब्जेक्ट बनाना है तो जनरली आप स्टार्ट में बॉक्स का यूज करोगे। यहाँ पर प्लेन भी है, प्लेन का आप बहुत चीज़ों में यूज कर सकते हो, प्लेन से आप बहुत चीज़ें क्रिएट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ मेन मेन चीज़ें ही बताने वाला हूँ। जैसा कि यहाँ पर बॉक्स मैं क्रिएट करने जा रहा हूँ तो यहाँ पर सिंपल आपको सिंगल क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डिसाइड करना है कि आपको किस व्यू में ड्रॉ करना है। जनरली आप यहाँ पर पर्सपेक्टिव या फिर टॉप व्यू से ऑब्जेक्ट से ड्रॉ कर सकते हो। तो आपको ऑब्जेक्ट ड्रॉ करने के लिए करना क्या है, सिंपल यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा ग्रिड नजर आ रहा है। यहाँ पर जो लाइन्स आपको नजर आ रहे हैं उसे हम ग्रिड बोलते हैं। आप इसे एज ए ग्राउंड कंसीडर कर सकते हो कि ये हमारा ग्राउंड है और हमें जो कुछ भी क्रिएट करना है वो इस ग्राउंड के ऊपर ही करना है। अगर आपको कोई टेबल बनाना है तो वो इस ग्राउंड रेफरेंस के ऊपर होगा, ठीक है। तो जनरली हम इस ग्राउंड के नीचे काम नहीं करते, इसके ऊपर ही हमारे ऑब्जेक्ट्स जनरली बनते हैं और जो भी ऑब्जेक्ट हम क्रिएट करेंगे वो इसी प्लेन पर बनेंगे। इसे आप प्लेन भी कह सकते हो। तो जनरली हम लोग पर्सपेक्टिव या फिर टॉप व्यू में बनाते हैं। तो अगर हम टॉप व्यू से बनाते हैं तो देखिए किस तरह से ये क्रिएट होता है। मैं फर्स्ट क्लिक करके ड्रैग करता हूं, यहाँ पर देखिए विड्थ एंड लेंथ के लिए, देखिए लेंथ एंड विड्थ यहाँ पर डिसाइड हो रही है हमारे ऑब्जेक्ट की। याद रखिए क्लिक करने के बाद ड्रैग करना है, क्लिक को छोड़ना नहीं है। उसके बाद क्लिक छोड़ने के बाद आप जैसे ही ऊपर जाओगे तो इसकी हाइट भी डिसाइड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे तीन डायमेंशन हम दे सकते हैं अपने माउस से। आप क्लिक करके जैसे ही आप छोड़ दोगे तो हमारा 3D ऑब्जेक्ट यहाँ पर बन चुका है। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, 3D में भी आप यहाँ पर बना सकते हो। क्लिक करके आपको ड्रैग करना है और ऊपर की तरफ हाइट दे देनी है क्लिक करके। ये हमारा 3D ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया है। देख सकते हो हमारा जो ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है उसका पर्सपेक्टिव व्यू नजर आ रहा है। यहाँ पर हमें टॉप व्यू नजर आ रहा है, फ्रंट व्यू हमारे ऑब्जेक्ट का नजर आ रहा है और यहाँ पर लेफ्ट व्यू नज़र आ रहा है, तो सभी व्यूज़ हमें मिल रहे हैं। आप चाहो तो किसी एक व्यू को बड़ा कर सकते हो। कैसे बड़ा करेंगे, उसके लिए शॉर्टकट है अल्ट प्लस डब्ल्यू। आपको पहले व्यू पोर्ट को सिलेक्ट करना है, जैसा कि अभी हमारा पर्सपेक्टिव व्यू पोर्ट सिलेक्टेड है। तो यहाँ पर देखिए येलो हाईलाइट हो रहा है, तो हम अब यहाँ पर अल्ट और डब्ल्यू करेंगे तो हमारा यहाँ पर पर्सपेक्टिव व्यू फुल स्क्रीन में आ जाएगा। इसी तरह अगेन अगर हम अल्ट प्लस डब्ल्यू करेंगे तो ये हमारा अगेन छोटा भी हो जाएगा। तो इसी तरह से किसी भी व्यू पोर्ट में अगर आप क्लिक करते हो तो हमारा व्यू पोर्ट जो है वो बड़ा या छोटा हो जाएगा। अभी देख सकते हो कि हमने जो बॉक्स कमांड लिया हुआ था यहाँ से वो स्टिल एक्टिव है, तो हम राइट क्लिक करके इसे इनएक्टिव कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर राइट क्लिक करते हो कमांड जो है एग्जिट हो जाएगा। तो इस तरह से आप बॉक्स बना के कमांड से एग्जिट हो सकते हो। अगेन मैं फिर से एक ऑब्जेक्ट बनाता हूं। यहाँ पर मैं स्पेयर बनाऊंगा। अब स्पेयर के लिए आपको सिलेक्ट करना है, क्लिक करके ड्रैग करना है। तो देखिए ये सिंपल हमारा 3D object यहाँ पर बन चुका है। अब अगर आप यहाँ पर साइड में देखोगे तो यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस भी हमें नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर एक बार है, स्लाइडिंग बार, यहाँ से आप स्लाइड कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए इसके बहुत सारे सेटिंग्स आ रहे हैं। तो जो भी ऑब्जेक्ट आप यहाँ पर क्रिएट करोगे उन सभी के सेटिंग्स एंड पैरामीटर्स आपको यहाँ पर नजर आने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस स्पेयर की रेडियस, इसको आप क्लिक करके ऊपर स्लाइड करोगे तो यहाँ पर इसकी साइज बढ़ेगी और नीचे स्लाइड करोगे तो इसकी साइज कम होगी। तो इस तरह से आप इस वैल्यू को क्लिक करके अपने माउस को स्लाइड करके वैल्यूज को चेंज कर सकते हो। तो इस तरह से स्लाइड करना है, जस्ट यहाँ पर रेडियस कम ज़्यादा हो रही है। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, हम एक एक करके कुछ ऑप्शंस यहाँ पर देखेंगे। राइट क्लिक करके मैं कमांड को एग्जिट कर लेता हूँ। एक और मैं यहाँ पर बॉक्स बनाने की कोशिश करूँगा, बॉक्स लूँगा और यहाँ पर एक बॉक्स बनाऊंगा। अब बॉक्स में देखिए क्या-क्या पैरामीटर्स हमें मिलते हैं। यहाँ पर नीचे अगर हम आएंगे तो देखिए पैरामीटर्स में यहाँ पर लेंथ, विड्थ एंड हाइट नजर आ रही है। तो इन सभी को लेंथ को आप चेंज कर सकते हो, विड्थ को आप चेंज कर सकते हो यहाँ पर, और हाइट को भी चेंज कर सकते हो। अब मैं अल्ट प्लस डब्ल्यू करके इस व्यू पोर्ट को बड़ा कर लेता हूं। अब यहां पर लेंथ, विड्थ, हाइट नजर आ रहे हैं आपको। यहां पर नीचे कुछ लेंथ सेगमेंट्स ऑप्शन नजर आ रहे हैं। देखिए आपको length segment, width segment and height segment, S E G S लिखा हुआ है सेगमेंट का शॉर्टकट यहाँ पर, इसका मतलब होता है सेगमेंट्स। ओके, तो यहाँ पर सिंगल सेगमेंट है, आप इन्हें बढ़ा भी सकते हो। इनका मतलब आपको बाद में पता चलेगा जब अब हम एडवांस मॉडलिंग या फिर पॉली मॉडलिंग देखेंगे। मगर अगर हम इस वैल्यू को बढ़ाते हैं, देखिए अभी तो फिलहाल कोई कुछ नजर नहीं आ रहा है, मगर अगर हम यहाँ पर डिफॉल्ट शेडिंग की जगह यहाँ पर एज्ड फेसेस को क्लिक करते हैं तो देखिए अब हमें यहाँ पर कुछ लाइंस नजर आ रहे हैं। तो ये लाइंस जो आपको नजर आ रहे हैं इन्हें हम सेगमेंट्स बोलते हैं। देखिए इन सेगमेंट्स को आप बढ़ा सकते हो। याद रखिए कि इन्हीं सेगमेंट को यूज़ करके आप बहुत ही एडवांस मॉडलिंग कर सकते हो। तो ये सेगमेंट्स आपको बाद में पता चलेंगे कि इन सेगमेंट्स को हम क्यों यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं। तो एडवांस मॉडलिंग में सेगमेंट्स का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। सर्कल में अलग टाइप के सेगमेंट आ रहे हैं, यहाँ पर अलग टाइप के सेगमेंट आ रहे हैं। ये आपको नज़र आएंगे जब आप यहाँ पर एज्ड फेसेस को ऑन करोगे। अगर ये ऑफ होगा तो नज़र नहीं आएंगे। इसका शॉर्टकट है F4। अगर आप यहाँ पर अपने कीबोर्ड से F4 को प्रेस करते हो तो यहाँ पर आपको सेगमेंट्स नज़र आएंगे। तो F4 से ऑन ऑफ इन्हें कर सकते हो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड है, तो इसे याद रखिए क्योंकि इसका बहुत ही ज़्यादा यूज हमें होने वाला है। और भी दूसरी चीजें देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर स्टैंडर्ड ऑप्शन हमें दिखाया गया, इसे हम विजुअल स्टाइल बोलते हैं। विजुअल स्टाइल के थ्रू आप यहाँ पर अपने व्यू मोड को चेंज कर सकते हो। जैसा कि अगर आप यहाँ पर स्टैंडर्ड रखोगे तो इस तरह का नजर आएगा, परफॉर्मेंस रखोगे तो थोड़ा सा आपको लो क्वालिटी में यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट नजर आएगा, ग्रे कलर में नजर आएगा। अगर आपका कंप्यूटर लो कॉन्फ़िगरेशन का है तो आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस मोड में अपने व्यू को देख सकते हो। अगर आपका कंप्यूटर हैंग नहीं हो रहा है तो आप स्टैंडर्ड या फिर हाई क्वालिटी में भी वर्क कर सकते हो। तो हाई क्वालिटी में बहुत सारे शेडोज वगैरह भी नज़र आते हैं, उनके भी बहुत सारे एडवांस सेटिंग है, मगर उ-, उतने एडवांस की तरफ हमें नहीं जाना है अभी फ़िलहाल। और उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए पर्सपेक्टिव व्यू भी नज़र आ रहा है, तो आप यहाँ पर इसके व्यू को यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ इनका शॉर्टकट भी हमें यहाँ पर दिखाया गया है, लाइक पर्सपेक्टिव में जाने के लिए पी, ऑर्थोग्राफिक में जाने के लिए यू। आपको पता होना चाहिए कि पर्सपेक्टिव और ऑर्थोग्राफिक में क्या डिफरेंस होता है। जनरली पर्सपेक्टिव में आपको जो दूर की चीज़ें हैं वो छोटी नज़र आती हैं और सामने की चीज़ें आपको बड़ी नज़र आती है। उसी तरह ऑर्थोग्राफिक में चाहे वो दूर हो चाहे सामने, आपको ऑब्जेक्ट का शेप जो है, हाइट वगैरह, साइज वगैरह सेम नज़र आएगी। तो दोनों में ये डिफरेंस होता है। पर्सपेक्टिव में दूर की चीज़ें छोटी नज़र आ-, आती हैं, ऑर्थोग्राफिक में दूर की चीज़ें सेम साइज की नज़र आती हैं। और भी यहाँ पर टॉप व्यू है, बॉटम व्यू है, तो आप यहाँ पर चेंज भी कर सकते हो। लाइक ऑर्थोग्राफिक व्यू देखिए, यहाँ पर ऑर्थोग्राफिक में चेंज, टॉप व्यू देखना है टॉप व्यू में चेंज कर सकते हो। उसके बाद बॉटम व्यू, यहाँ पर उसके लिए शॉर्टकट नहीं दिया गया, फ्रंट व्यू के लिए एफ। तो अलग-अलग आप शॉर्टकट भी टाइप कर सकते हो। लाइक टॉप व्यू के लिए मैं टी प्रेस करता हूँ, देखिए हम टॉप व्यू में आ गए हैं। फ्रंट व्यू के लिए मैं एफ प्रेस करता हूँ, लेफ्ट व्यू के लिए मैं एल प्रेस करता हूँ। तो ये left view, top view, front view हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और अगर मुझे पर्सपेक्टिव व्यू देखना है तो मैं प्री पी प्रेस करूंगा तो यहाँ पर पर्सपेक्टिव व्यू ओपन हो जाएगा। पर्सपेक्टिव यहाँ पर हमें देखिए पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट नजर आ रहा है क्योंकि यहाँ पर वायर फ्रेम व्यू यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो सॉलिड व्यू देखने के लिए यहाँ पर आपको एफ थ्री प्रेस करना है। देखिए एफ थ्री से आप यहाँ पर सॉलिड व्यू अपने ऑब्जेक्ट का देख पाओगे। और एफ फोर से मैंने बताया था कि लाइंस आपको यहाँ पर सेगमेंट्स जितने हम कहते हैं सेगमेंट्स को आप यहाँ पर देख पाओगे। तो ऑब्जेक्ट के जो भी सेगमेंट्स है उन सबको देखने के लिए F4 और F3 हम generally wire frame and solid solid edge को देखने के लिए यूज कर सकते हैं। तो F3 और F4 बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं, आप इन दोनों बटन्स को याद रखिए। और व्यूज़ को चेंज करने के लिए टॉप व्यू, फ्रंट व्यू के लिए T, F and L को आप यूज़ कर सकते हो एंड पर्सपेक्टिव व्यू के लिए आप P का शॉर्टकट यूज़ कर सकते हो। अल्ट प्लस डब्ल्यू करता हूँ मैं, यहाँ पर दो व्यूज़ में देखिए, यहाँ पर टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और यहाँ पर हमारा लेफ्ट व्यू था, मैं इसे L कर देता हूँ, लेफ्ट व्यू, और यहाँ पर F3 press कर देता हूँ। एक्चुअली ये व्यू जो था हमारा वो हमारा पर्सपेक्टिव व्यू था। यहाँ पर देखिए पर्सपेक्टिव में व्यू में ओपन कर देता हूँ अल्ट प्लस डब्ल्यू इस व्यू पोर्ट को बड़ा करने के लिए। अब हमें ये जो व्यू नज़र आ रहा है वो फ्रंट व्यू की तरह ही नज़र आ रहा है, तो इसको कंट्रोल हम कैसे करें, ऑब्जेक्ट के व्यू को कंट्रोल कैसे करना है, तो उसके लिए आप माउस एंड कीबोर्ड का यूज़ करना है। जैसे कि माउस के स्क्रॉल को अगर आगे पीछे करेंगे तो जूम इन जूम आउट आप कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर मिडल माउस बटन मतलब स्क्रॉल के बटन को प्रेस करते हो तो आप इसे पैन कर पाओगे। इस तरह से यहाँ पर पैन भी आप यहाँ पर कर पाएंगे। और अगर आपको इसे रोटेट या फिर ऑर्बिट करके देखना है तो आपको यहाँ पर प्रेस करना होगा alt plus middle mouse. Alt plus middle mouse button को प्रेस करके माउस को ड्रैग करते हैं तो आप अपने ऑब्जेक्ट के व्यू को यहाँ पर चेंज कर सकते हो, ऑर्बिट करके किसी भी व्यू से देख सकते हो। देखिए इस तरह से। तो alt plus middle mouse button press करके होल्ड करना है और इस तरह से ड्रैग करना है। तो ये तीन ऑप्शन आप याद रखिए, zoom in, zoom out, pan and orbit. इन तीनों का बहुत ही ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं। इसी का यूज़ आप यहाँ पर व्यू क्यूब के थ्रू भी कर सकते हो। देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है व्यू क्यूब, इससे आप व्यूज़ को भी कंट्रोल कर सकते हो, लाइक टॉप व्यू, यहाँ पर corner isometric view, front view, view cube से कंट्रोल कर सकते हो। और अगर इसे राइट क्लिक करते हो तो यहाँ पर ऑर्थोग्राफिकल व्यू, राइट क्लिक करके पर्सपेक्टिव व्यू, ये भी आप देख सकते हो। या फिर इस पर अगर क्लिक करके आप होल्ड करते हो तो इस तरह से ऑर्बिट भी कर सकते हो। मगर देखिए ऑर्बिट ये सही से नहीं होगा। आपको मैं जनरली रिकमेंड करूंगा कि आप अल्ट प्लस मिडल माउस से ही ऑर्बिट करें। और अगर आपको किसी स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट के अराउंड ऑर्बिट करना है तो उस ऑब्जेक्ट को आप सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद अल्ट प्लस मिडल माउस से आप उसे इस तरह से ऑर्बिट कर सकते हैं। जैसा कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पर कहीं दूर रखा हुआ है, अगर मैं इसे दूर रख देता हूँ और अगर मैं यहाँ पर ऑर्बिट करता हूँ तो देखिए ये किस तरह से ऑब्जेक्ट ऑर्बिट हो रहा है। और अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ तब देखिए ये किस तरह से ऑब्जेक्ट को ऑर्बिट करेगा। तो जो ऑब्जेक्ट को हम सिलेक्ट करेंगे वो हमारे स्क्रीन में फिक्स रहेगा। यहाँ पर अगर हम जूम भी करते हैं तो यहाँ पर देखिए ये फिक्स रहेगा। तो सिलेक्ट करके ऑर्बिट करने से बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा।
अब मैं इन दोनों ऑब्जेक्ट को डिलीट करता हूँ। अब डिलीट करने के बाद हमारा ग्रिड जो है यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। तो याद रखिए कि आपका अगर ग्रिड कहीं पर खो जाए या फिर ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आ रहा तो आपको सिंपल एक शॉर्टकट प्रेस करना है Z। तो कंप्यूटर से अगर मैं Z press करता हूं तो हमारे सामने हमारा ग्रिड आ जाएगा और जो भी ऑब्जेक्ट आपने यहाँ पर बनाए होंगे वो भी आपके सामने आ जाएंगे। तो Z button को भी आप यहाँ पर याद रखिए। तो बाकी के ऑब्जेक्ट्स देखिए आप ट्राई कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ मुश्किल नहीं है। जस्ट आपको क्लिक करना है, क्लिक करके यहाँ पर ड्रैग करना है और जो भी पैरामीटर्स होंगे उस तरह से माउस को मूव करना है। जैसा कि मैंने यहाँ पर सिलेंडर को क्रिएट करने के लिए सेंटर में क्लिक किया और साइड में ड्रैग करके हम इसका रेडियस डिसाइड कर सकते हैं और ऊपर की तरफ ड्रैग करके इसकी हाइट को डिसाइड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारे पैरामीटर्स एक्टिव हो गए हैं। हम यहाँ पर देखिए इसकी रेडियस, इसकी हाइट, इसके सेगमेंट चेंज कर सकते हैं। बस क्लिक करके ड्रैग करना है। आप चाहो तो यहाँ पर इस तरह से वैल्यू भी पुट कर सकते हो, रेडियस 20, हाइट यहाँ पर 30 और यहाँ पर सेगमेंट्स वगैरह। अब यहाँ पर याद रखिए कि जो भी वैल्यूज़ यहाँ पर आप टाइप कर रहे हो उनका कुछ यूनिट अभी हमने सेट नहीं किया है। लाइक अगर आप अपने ऑब्जेक्ट को मीटर में बनाना चाहते हो, एमएम में बनाना चाहते हो, फीट या इंचेस में बनाना चाहते हो, वो कोई भी चीज़ें हमने यहाँ पर सेट नहीं की है। तो जनरली हम बोल सकते हैं कि फ़िलहाल जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो यूनिटलेस है। तो अगर आपको किसी यूनिट में काम करना है, फीट इंचेस या फिर मिलीमीटर में काम करना है, तो क्या करना है, आपको यूनिट सेट करना है। तो राइट क्लिक करके मैं एग्जिट होता हूं यहाँ पर कमांड से। अब यूनिट सेट करने के लिए आपको यहाँ पर कस्टमाइज में जाना है। कस्टमाइज में यहाँ पर देखिए यूनिट सेटअप ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए, यूनिट सेटअप आपका ओपन हो जाएगा। जस्ट यहाँ पर देखिए जेनरिक यूनिट पे अभी सेट किया हुआ है, आप यहाँ पर यूएस स्टैंडर्ड पे क्लिक कर सकते हो। अगर आप यहाँ पर फीट एंड इंचेस में काम करना चाहते हो, आप उसकी प्रिसीजन या फिर एक्यूरेसी यहाँ से डिसाइड भी कर सकते हो। तो डिफ़ॉल्ट यूनिट फीट या इंचेस रख सकते हो। डिफ़ॉल्ट यूनिट का मतलब होता है जो भी वैल्यू आप यहाँ पर टाइप करेंगे वो इंचेस में आना चाहिए या फीट में आना चाहिए। तो आप अगर इंचेस में ज़्यादा काम करते हो, वैल्यूज़ डालते हो अगर इंचेस में, तो इंचेस सेलेक्ट कर लीजिए, और अगर आप ज़्यादातर वैल्यूज़ फीट में डालते हो तो फीट सेलेक्ट कर लीजिए। और अगर आप मीटर में काम करना चाहते हो तो आप यहाँ पर मैट्रिक यूनिट सेलेक्ट कर सकते हो, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, किलोमीटर में आप वर्क कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर फिलहाल फीट एंड फ्रैक्शनल इंचेस रहने देता हूँ। याद रखिए कि सिस्टम यूनिट में भी आपको चेक कर लेना है, one unit equal to one inches आपको रखना है, ठीक है। तो ये ये ऑप्शन भी चेक कर लीजिए, ओके कर लीजिए। ये सेटिंग हो गए हमारे यूनिट के। अब अगर हम कोई बॉक्स क्रिएट करते हैं या फिर प्लेन क्रिएट करते हैं, प्लेन पर क्लिक करके सिंपल क्लिक करके आपको ड्रैग करना है, तो ये प्लेन हमारा क्रिएट हो जाएगा। अब नीचे आते हैं यहाँ पर, तो देखिए लेंथ यहाँ पर देखिए इंचेस का भी सिंबल आ रहा है, यहाँ पर है three feet and three inches, okay, three and something inches यहाँ पर दिखा रहा है एक्यूरेसी के साथ। अगर आप इसको पॉइंट में देखना चाहते हो तो इसको भी सेटिंग यहाँ पर आप कर सकते हो। कस्टमाइज में यूनिट सेटअप हमें अभी पॉइंट में नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर फ्रैक्शनल इंचेस रखा हुआ है। फ्रैक्शनल आप रखिए यहाँ पर डेसिमल इंचेस। तो डेसिमल इंचेस अगर आप यहाँ पर रखते हो, ओके करते हो, तो वैल्यूज आपको यहाँ पर पॉइंट्स में नजर आएंगे। देखिए three feet and three point five two nine inches. तो इस तरह से आप यूनिट्स को सेट कर लीजिए। ओके, इसको वैल्यूज़ को कम ज़्यादा कर सकते हो जितने भी साइज़ का आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट चाहिए। आप टाइप भी यहाँ पर कर सकते हो एट एंटर। एट हमने इंचेस सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर देखिए एट इंच सेट सेट हुआ। अगर आपको एट फीट यहाँ पर डालना है तो एट फीट का सिंबल सिंगल एपोस्ट्रॉफी डालना होगा, और अगर इंच डालना है तो सिक्स इंच का डबल एपोस्ट्रॉफी यहाँ पर डालना होगा। इस तरह से आप फीट एंड इंचेस के वैल्यूज डाल सकते हो। एंटर प्रेस कीजिए, ये हमारा eight feet and six inch आ गया है। तो इस तरह से यूनिट आप यहाँ पर डाल सकते हो। इनके सेगमेंट्स यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। इन सेगमेंट का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल आगे चल के आने वाला है हमारे 3ds max में। कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग्स नीचे आपको नज़र आएंगे, उनको आपको नहीं छेड़ना है फिलहाल। आप कुछ कुछ यहाँ पर खुद से अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स बना के कुछ सेटिंग्स यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, मगर ये नीचे के कुछ ऑप्शंस आप उन्हें मत छेड़िए। अगर आपको समझ आता है लेंथ, विड्थ, सेगमेंट्स वगैरह आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए कभी-कभी हो सकता है कि आपका ये जो पैरामीटर है वो छोटा हो गया हो, आपको नज़र नहीं आ रहा होगा, तो हो, हो सकता है कि ऐसा आपको नज़र आ रहा हो, तो आप इसे यहाँ पर आपको क्लिक करके इसे खोलना पड़ेगा। और भी कुछ सेटिंग है, कीबोर्ड एंट्रीज वगैरह, इन्हें हम अभी फ़िलहाल नहीं देखेंगे। यहाँ पर आपके ऑब्जेक्ट का नाम यहाँ पर आपको दिखाई देगा और उसके बाद यहाँ पर ऑब्जेक्ट का कलर दिखाई देगा। आप यहाँ पर क्लिक करके इस ऑब्जेक्ट के कलर को भी चेंज कर सकते हो। कोई भी सिलेक्ट कर लीजिए, ओके कर लीजिए। अब प्लेन का यहाँ पर नाम भी आप चेंज कर सकते हो। वैसे नाम की तरफ हम इतना ध्यान नहीं देते, अगर आपको आइडेंटिफाई करने के लिए नाम डालना है तो आप डाल सकते हो। अब यहाँ पर मैं राइट क्लिक करता हूँ, इसे मैं डिलीट करता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पर हमने एक सिलेंडर बनाया हुआ है, मैं इसे क्लिक करके सिलेक्ट करता हूँ। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही हम अपने कमांड से बाहर आते हैं या फिर कोई ऑब्जेक्ट क्रिएट करते ही बाहर आते हैं तो हमारे सारे सेटिंग्स यहाँ पर गायब हो जाते हैं। और अब अगर हम इसे सिलेक्ट भी करेंगे तब भी सिलेंडर के कोई भी सेटिंग हमें यहाँ पर नज़र नहीं आएंगे। जैसा कि मैं फिर से आपको एक बार दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर एक कोन बना लेता हूँ, यहाँ पर रेडियस दे दूंगा, हाइट दे दूंगा, क्लिक करूँगा और इस तरह से नीचे की तरफ आ जाऊंगा। तो जस्ट इसी तरह से बस क्लिक करना है, ड्रैग करना है, हाइट या फिर रेडियस देना है, इसी तरह की वैल्यूज़ डालने हैं, आप सभी ट्राई कर सकते हो। तो जैसे ही मैं बनाता हूँ वैसे तो मुझे यहाँ पर वैल्यूज़ नज़र आ जाते हैं, रेडियस वन, ये रेडियस वन है, रेडियस टू अपर रेडियस है और इसकी हाइट है। ये सारे सेटिंग्स नज़र आ रहे हैं, सेगमेंट, कैप वगैरह नज़र आ रहा है। मगर जैसे ही राइट क्लिक करके मैं जैसे ही कमांड से बाहर आता हूँ तो हमारे सारे ऑप्शंस गायब हो जाते हैं। तो इसके अगेन सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पर मॉडिफाई पैनल पे आना होगा। मॉडिफाई पैनल पे आपको अगेन इसके सारे सेटिंग्स मिल जाएंगे। तो कौन-कौन से सेटिंग मिल रहे हैं यहाँ पर, कलर एंड नाम के सेटिंग यहाँ पर मिल रहे हैं हमें। यहाँ पर कलर चेंज कर सकते हैं, रेडियस वगैरह की भी सेटिंग मिल रही है यहाँ पर, रेडियस टू, हाइट के सेटिंग मिल रहे हैं, सेगमेंट के सेटिंग मिल रहे हैं, स्मूथनेस यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। कभी-कभी हम इसको, अ, ऑफ भी रखते हैं क्योंकि इससे क्या होता है कि हमारे ऑब्जेक्ट में स्मूथनेस अप्लाई होती है। तो अगर हमें स्मूथ नहीं चाहिए हमारा ऑब्जेक्ट तो हम इसे ऑफ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिफरेंस नज़र आ रहा होगा, तो मैं इसको साइड्स को थोड़ा चे-, अ, कम कर देता हूँ, उसके बाद अच्छे से आपको समझ आएगा। देखिए अभी हमने स्मूथ को ऑफ रखा है और स्मूथ को अगर ऑन रखते हैं तो देखिए थोड़ा सा स्मूथली नज़र आएगा। तो इन दोनों में फ़र्क आपको पता चल रहा होगा कि स्मूथ व्यू के लिए आप स्मूथ को ऑन कर सकते हो। स्लाइस भी होता है इसमें, स्लाइस से आप इसको कट कर सकते हो, इसका कुछ पोर्शन आप कट कर सकते हो। देखिए तो हर ऑप्शन में कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन दिए हुए होते हैं। इन शेप, इन ऑप्शंस को आप यूज़ करके कोई एडवांस शेप भी बना सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से इसको स्लाइस कर सकते हो आप। इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पर अगेन मैं मॉडिफाई से क्रिएट में आ जाता हूँ। याद रखिए कि हमें यहाँ पर, अ, सेटिंग करने के बाद क्रिएट में आना ज़रूरी है, क्लिक करके तभी हम अदर ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर पाएंगे। तो अब, अब मैं इसे सेंटर में ले लेता हूँ। याद रखिए कि यहाँ पर अगर हम कोई भी ऑब्जेक्ट हमारा गायब हो जाता है तो आपको सिर्फ Z press करना है। Z press करते ही ऑब्जेक्ट आपके सामने, जैसे कि मैं इसको साइड में ले लेता हूँ। अब मुझे पता नहीं कि हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ चला गया है। मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर Z press करूंगा और ऑब्जेक्ट मेरे सामने आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर स्टैंडर्ड प्रिमिटिव से कुछ ऑब्जेक्ट्स बना लिए हैं, आप बाकी के ट्राई कर सकते हो। अब जाएंगे हम यहाँ पर एक्सटेंडेड प्रिमिटिव्स में। एक्सटेंडेड प्रिमिटिव्स में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मैं सभी को एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आप अगेन इसमें ट्राई कर सकते हो जो भी आपको ट्राई करना है। बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। कुछ एडवांस शेप्स यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि हेड्रा। हेड्रा से देखिए यहाँ पर इस तरह का शेप क्रिएट होगा, जस्ट क्लिक करके ड्रैग करना है। इसी तरह से चाम्फर्ड बॉक्स, बॉक्स जिस तरह का होता है उसी में इसमें चाम्फर अप्लाई हो जाएगा। देखिए चाम्फर का मतलब ये राउंडनेस जो है साइड में अप्लाई हो जाएगी। क्या करना है, क्लिक करके ड्रैग करना है, हाइट देना है, उसके बाद चाम्फर का रेडियस देना है इस तरह से जस्ट।
तो ट्राई कर सकते हो इसमें ऑयल टैंक, कुछ एडवांस, बस जस्ट कुछ एडवांस शेप्स यहाँ पर दिए गए हैं, इनके पैरामीटर्स के साथ खेल सकते हो। बस ये लास्ट के ऑप्शंस में आप छेड़छाड़ मत कीजिए, वरना अगर सेटिंग्स अगर गड़बड़ हो जाते हैं तो आपको रीसेट करना पड़ेगा अपने सॉफ्टवेयर को। एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, जैसा कि हमने यहाँ पर बॉक्स क्रिएट किया यहाँ पर हमारे ऑब्जेक्ट का, F4 से हम इसके सेगमेंट्स को हाइड कर सकते हैं, सेगमेंट्स को ऑन कर सकते हैं। वायर फ्रेम में F3 से देख सकते हैं। याद रखिए वायर फ्रेम में आपको पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट नजर आएगा, ऑब्जेक्ट जो भी है वो ट्रांसपेरेंट नजर आएगा, सिर्फ उसके बाउंड्री लाइंस आपको नजर आएंगे। F3 again press करता हूं मैं। यहाँ पर एक चीज़ है आपको ऑटो ग्रिड करके नजर आएगी। इससे क्या होता है कि अगर हम इसे ऑफ रखते हैं तो जो भी हमारा ऑब्जेक्ट अभी बनेगा वो हमारे ग्रिड पे बनेगा। मैंने बताया था कि ये हमारा grid as a ground plane आपका वर्क करता है। तो जो भी हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाएंगे, चाहे यहाँ पर बनाए, हमारा वो प्लेन पर ही बनेगा। देख सकते हो ये जो ऑब्जेक्ट बन रहा है हमारे प्लेन पे बन रहा है। मगर अगर हमें इस ऑब्जेक्ट के ऊपर कुछ बनाना है, इस, अ, प्रीवियस ऑब्जेक्ट के ऊपर, तो हमें क्या करना होगा, ऑटो ग्रिड को ऑन करना होगा। अगर हम ऑटो ग्रिड ऑन रखते हैं और अगर अब हम इसके ऊपर कुछ बनाना चाहते हैं तो इजीली बना सकते हैं। देखिए इस बार ये इसके ऊपर बना है। तो ऑटो ग्रिड का ये वर्क होता है कि जहां पर आप माउस ले जाओगे उसी फेस में आपका ऑब्जेक्ट जो है ड्रॉ होने वाला है। तो इस तरह से आप एक ऑब्जेक्ट के ऊपर दूसरा ऑब्जेक्ट बना सकते हो ताकि आप अपना जो भी शेप है ऑब्जेक्ट का वो यहाँ पर बना पाओ। कोई भी ऑब्जेक्ट होगा, कोन चाहिए तो कोन बना सकते हो, आप चाहो तो सिलेंडर बना सकते हो। जस्ट उसके ऊपर जाना है आपको और ड्रॉ करना है। ओके, तो इस तरह से ऑटो ग्रिड का वर्क कर सकते हो। कोई भी चीज़ आप बना सकते हो किसी भी प्लेन के ऊपर। तो राइट क्लिक करके एग्जिट करता हूँ। हमने स्टैंडर्ड एंड एक्सटेंड प्रिमिटिव्स देख लिए हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे डोर ऑप्शन, जो कि हमें ज़्यादातर यूज़ होने वाला है civil एंड आर्किटेक्चर में अपने डोर्स को बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप डोर्स पर क्लिक कीजिए। तीन टाइप के डोर्स यहाँ पर आपको मिलेंगे, स्लाइडिंग, पाइवोट एंड यहाँ पर बाईफोल्ड। तो जनरली हम पाइवोट डोर या फिर स्लाइडिंग डोर का यूज़ करते हैं। तो मैं पाइवट ले लेता हूँ यहाँ पर, और पाइवट लेते ही देखिए यहाँ पर क्रिएशन मेथड आपको दिखाएगा। क्रिएशन मेथड क्या होता है कि width, depth and height, means आपको पहले विड्थ देना है, then depth देना है, देन आपको हाइट देना है। उसी तरह से अगर आप पहले विड्थ देना चाहते हो, देन हाइट देना चाहते हो, देन डेप्थ देना चाहते हो, तो ये ऑप्शन ले सकते हो। तो मैं पहले विड्थ, डेप्थ एंड हाइट, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, ड्रैग करूंगा, तो ये विड्थ हो गया, ये डेप्थ हो गया और ये हमारी डोर की हाइट हो गई।
ओके, तो इस तरह से देखिए हमारा डोर बन गया। तो ये क्लिक, ये विड्थ, ये डेप्थ एंड ये हाइट, जो भी हाइट देनी है आप दे सकते हो। अब यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है इसके पैरामीटर्स को कंट्रोल करने के लिए। हाइट इसकी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, जो भी हाइट आपको चाहिए। विड्थ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, लाइक देख सकते हो इस तरह से। एंड इसकी डेप्थ जो कि कम होती है तो यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। देखिए डोर में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मैं सभी को एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आप उसे ट्राई कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैं एक ही वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं, इसलिए मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन नहीं करूंगा। अगर आपको पूरे डिटेल में 3ds max सीखना है तो आप हमारे complete 3ds max course with Corona render buy कर सकते हो, जो कि हमारे CADDapp में अवेलेबल है। आप चाहो तो CADDapp से हमारे कोर्स को बाय कर सकते हो, या फिर Udemy में भी हमारा कोर्स अवेलेबल है, आप वहां से भी उसे परचेस कर सकते हो। उसमें मैंने सारी चीज़ें डिटेल में बताई है, साथ ही साथ 3D मॉडल भी बना के दिखाया है, और वहां पर आपको रेंडरिंग के एडवांस मेथड भी सीखने को मिलेंगे। तो आप वहां से जाकर बहुत सारी एडवांस चीज़ें सीख सकते हो। तो यहाँ पर देखिए डबल डोर अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ पर डबल डोर को चेक मार्क कर सकते हो। फ्लिप स्विंग करना है तो देखिए यहाँ पर डोर का ओपनिंग का स्विंग यहाँ पर फ्लिक कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको डोर ओपन दिखाना है तो ओपन के लिए देखिए, देखिए यहाँ पर डिग्री है, ये ओपन कर सकते हो, क्लोज कर सकते हो, फ्लिप कर सकते हो इसके ओपन डायरेक्शन को यहाँ पर। ये देखिए ये दोनों चीज़ें यहाँ पर दी गई है। अगर डोर का फ्रेम चाहिए तो क्रिएट फ्रेम पे ऑलरेडी चेक मार्क है, अगर नहीं चाहिए तो क्लोज भी कर सकते हो। देखिए इसका फ्रेम गायब हो जाएगा। तो फ्रेम के सारे सेटिंग्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। अगर आपका फ्रेम सही नहीं आ रहा है, आपको कुछ चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। डोर ऑफसेट वगैरह है, और यहाँ पर नीचे भी कुछ ऑप्शन है। लीफ पैरामीटर, लीफ पैरामीटर मतलब ये जो हमारा पैनल है डोर का, इसके पैरामीटर, तो इसकी थिकनेस आपको नजर आएगी, डोर की थिकनेस। तो एक मैं सिंगल रहने देता हूँ यहाँ पर, राइट क्लिक इसको क्लोज कर देता हूँ। अब मैं राइट क्लिक करके एग्जिट कर दिया तो अब हमें ऑप्शन नज़र नहीं आएंगे। तो इसके अब सेटिंग देखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर मॉडिफाई में जाएंगे। मॉडिफाई में सारे ऑप्शंस अगेन हमको नज़र आएंगे। तो यहाँ पर देखिए थिकनेस वगैरह आप चेंज कर सकते हो अपने डोर के, टॉप रेल को चेंज कर सकते हो, देखिए ये रेल्स को चेंज कर रहे हो, बॉटम रेल इस तरह से। पैनल्स आप एक से ज़्यादा रख सकते हो, दो तीन पैनल। देखिए यहाँ पर पैनल्स आ रहे हैं, जैसे बॉटम रेल हो गया तो पैनल आप एक दो या तीन रख सकते हो। देखिए यहाँ पर पैनल्स नज़र आ रहे हैं, ये डिवाइड हो रहा है। थोड़ा सा एडवांस मैं यहाँ पर हाई क्वालिटी में रख देता हूँ ताकि इसके शेडोज़ भी नज़र आए। देखिए अब हमें हमारे ऑब्जेक्ट के शेडोज़ भी नज़र आ रहे हैं और हमारा ऑब्जेक्ट ज़्यादा समझ आ रहा है। तो आपका अगर कंप्यूटर हैंग नहीं होता है तो आप इस तरह से शेडोज़ के साथ हाई क्वालिटी में भी देख सकते हो। हॉरिजॉन्टल पैनल, हॉरिजॉन्टल पैनल भी आप चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इसको डबल पैनल की जगह सिंगल पैनल पहले कर देता हूँ, डबल डोर की जगह, ताकि आपको अच्छे से समझ आए। अब देखिए हॉरिजॉन्टल पैनल, वर्टिकल पैनल, ये इस तरह से पैनल्स आप यहाँ पर रख सकते हो और उनकी थिकनेस को भी यहाँ पर कम ज़्यादा कर सकते हो। ओके, आप चाहो तो इन्हें ग्लास में भी बाद में कन्वर्ट कर सकते हो। अब यहाँ पर पैनल्स को नन भी रख सकते हो, ग्लास भी रख सकते हो। ग्लास की थिकनेस आपको यहाँ से कंट्रोल करनी है। देखिए ये ग्लास है। उसके बाद बिवेल के बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। बिवेल मतलब इसमें चाम्फर वगैरह अप्लाई हो जाएगा। देखिए अगर मैं बिवेल करता हूँ तो देखिए कितना मस्त यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट हो रहा है ऑटोमेटिकली। तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर। इस बिवेल के कंट्रोल यहाँ पर आपके पास हैं, तो आप इन इसमें भी चेंजेस करके यहाँ पर देख सकते हो। देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं, तो सबको आप चेंज करके देख सकते हो कि डिज़ाइन आपका किस तरह का क्रिएट हो रहा है। तो इस तरह का डोर देखिए हमने रेडीमेड डोर के थ्रू बना लिया है। तो ये पाइवोट डोर हमने क्रिएट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पर स्लाइडिंग डोर है, जो कि बालकनीज वगैरह में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। Click, drag, width and height. ये स्लाइडिंग डोर हमारा आ गया है। अब स्लाइडिंग में देखिए हाइट विड्थ वगैरह है, आप यहाँ पर ओपन कर सकते हो इसको स्लाइड करके, फ्लिप कर सकते हो इसकी साइड्स, फ्रंट बैक, तो ये फ्लिप की सारी चीज़ें हैं। फ्रेम के अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं, फ्रेम चाहिए नहीं चाहिए, उनकी थिकनेस एंड सेटिंग्स दिए गए हैं। लीफ पैरामीटर, जैसा कि हमने पिछले बार लीफ के सारे सेटिंग्स किए थे, थिकनेस वगैरह, top rail setting, bottom rail setting, horizontal panels कितने चाहिए, वर्टिकल पैनल्स आपको कितने चाहिए, माउंटिंग्स उसके माउंटिंग इसका थिकनेस कितना चाहिए आपको, ग्लास चाहिए, ग्लास की थिकनेस कितनी चाहिए, नहीं चाहिए तो कैंसिल भी कर सकते हो। ग्लास की थिकनेस बेल्ट रखना है, बेल्ट रख सकते हो। इस तरह से सारे पैरामीटर्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो इस तरह से हम इन्हें यूज़ करते हैं। बाकी बाईफोल्ड आप देख सकते हो कुछ तरह का डोर आएगा। ये बाईफोल्ड डोर है, ये फोल्ड होता है ये डोर, जैसे कि ओपन होने में ये फोल्ड होगा, कुछ इस तरह का ये डोर होने वाला है बाईफोल्ड में, इस तरह से स्विंग होगा। ओके, इस तरह से ऑप्शंस हैं। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे विंडो, जो कि ज़्यादातर यूज़ होगा हमारा विंडो ऑप्शन। सारे मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें ही कवर करूँगा, बाकी की जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं आप उन्हें ट्राई कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो घर में। तो विंडो के लिए देखिए आ, सबसे ज़्यादा जो हम यूज़ करते हैं वो फिक्स विंडो एंड यहाँ पर स्लाइडिंग विंडो का ही ज़्यादातर हम लोग यूज़ करते हैं। तो फिक्स विंडो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ फिक्स विंडो को आप किस तरह से बना सकते हो। क्लिक करके ड्रैग करना है, विड्थ देना है यहाँ पर एंड हाइट देना है। तो फिक्स विंडो में बस आपकी फ्रेम आएगा और उसमें ग्लास आएगा। आप चाहो तो इस ग्लास को डिवाइड भी पार्टीशन कर सकते हो। तो यहाँ पर सेटिंग्स उसके नज़र आ रहे हैं हमें, विड्थ हाइट, ग्लास की विड्थ हाइट वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, डेप्थ वगैरह दी गई है, फ्रेम की यहाँ पर डेप्थ विड्थ दी गई है, आप इन्हें भी चेक कर सकते हो। थिकनेस, ग्लास की थिकनेस यहाँ पर दी गई है। अब रेल्स, जो रेल एंड पैनल्स हैं उनकी थिकनेस वगैरह दी गई है। देखिए ये, ये जो थिकनेस है ये बढ़ रही है। पैनल हॉरिजॉन्टल कितने चाहिए, वर्टिकल कितने चाहिए, ये आपको यहाँ से मिलेगा। तो दो पैनल चाहिए, आप यहाँ पर बढ़ा दीजिए। डिवाइड करना है या फिर और भी चाहिए तो इस तरह से आप पैनल्स को डिवाइड कर सकते हो। तो इस तरह से सारी चीज़ें होगी। चाम्फर्ड प्रोफाइल अगर चाहिए पैनल्स में चाम्फर कर सकते हो। देखिए कुछ इस तरह का आएगा चाम्फर्ड प्रोफाइल में। वैसे बहुत सारे सेटिंग्स हैं, बस ये नीचे के सेटिंग्स आप मत छेड़िए, बाकी की चीज़ें आप ट्राई कर सकते हो। तो ये हमारा फिक्स विंडो हो गया। राइट क्लिक करके एग्जिट करता हूँ मैं। स्लाइडिंग विंडो दिखा देता हूँ किस तरह का होगा। स्लाइडिंग विंडो बहुत बार यूज़ होते हैं। क्लिक करके विड्थ, डेप्थ एंड हाइट देनी है हमें। सबसे पहले क्लिक करेंगे, ड्रैग करेंगे, विड्थ आ गया, ये डेप्थ आ गया इसका, विंडो की थिकनेस एंड हाइट आ गया। तो ये स्लाइडिंग विंडो देखिए कुछ इस तरह का आया है। इसके पैरामीटर्स देखते हैं हम। हाइट यहाँ पर देखिए, height control, width control, depth control. Frame को यहाँ पर देखिए फ्रेम कंट्रोल कर सकते हो। ग्लेजिंग मतलब आप ग्लासेस है उनकी थिकनेस है, रेल्स के थिकनेस है, ये मैं बार बार नहीं बताना चाहूँगा आपको। तो ये सारी चीज़ें, इनको चाम्फर करना चाहते हो चाम्फर भी रख सकते हो इनमें। तो देखिए ये एक्स्ट्रा बढ़ा के। और यहाँ पे याद रखिए कि ये जो अभी आ रहा है ये हमारा स्लाइडिंग हॉरिजॉन्टल पैनल आ रहा है, तो इसे हम यहाँ पर हंग में यहाँ पर ऑफ कर देंगे तो यहाँ पर वर्टिकल आ जाएगा। देखिए इस तरह से स्लाइडिंग विंडो आ गया। इसे ओपन करना चाहते हो तो ओपन के लिए भी ऑप्शन दिया गया है। तो ये इस तरह से आप कर सकते हो फ्लिप। इसमें अगर एक्स्ट्रा पैनल्स आपको दिखाने हैं तो वो भी आप कर सकते हो, हॉरिजॉन्टल पैनल्स। देखिए कुछ इस तरह से ये नज़र आने वाला है। तो बहुत टाइप के विंडोज़ पैटर्न्स आप बना सकते हो by using this readymade objects. बहुत सारी चीज़ें हमें रेडीमेड दी गई हैं, इन सबको आप ट्राई कर सकते हो। तो दो विंडो टाइप मैंने आपको बता दिए हैं, बाकी के आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे स्टेयर ऑप्शन, जो कि हमें कभी-कभी यूज़ होता है हमारे INTERIOR में स्टेयर बनाने के लिए या फिर एक्सटीरियर में स्टेयर्स बनाने के लिए। तो स्टेयर्स में देखिए आपको चार टाइप के यहाँ पर स्टेयर आपको नजर आएंगे, straight stair, L type stair, U type stair and spiral stair. तो इन सबको आप ट्राई कर सकते हो, शेप के अकॉर्डिंग ये ऑप्शंस दिए गए हैं। तो मैं यहाँ पर अगर स्ट्रेट स्टेयर लेता हूँ, क्लिक करके जस्ट आपको ड्रैग करना है कितनी लेंथ आपको चाहिए अपने स्टेयर की, और उसके बाद इस तरह से विड्थ दे सकते हो और उसके बाद इसकी हाइट दे सकते हो। इस तरह से आप इसे बना सकते हो। तो देखिए ये किस तरह का हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है। इस तरह से आपको बनाना है। जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ड्रैग करके आपको लेंथ देना है कहाँ तक आपको बनाना है। उसके बाद इसकी विड्थ दे दीजिए और उसके बाद इसकी हाइट कहाँ तक आपको ले जाना है। अब नेक्स्ट यहाँ पर स्टेयर है L shaped stair. L shape को देखिए यल ले लेना है। फर्स्ट आपको स्टार्ट यहाँ से देना है जहाँ तक आपको जाना है। देन अगेन आपको दूसरी डायरेक्शन देना है यल शेप के लिए और आपको यहाँ पर क्लिक करके हाइट दे देनी है। फिर से क्लिक करना है। अगेन यहाँ पर यू शेप भी है। यू शेप्ड स्टेयर के लिए जस्ट आपको क्लिक करना है, ड्रैग करके इसकी विड्थ देनी है। यहाँ पर एक विड्थ देंगे और देन हाइट देंगे। इसके पैरामीटर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इन्हें आप यहाँ पर लेंथ विड्थ वगैरह चेंज कर सकते हो। सारी चीज़ें यहाँ पर पैरामीटर्स में दिखाई गई हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा विड्थ जो है इसकी चेंज कर देता हूँ। तो ये विड्थ वगैरह मैंने चेंज कर दिया। इसको मैं फ़िलहाल मूव करके थोड़ा सा साइड में रख लेता हूँ। अब देखिए बहुत सारे टाइप के हमने यहाँ पर स्टेयर्स ड्रॉ किए हैं। लास्ट एक स्पाइरल बचा हुआ है, इसे भी ड्रॉ ही कर लेते हैं। क्लिक करके ड्रैग और ऊपर की तरफ इस तरह से। अब इनके बहुत सारे पैरामीटर्स एंड सेटिंग्स हैं, मैं कुछ सेटिंग्स आपको बता देता हूँ। सेम सेटिंग्स सब में है तो एक में हम चेंज करेंगे, बाकी का आप सेटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करके सेटिंग करने के लिए मॉडिफाई में हमें जाना पड़ेगा। अब तो मॉडिफाई में देखिए यहाँ पर हमने स्ट्रेट स्टेयर हमारा दिखाई दे रहा है, हमने जो क्रिएट किया है। अब यहाँ पर देखिए टाइप यहाँ पर नज़र आएगा सबसे पहले ओपन, क्लोज, बॉक्स्ड। तो आप यहाँ पर ओपन रखेंगे तो इस तरह का आएगा, क्लोज रखेंगे तो यहाँ पर आपका जो आप कंक्रीट से बनाते हैं उस तरह का आपको नज़र आएगा। देखिए, और बॉक्स टाइप रखते हो तो नीचे तक आपका यहाँ पर स्टेयर का मटेरियल आएगा। तो ये तीनों ऑप्शन है। अब यहाँ पर स्ट्रिंगर ऑप्शन है, तो इससे देखिए क्या होगा कि साइड्स में स्ट्रिंगर्स ऐड हो जाएंगे। देखिए स्ट्रिंगर बीम आप बोल सकते हो, साइड के बीम्स, मगर बॉक्स में इसका कोई काम नहीं है। ओपन में आप इसका ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो स्ट्रिंगर ऑप्शन देखिए यहाँ पर आ रहा है, इसकी भी इसकी भी हाइट विड्थ वगैरह होगी तो उसे भी आप नीचे कंट्रोल कर सकते हो। नीचे भी बहुत सारे ऑप्शन है। कैरेज भी है, देखिए नीचे अगर आप कैरेज लगाना चाहते हो तो उसके सेटिंग उसको कैंसिल भी कर सकते हो। लेफ्ट राइट हैंडरेल, हैंडरेल का मतलब रेलिंग होता है यहाँ पर, तो रेलिंग यहाँ पर आप कर सकते हो। रेलिंग पाथ यहाँ पर दे सकते, रेल पाथ यहाँ पर एक टू डी शेप होता है वैसे। देखिए टू डी शेप अगर आप सिर्फ रेल पाथ देते हो तो टू डी शेप आप इसके थ्रू कोई भी शेप का यहाँ पर रेलिंग बना सकते हो, ठीक है। तो ये ऑप्शन है। लेआउट में देखिए, लेआउट में लेंथ एंड विड्थ है इसकी।
तो ये लेंथ एंड विड्थ यहाँ से कंट्रोल होगी। ओवरऑल हाइट इसकी यहाँ से कंट्रोल हो रही है। राइज़र राइज़र हाइट यहाँ पर कंट्रोल हो रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर स्टेयर के पैरामीटर्स हैं। थिकनेस है स्टेयर की, थिकनेस पैनल की थिकनेस यहाँ पर कंट्रोल कर सकते हैं। और डेप्थ भी है इसमें, देखते हैं डेप्थ कंट्रोल, ये डेप्थ कंट्रोल होता है इसका। ट्रेड आई थिंक ट्रेड को की डेप्थ कंट्रोल कर सकते हैं, तो ट्रेड की भी विड्थ यहाँ पर कंट्रोल हो रही है, ठीक है। बहुत सारे हैं कैरेज, रेलिंग एंड स्ट्रिंगर के एक्स्ट्रा सेटिंग्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। अगर कैरेज ऑन करते हो तो कैरेज के सेटिंग आएंगे। यहाँ पर हमने ऑफ कर दिया था वैसे कैरेज, कैरेज को ऑन करते ही यहाँ पर कैरेज के सेटिंग्स एक्टिवेट हो जाएंगे। तो कैरेज की विड्थ, उसकी डेप्थ, उसकी हाइट वगैरह यहाँ पर और भी बहुत सारे सेटिंग्स हैं, आप इन सबको ट्राई कर सकते हो। ओके, और इनमें इसमें अगर हम देखते हैं तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग्स आएंगे, वही क्लोज्ड बॉक्स टाइप के, तो वो तो कॉमन सेटिंग्स हैं। स्ट्रिंगर मैंने बता दिया आपको, स्ट्रिंगर के सेटिंग, कैरेज के सेटिंग, स्ट्रिंगर ऑन करते हो तो कैरेज यहाँ पर आप क्लोज में नहीं ओपन में ही आएगा, कैरेज सेटिंग है। और यहाँ पर आपका left hand rail, right hand rail आप डाल सकते हो। लेआउट में इसके लेंथ एंड विड्थ अलग अलग टाइप के लेंथ एंड विड्थ हैं, इन्हें आप कंट्रोल कर सकते हो यहाँ से। ये सारे सेटिंग्स आप ट्राई कर लीजिए। राइज़र हाइट कितनी रखनी है वो आप कंट्रोल कर सकते हो। थिकनेस यहाँ पर है राइज़र के पैनल की, यहाँ पर जो ट्रेड है उसके पैनल की थिकनेस है यहाँ पर, डेप्थ वगैरह कंट्रोल कर सकते हो। कैरेज, रेलिंग एंड स्ट्रिंगर के अगेन सेम ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसी तरह के ऑप्शंस हैं यहाँ पर। सेम स्पाइरल में रेडियस सेटिंग्स के ऑप्शंस मिलेंगे आपको, इसकी रेडियस मिलेगी। Same open close carrier, C C W N, counter clockwise and clockwise किस तरह से आपको लेके जाना है, ये C C W N C W में आता है, ठीक है। Counter clockwise and clockwise, radius वगैरह कंट्रोल यहाँ से कर सकते हो। कर्व वगैरह रिवॉल्यूशन कितनी चाहिए वो कंट्रोल कर सकते हो। विड्थ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, आप एक एक करके ट्राई कीजिए। स्टेयर्स ऑप्शन हमने देख लिया है यहाँ पर। अब इसमें तो इतनी ही ऑप्शन हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं। लास्ट हम ये मैं यहाँ पर कंपाउंड ऑब्जेक्ट बताना चाहूँगा। मैंने इसको स्किप कर दिया था क्योंकि स्टार्ट में बता रहे हैं थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लग, कॉम्प्लिकेटेड लगता आपको। तो कंपाउंड ऑब्जेक्ट को देखते हैं। कंपाउंड ऑब्जेक्ट में ज़्यादा कुछ नहीं आपको बताऊंगा यहाँ पर, बस यहाँ पर दो ऑप्शंस को मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ, बुलियन एंड प्रो बुलियन। उसके लिए मैं इन सब ऑब्जेक्ट को डिलीट कर लेता हूँ और यहाँ पर एक बॉक्स मैं स्टैंडर्ड प्रिमिटिव से क्रिएट करता हूँ। तो हमारा प्लेन नज़र नहीं आ रहा है फिलहाल, तो जेड करेंगे जिससे हमारा प्लेन यहाँ पर आ जाएगा। आप जी प्रेस करके इस ग्रिड को ऑन या ऑफ भी कर सकते हो, ये याद रखिए। कभी-कभी क्या होता है कि आगे चल के हमें ग्रिड को ऑफ भी करना पड़ता है, तो जी प्रेस करना है, ऑफ हो जाएगा। अगेन जी प्रेस करेंगे, ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पर बॉक्स मैं क्रिएट कर लेता हूँ एक सिंपल सा।
इसके सेगमेंट्स को मैं ज़ीरो कर देता हूँ या one segment, single segment, seven segment है लेंथ के, तो इसे मैं कम कर देता हूँ, वन सेगमेंट सफिशिएंट है। याद रखिए कि आपके 3ds max में जितने ज़्यादा सेगमेंट्स होंगे उतना हेवी फाइल आपका बनने वाला है। जितना हेवी फाइल बनेगा 3ds max को रन करने के लिए उतना ही हेवी यहाँ पर रैम और प्रोसेसर यूज़ होगा, तो आपका कंप्यूटर हैंग होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो जनरली जब भी हम 3ds max में वर्क करते हैं तो हम कम से कम सेगमेंट्स या फिर कम से कम पॉलीगॉन्स को यूज़ करते हैं। पॉलीगॉन्स किसे कहते हैं? तो ये जो सेगमेंट के बीच का एरिया आपको नज़र आ रहा है इसे हम पॉलीगॉन कहते हैं। पॉलीगॉन, तो जितने कम पॉलीगॉन्स होंगे उतनी ही फाइल आपकी लाइट होगी, मतलब आपके कंप्यूटर में अच्छे से रन करेगा। जितने ज़्यादा सेगमेंट्स होंगे, मींस इस तरह से अगर ज़्यादा सेगमेंट्स कर देते हो तो पॉलीगॉन्स की क्वांटिटी यहाँ पर बढ़ गई। देखिए बहुत से पॉलीगॉन्स, मतलब ये जो एरिया है इसे हम पॉलीगॉन बोलते हैं, तो इन सबको ज़्यादा पॉलीगॉन्स यहाँ पर हो गए तो आपका ऑब्जेक्ट जो है हैंग होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसीलिए जो हमारे 3ds max में जो ट्री वगैरह होते हैं या फिर फ्लावर पॉट होते हैं, ह्यूमन बॉडी होती है या फिर कार्स वगैरह होते हैं, वो जनरली हाई पॉलीगॉन के होते हैं, तो हैंग होने के उनमें चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसलिए 3ds max में कंप्यूटर की जो स्पेसिफिकेशन है वो भी हाई चाहिए। अगर आपको कोई प्लान बनाना है बड़ा एक्सटीरियर या फिर INTERIOR, तो आपको यहाँ पर कंप्यूटर भी हाई कॉन्फ़िगरेशन का आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर पॉलीगॉन्स को जितना कम रख सकते हैं उतना कम रखिए। फिलहाल हमें पॉलीगॉन की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, तो मैं वन सेगमेंट यहाँ पर रखता हूँ। अब मैं यहाँ पर सिंपल एक स्पेयर ड्रॉ करूँगा, स्पेयर, और स्पेयर को मैं ऑटो ग्रिड के थ्रू क्रिएट करूँगा, ठीक है। ऑटो ग्रिड ले लेंगे और यहाँ पर मैं इस प्लेन पे एक स्पेयर ड्रॉ करूँगा। तो इस स्पेयर को देख सकते हो आप, ये स्पेयर जो है राइट क्लिक करके एग्जिट करते हैं, alt plus middle mouse press करके ऑर्बिट कर सकते हैं, मैंने ऑलरेडी बता दिया है आपको। ये स्पेयर आप देख सकते हो कि आधा स्पेयर हमारे बॉक्स के अंदर है और आधा स्पेयर हमारे बाहर है। तो ये हमने ऑटो ग्रिड के थ्रू क्रिएट किया है। अब हम यहाँ पर कंपाउंड ऑब्जेक्ट में जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक बुलियन ऑप्शन है और एक प्रो बुलियन ऑप्शन है। तो बुलियन ऑप्शन देखिए क्या होता है इसमें। बुलियन अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, याद रखिए कि अगर आपने यहाँ पर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया होगा तभी ये हाईलाइट होगा, अगर ऑब्जेक्ट आपने सिलेक्ट नहीं किया है तो ये हाईलाइट नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर बॉक्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर बुलियन को एक्टिवेट कर देता हूँ। तो बुलियन एक्टिवेट होते ही नीचे कुछ ऑप्शंस आ गए हैं, देखिए।
तो यहाँ पर देखिए क्या क्या ऑप्शन हमें नीचे मिल रहे हैं। तो नेम एंड कलर हमें पता है, यहाँ पर ऐड ऑपरेंड्स का ऑप्शन हमें मिल रहा है। तो अगर मैं ऐड ऑपरेंड पे क्लिक करता हूँ, ऑलरेडी एक ऑपरेंड यहाँ पर ऐड है जो कि बॉक्स है जिसे हमने ऑलरेडी सिलेक्ट किया था, वो ऑलरेडी यहाँ पर ऐड हो चुका है। ऐड ऑपरेंड पे क्लिक करूँगा और इस स्पेयर पे क्लिक करूँगा। तो देखिए जैसे ही मैंने स्पेयर पे क्लिक किया तो ये दोनों जो ऑब्जेक्ट है वो कंबाइन हो गए, यूनियन हो गए, आप बोल सकते हो यूनियन मीन्स ये जॉइंट हो गए। अब हम इन्हें किसी भी तरह से अलग नहीं कर सकते, ठीक है। तो ऐसे ही बहुत से ऑप्शन यहाँ पर नीचे दिए गए हैं। देखिए इन दोनों के बीच आपको यूनियन करना है या फिर इंटरसेक्ट करना है। अब इंटरसेक्ट करते ही देखिए क्या होगा, इंटरसेक्ट जैसे ही हम करते हैं तो छोटा सा पोर्शन हमें दिख रहा है जो कि दोनों में कॉमन था। यूनियन मतलब इससे क्या हुआ कि स्पेयर एंड बॉक्स के बीच का जो कॉमन पोर्शन था वो हमें यहाँ पर इंटरसेक्ट में नजर आ रहा है। तो ये इस तरह का शेप चाहिए तो आप इंटरसेक्ट का यूज कर सकते हो। सब्सट्रैक्ट अगर हम करेंगे तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर हमारा जो बॉक्स है जो हमने पहले सिलेक्ट किया था उससे ये जो हमारा सेकंड ऑब्जेक्ट है स्पेयर वो यहाँ पर डिलीट हो जा हो गया है, मीन्स सब्सट्रैक्ट हो गया है। तो सब्सट्रैक्ट के थ्रू आप एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट के मटेरियल को रिमूव कर सकते हो। तो अगर इस तरह का आपको शेप चाहिए तो आप इस सब्सट्रैक्ट के थ्रू कर सकते हो। उसी तरह मर्ज ऑप्शन है यहाँ पर दोनों को कंबाइन करने के लिए, सेम अटैच ऑप्शन है, दोनों अटैच हो जाएंगे। थोड़ा थोड़ा इसमें फ़र्क है बट वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस फ़र्क है, तो आपको इतना जानने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप अभी आप बिगिनर्स हो तो ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है। 3ds max को पहले अच्छे से जान लीजिए, समझ लीजिए, उसके सारे कंट्रोल्स आपको पता हो, होने चाहिए। उसके बाद आप उसमें एडवांस जितना जाना चाहो उतना जा सकते हो। बहुत एडवांस सॉफ्टवेयर है, आप इसमें कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हो। दुनिया में शायद ही कोई ऐसी चीज़ होगी जो इसमें नहीं बना सकते आप। तो बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हो, बहुत एडवांस ऑप्शन है। पहले आप बिगिनर में सारे वर्किंग मैकेनिज्म को समझ लीजिए, उसके बाद आप इसमें जितना एक्सपेरिमेंट करना है आप करते रहिए इसमें। तो ये यूनियन मतलब इन दोनों को कंबाइन करने के लिए, इंटरसेक्ट मतलब दोनों के बीच का कॉमन का पोर्शन निकालने के लिए, एंड सब्सट्रैक्ट मतलब एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट के मटेरियल को रिमूव करने के लिए। अब यहाँ पर देखिए बूलियन ये करता है, तो प्रो बूलियन में क्या होता है, तो बूलियन में क्या होता है कि सिंगल ऑब्जेक्ट अगर रिमूव करना है तो बूलियन ऑप्शन, और अगर आपको मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को रिमूव करना है तो प्रो बूलियन ऑप्शन। तो राइट क्लिक करता हूं मैं, अब देख, अब मैं इसमें अगेन ये चीज़ें क्रिएट कर लेता हूं।
स्टैंडर्ड बॉक्स यहाँ पर क्रिएट करता हूँ। अब ऑटो ग्रिड को मैं ऑन रखूँगा ताकि इसके ऊपर मैं क्रिएट कर पाऊँ। जैसे कि एक स्पेयर हो गया, यहाँ पर दूसरा स्पेयर हो गया, यहाँ पर तीसरा स्पेयर हो गया, यहाँ पर चौथा स्पेयर हो गया। बॉक्स ले लेते हैं, कुछ बॉक्सेस भी ड्रॉ कर देते हैं। ये हाफ अंदर हाफ बाहर। यहाँ पर कोन हम लोग ट्राई करेंगे, कोन को ड्रॉ करेंगे, बट कोन इसके बाहर ही ड्रॉ होगा, तो हमने अभी तक मूव, मूव वगैरह नहीं सीखा है, तो मैं इसको अभी फ़िलहाल डिलीट कर देता हूँ। तो हमारे मल्टीपल ऑब्जेक्ट को हमें अपने बॉक्स से रिमूव करना है। तो देखिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा कंपाउंड ऑब्जेक्ट्स, बॉक्स को सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करते ही प्रो बुलियन एक्टिव हो गया। यहाँ पर हम प्रो बुलियन करेंगे। अब यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है स्टार्ट पिकिंग, स्टार्ट पिकिंग करेंगे। एक दो तीन चार पाँच, पांचों पे क्लिक किया मैंने, यहाँ पर मेरे पांचों ऑब्जेक्ट जो है हमारे फर्स्ट ऑब्जेक्ट से रिमूव हो गए। तो प्रो बुलियन में आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को रिमूव कर सकते हो, बुलियन में आप सिंगल ऑब्जेक्ट्स को रिमूव कर सकते हो। और यहाँ पर भी आपको यूनियन का ऑप्शन मिलेगा, इंटरसेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, सब्सट्रैक्ट का ऑप्शन, मर्ज का ऑप्शन, सारे ऑप्शन यहाँ पर भी सेम दिए गए हैं। तो ये हो गया हमारा कंपाउंड ऑब्जेक्ट के कुछ एडवांस कमांड्स। बाकी क्या आप ट्राई कर सकते हो, वैसे इनको यूज़ करना थोड़ा मुश्किल है, तो आप हमारे कंप्लीट कोर्स से वो सारे ऑप्शंस यहाँ पर देख सकते हो। जो भी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है मैंने उसमें सारे एक्सप्लेन किए हुए हैं। कुछ ऑप्शंस हैं जो हमें यूज़ नहीं होते, कभी-कभी वो एनिमेशन वाले यूज़ करते हैं, कभी-कभी आर्किटेक्ट्स यूज़ करते हैं, कभी-कभी इंटीरियर डिज़ाइनर यूज़ करते हैं। तो सारे ऑप्शंस आपको सीखना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि 3ds max एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो मल्टीपल फील्ड्स में यूज़ होता है। तो मल्टीपल फील्ड के अकॉर्डिंग उसमें बहुत सारे एक्स्ट्रा ऑप्शंस भी दिए गए हैं जो कि स्पेसिफिक उसी फील्ड या फिर उसी ऑब्जेक्ट में यूज़ होंगे। तो सारी चीज़ें आपको सीखने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है, जितना आपको यहाँ पर ज़रूरत है उतना आप सीख लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तो कंपाउंड ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पर, अ, सीख लिया है, boolean and pro boolean compound object से हमने यहाँ पर सीख लिया है। अब कंट्रोल प्लस जेड करके मैं आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा important move, rotate and scale इन तीनों ऑप्शंस को बताना चाहूँगा। अगर आप यहाँ पर जाएंगे टॉप में तो यहाँ पर देखिए तीनों ऑप्शन आपको मिलेंगे। ये है ऑप्शन मूव, ये है रोटेट एंड ये है स्केल ऑप्शन। तो ये तीनों ऑप्शन आपको यहाँ पर विजिबल हैं। चलिए देखते हैं हम इन तीनों को किस तरह से यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मूव ऑप्शन। मूव, किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करना है तो मूव टूल का आप यूज कर सकते हो। इसका शॉर्टकट है डब्ल्यू, तो डब्ल्यू से आप इन्हें यूज कर सकते हो। याद रखिए इन तीनों का शॉर्टकट बहुत ही सिंपल है। डब्ल्यू, उसके बाजू में ई फॉर रोटेट एंड उसके बाजू में आर फॉर स्केल। तो आप अगर कीबोर्ड में देखेंगे तो डब्ल्यू ई एन आर Move, rotate and scale इन तीनों के लिए यूज़ होते हैं। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं जो भी हमें मूव करना है। तो जो भी ऑब्जेक्ट आप सिलेक्ट करेंगे उसके ऊपर मूव का इस तरह का तीन एक्सिस का एरो आ जाएगा। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें देखिए, एक्सिस भी नज़र आ रहे हैं, कुछ रेक्टेंगल्स यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और एक पॉइंट यहाँ पर स्मॉल मिडल रेक्टेंगल भी नज़र आ रहा है। तो सबका अलग अलग यूज़ है, देखते हैं क्या क्या है। तो अगर आप किसी एक्सिस, स्पेसिफिक एक्सिस में मूव करना चाहते हो अपने ऑब्जेक्ट को, लाइक जेड एक्सिस में ऊपर नीचे मूव करना चाहते हो तो जेड एक्सिस को क्लिक करेंगे और इस तरह से ड्रैग करेंगे ऊपर नीचे, तो ये only and only Z axis में मूव होगा। और अगर आप एक्स एक्सिस में इसे मूव करना चाहते हो तो क्लिक करके देखिए एक्स एक्सिस में ये इस तरह से मूव होगा। और वाई एक्सिस में मूव करना चाहते हो तो इस एक्सिस को पिक कीजिए, ये सिर्फ और सिर्फ वाई एक्सिस में मूव होगा। अब यहाँ पर देखते हैं कि रेक्टेंगल्स यहाँ पर दिखाए गए हैं। देखिए कुछ रेक्टेंगल्स यहाँ पर देखिए, ये कुछ नज़र आ रहे हैं, ये एक रेक्टेंगल हाईलाइट हो रहा है, ये एक रेक्टेंगल हाईलाइट हो रहा है, नीचे एक रेक्टेंगल, मतलब तीन रेक्टेंगल्स यहाँ पर भी आपको नजर आएंगे। तो इन तीनों रेक्टेंगल को देखिए कैसे यूज करना है। अगर आपको जेड एक्स प्लेन पे मूव करना है, अभी तो हमने एक्सिस पे मूव किया, अगर दोनों डायरेक्शन में आपको मूव करना है जेड एंड एक्स तो आप ये वाला प्लेन लोगे। अगर आपको जेड एंड वाई दोनों प्लेन पे मूव करना है तो ये वाला आपको प्लेन लेना होगा। और आपको अगर नीचे मूव करना है एक्स एंड वाई में तो नीचे वाला प्लेन आपको सिलेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ किस तरह से आपको करना है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर इस प्लेन को हाईलाइट करता हूँ जो जेड एक्स है, तो देखिए कुछ इस तरह से ये मूवमेंट होगी, इस तरह से सिर्फ और सिर्फ सिंगल प्लेन में ही ये मूव होगा। अगर आपको X sorry Y and Z में मूव करना है तो इस तरह से जेड एंड वाई में मूव होगा। आप साइड व्यू से इस तरह से दे सकते हो, कुछ इस तरह से ये मूव करने वाला है, ठीक है। और अगर आप टॉप का प्लेन सेलेक्ट करते हो मीन्स एक्स एंड वाई ये वाला प्लेन, अगर ये वाला तो आप इस तरह से मूव कर पाएंगे, टॉप से आपको ठीक से नजर आएगा इस तरह से, इस तरह से आप इसकी पोजीशन। तो ये आपको दो डायरेक्शन में मूव करने की आज़ादी यहाँ पर मिल जाती है आपको। कोई भी दो एक्सिस जेड एक्स या फिर जेड वाई या फिर X Z, sorry X and Y, तीनों एक्सिस में मूव कर सकते हो। और अगर आप मिड पॉइंट पे जाते हो, ये मिड पे देखिए एक छोटा सा रेक्टेंगल है, इस पर जाके मूव करते हो तो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हो, ठीक है। इस पर क्लिक करके अगर मूव करते हो तो कोई भी डायरेक्शन हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, वो किसी भी डायरेक्शन में आपका मूव हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ से आप किसी भी डायरेक्शन में मूव करने के लिए इसे बीच में क्लिक कीजिए। तो ये हमारा मूव का यहाँ पर ऑप्शन हो गया। इससे आप किसी भी ऑब्जेक्ट को एक डायरेक्शन में मूव कर सकते हो, दो डायरेक्शन में मूव कर सकते हो, या फिर तीनों डायरेक्शन में मूव कर सकते हो। याद रखिए कि मूव जैसे ही यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है, वैसे ही नीचे यहाँ पर आपको एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स भी नजर आने लगते हैं। एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स किसके? इस ऑब्जेक्ट के। तो ये जो ऑब्जेक्ट है इसके जो कोऑर्डिनेट्स हैं हमें यहाँ पर नजर आ रहे हैं, आप देख सकते हो एक्स वाई एंड जेड। तो यहाँ पर अगर हम जेड एक्सिस में यहाँ पर इसकी वैल्यू को चेंज करते हैं तो इस जेड एक्सिस में चेंज होगा, वाई एक्सिस के वैल्यू को चेंज करते हैं तो वाई एक्सिस में ये मूव होगा, और अगर हम यहाँ पर एक्स वैल्यू को चेंज करते हैं तो ये एक्स एक्सिस में मूव होने वाला है। और अगर हम इन पर राइट क्लिक करते हैं तो राइट क्लिक करते ही इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है, मतलब जेड एक्सिस में ज़ीरो हो जाएगा, मतलब बिल्कुल ये प्लेन पे टच हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पूरी ग्रिड में ये टच हो गया। अगर हम उसको ऊपर करते हैं तो ये अब हमारा हवा में बोल सकते हो कि ऊपर है, ये हमारा ऊपर चला गया। इसको राइट क्लिक करके ज़ीरो कर दीजिए, बिल्कुल ये नीचे ग्राउंड में टच हो जाएगा। अगर वाई में भी ज़ीरो करना है तो राइट क्लिक कीजिए, वाई में भी ये परफेक्ट सेंटर पे आ जाएगा। एक्स में भी ज़ीरो करना है तो राइट क्लिक कीजिए, बिल्कुल इसका सेंटर बिल्कुल देखिए बीच में आ जाएगा। ऑब्जेक्ट का सेंटर और ग्रिड का सेंटर बिल्कुल ज़ीरो में यहाँ पर आ जाएगा। X Y and Z coordinate zero, बिल्कुल बीच में हमारा ऑब्जेक्ट आ गया है। तो याद रखिए इन तीनों एक्सिस में भी आप इस तरह से मूव कर सकते हो अपने ऑब्जेक्ट को। और ये भी याद रखिए कि अगर हम राइट क्लिक करते हैं तो इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। इसी तरह से अगर हम इसको सिलेक्ट करके मॉडिफाई में जाते हैं और इसकी जो वैल्यूज़ दिखा रही है यहाँ पर, सॉरी हमने यहाँ पर बॉक्स को चेंज कर दिया था, बॉक्स को बुलियन कर दिया था। यहाँ पर भी जो वैल्यूज़ हमें नज़र आ रहे हैं, अगर हम इन पर भी राइट क्लिक करेंगे तो इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। Right click zero, right click zero, इस तरह से आप इनके वैल्यूज़ को ज़ीरो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये राइट क्लिक, इसको डिलीट कर देता हूँ। तो ये हमने देख लिया हमारा move option. Next option rotate. तो मैं यहाँ पर कोई एक ऑप्शन ले लेता हूँ रोटेट के लिए, टी पॉट ले लेते हैं। ये हमारा टी पॉट है। एफ फोर से सेगमेंट्स ऑन ऑफ होते हैं, एफ थ्री से वायर फ्रेम ट्रांसपेरेंट दिखने के लिए। तो ये आप F four and F three याद रखिए। रोटेट के लिए मैं यहाँ पर ऑप्शन मैंने बताया था आपको, ई प्रेस करना है, डब्ल्यू के बाजू में ई और आर अगर प्रेस करेंगे तो scale, W E R, W E R, ये आप अपने हाथ में बिठा लीजिए। इन तीनों का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है आगे चल के।
तो W E R F three F four Z और व्यूज़ के लिए टॉप व्यू के लिए टी, फ्रंट व्यू के लिए पी, पर्सपेक्टिव के लिए पी, फ्रंट व्यू के लिए एफ, ये सारे शॉर्टकट याद रखिए। और अल्ट प्लस मिडल माउस हमारे ऑर्बिट के लिए, अल्ट प्लस मिडल माउस। तो यहाँ पर हम ई प्रेस करेंगे रोटेट के लिए। देखिए यहाँ पर रोटेट करते ही तीन सर्कल आपको बिल्कुल बारीक नजर आएंगे। देखिए आपको ठीक से देखना होगा। तो एक का कलर होगा रेड, एक का होगा ग्रीन एंड एक का होगा ब्लू कलर। तो ब्लू हमारे टॉप से देखिए नज़र आ रहा है। मैं इसको ऑफ कर देता हूँ इन लाइंस को। तो देखिए तीन कलर्स हमें नज़र आ रहे हैं। तो ये तीन जो सर्कल्स नज़र आ रहे हैं, रेड सर्कल इस तरह से रोटेट होगा और ब्लू सर्कल अगर हम देखेंगे तो ये इस तरह से रोटेट होगा, येलो सर्कल, ग्रीन सर्कल कुछ इस तरह से रोटेट होगा। तो इस पर क्लिक करना है जस्ट आपको इन सर्कल्स पे, देखिए हाईलाइट हो रहा है। और जैसे हम इसको रोटेट करेंगे, क्लिक करके ड्रैग करेंगे, ये रोटेट होगा। एंगल भी ऊपर शो हो रहा है हमें, तो ये एंगल जितना में भी रोटेट होगा ये हमें शो करेगा। ओके, कुछ इस तरह से रोटेट। दूसरे डायरेक्शन में ग्रीन को एक्सिस को पिक करेंगे हम, तो इसको हाईलाइट करना पड़ेगा हमें। ये वाला हाईलाइट हुआ तो इस डायरेक्शन में रोटेट होगा इस तरह से। बस ड्रैग करना है क्लिक करके। और अगर ब्लू प्रेस करते हैं तो टॉप व्यू से कुछ इस तरह से रोटेट होगा। टॉप व्यू से देखिए अच्छे से इस पर हाईलाइट करना है, ये इस तरह से रोटेट होगा। तो तीनों डायरेक्शन के लिए आपके पास ऊपर नीचे बस करना है आपको। तीन सर्कल दिए गए हैं तीन एक्सिस में रोटेट करने के लिए। मगर कभी-कभी क्या होता है कि हमने अभी तो इसे, अ, अंदाजे रोटेट कर दिया, मगर हमें कभी-कभी इसको एकदम 90 डिग्री रोटेट करना होता है या फिर 180 डिग्री करना होता है, 370, 270 डिग्री करना होता है। इस तरह का अगर एंगल में, स्पेसिफिक एंगल में रोटेट करना है तो आपको एक यहाँ पर स्नैप का यूज़ करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर एक स्नैप का ऑप्शन है, एक इसको स्नैप बोलते हैं, स्नैप टोगल जिसका शॉर्टकट है एस, और एक बोलते हैं एंगल स्नैप जिसका शॉर्टकट है ए। अब एक्स्ट्रा दो शॉर्टकट ऐड हो गए हैं, ए एन एस, एस से ये स्नैप है और यहाँ पर एंगल के लिए एंगल स्नैप यहाँ पर ए शॉर्टकट है। ठीक है, तो अगर मैं इस एंगल स्नैप को ऑन करता हूँ, ऑन हम ए से भी कर सकते हैं, ऑन ऑफ देखिए ए बटन से ऑन ऑफ। स्नैप्स को अगर आप ऑफ करते हो, अब रोटेट करते हैं तो देखिए क्या होगा। तो मैं रेड पे जाता हूँ, अभी देखिए पा-, फाइव फाइव से स्पेसिफिकली रोटेट हो रहा है, एंगल यहाँ पर शो हो रहा है फोर्टी, फोर्टी फाइव और एंड सॉरी फोर्टी, फोर्टी फाइव, फिफ्टीन, देखिए यहाँ पर अगेन ट्वेंटी फाइव, थर्टी फाइव। तो जितने भी एंगल में रोटेट करना है आप यहाँ से स्पेसिफिक चूज कर सकते हो। ठीक है, आप यहाँ पर राइट क्लिक करके इसके सेटिंग्स भी देख सकते हो। राइट क्लिक, मैं इसको पहले कंट्रोल जेड करके इसके डिफ़ॉल्ट एंगल पे ले आता हूँ। राइट क्लिक अगर हम एंगल स्नैप में करते हैं तो इसके सेटिंग्स ओपन हो जाएंगे, ऑप्शंस।
एंड सेटिंग्स, तो यहाँ पर देखिए एंगल स्नैप में 5 डिग्री सेट है, तो 5 डिग्री की जगह आपको 10 डिग्री अगर करना है तो 10 डिग्री सेट कर सकते हो। और यहाँ पर 10 डिग्रीज में ये अब स्पेसिफिकली रोटेट होगा। देखिए 50, 60, 70, 80, 90, 100 इस तरह से, ठीक है। अब अगेन यहाँ पर अगर मैं 90 डिग्री कर देता हूँ, 90 डिग्री, तो ये अब 90 90 में ही रोटेट होगा। तो जनरली इसी का यूज़ होता है, 90 90 डिग्री में ही हमें रोटेट करना होता है। तो अगर इस डायरेक्शन, एक चीज़ याद रखिए कि एक डायरेक्शन में रोटेट करना है तो इस तरह, मगर अगर आपको चारों डायरेक्शन से रोटेट करना है तो बीच में आपको देखिए, बीच में भी एक ऑप्शन आपको मिलता है। तो बीच में अगर आप इन सर्कल्स के बीच में अगर आप क्लिक करते हो, क्लिक करके इस तरह से देखिए किसी भी एक्सिस में रोटेट हो जाएगा ये। तो ये किसी भी एक्सिस में किसी भी एंगल में रोटेट हो जाएगा जनरली। ये इस तरह से आप किसी भी एक्सिस में इसे रोटेट कर सकते हो, ओके। तो बीच में क्लिक करना होगा और स्पेसिफिक सिंगल एक्सिस में रोटेट करना है तो ये हमारे एक्सिस हाईलाइट कर रहा है, तो इनको आप यहाँ से सिंपली क्लिक कीजिए और रोटेट कीजिए, ठीक है। तो ये एंगल स्नैप मैंने आपको बता दिया है। स्नैप का यूज़ कहाँ होता है? स्नैप का यूज़ जनरली पॉइंट शो करने के लिए होता है। अगर इसको ऑन करते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें कुछ पॉइंट शो होने लगे। अभी तो फिलहाल ग्रिड के पॉइंट शो होने लगे, तो ग्रिड में ये स्नैप कर रहा है। अगर आप बॉक्स बनाते हो तो ग्रिड के थ्रू देखिए, ये ग्रिड के थ्रू आप बना सकते हो। ग्रिड के पॉइंट्स आपको यहाँ पर दिखेंगे, स्पेसिफिकली पॉइंट्स इस तरह से। तो इसका सेट है ग्रिड के डिस्टेंस, तो ये ग्रिड के डिस्टेंस पे ही ये ले जा रहा है, देखिए स्पेसिफिक साइज। तो इसके भी सेटिंग्स है, राइट क्लिक कीजिए, इसमें ग्रिड पॉइंट से आपको बनाना है, पाइवोट ऑप्शन है यहाँ पर, वर्टेक्स है, एज ऑप्शन है, तो एंड पॉइंट है, मिड पॉइंट है, टेंजेंट पॉइंट है। जैसे autocad अगर आपने यूज़ किया होगा, उम्मीद है यूज़ किया होगा, क्योंकि 3ds max को यूज़ करने के लिए आपको autocad आना ही चाहिए, कंपलसरी है, तो बहुत ज़रूरी है autocad, उसमें ये सारे चीज़ें होते हैं। तो अगर हम यहाँ पर एंड पॉइंट ऑन रखते हैं, ओनली एंड पॉइंट, तो हमें ऑब्जेक्ट के एंड पॉइंट्स ओनली दिखेंगे। देखिए ये कॉर्नर मतलब एंड पॉइंट है, यहाँ पर है, यहाँ पर एंड पॉइंट है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक एंड पॉइंट है। तो हम बॉक्स को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ से ऐसे, यहाँ से यहाँ तक ऐसे ले सकते हैं, तो एंड पॉइंट शो होंगे। अगर हम इसको राइट क्लिक करके यहाँ पर मिड पॉइंट ऑन कर देंगे तो ऑब्जेक्ट के मिड पॉइंट भी हमें शो होने लगेंगे। देखिए ये मिड पॉइंट, ये एंड पॉइंट, ये मिड पॉइंट, ये एंड पॉइंट, ओके, इनके मिड पॉइंट भी हमें शो होने लगेंगे। इसका कलर मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ ताकि आपको यहाँ से मॉडिफाई, सॉरी इसका कलर यहाँ से रेड कर देते हैं, तो ये स्नैप्स हमें नज़र आए अच्छे से। तो ये पॉइंट्स नज़र आने राइट क्लिक और क्या हम ऑन कर सकते हैं, यहाँ पर एज अगर आप ऑन करते हो तो एज में देखिए आपका क्या होगा कि आपको एज में भी आप क्लिक कर सकते हो। देखिए यहाँ पर ये देखिए एज में कहीं पर भी क्लिक कर सकते हो, मगर एज ऑन रखोगे तो एंड पॉइंट और मिड पॉइंट का कोई आपको डिफरेंस पता नहीं चलेगा। तो याद रखिए कि यहाँ पर अगर एज ऑन रहा तो एंड पॉइंट मिड पॉइंट का कोई फ़ायदा नहीं है। आप यहाँ पर एज को ऑफ रखिए तभी end point and mid point से आप बना पाओगे। देखिए, और याद रखिए कि अगर आप स्नैप को ऑन रखते हो और एंड पॉइंट ऑन रखते हो तो एंड पॉइंट से या मिड पॉइंट से ही आपको बनाना पड़ेगा। आप इसके बीच में कहीं पर क्लिक नहीं कर पाओगे। अगर क्लिक भी करते हो, देखिए अगर मैं यहाँ पर बॉक्स लेता हूँ और बीच में क्लिक करने की कोशिश करता हूँ तो बीच से नहीं ड्रॉ होगा, ये ये यहाँ एंड से ही ड्रॉ हो रहा है। या फिर मिड पॉइंट पे जाता हूँ मैं, आ, इसके मिड पॉइंट पे जाता हूँ, साइड में देखिए मिड पॉइंट हाईलाइट हो रहा है। तो याद रखिए स्नैप को ऑन रखेंगे तो स्नैप पॉइंट से ही आप ड्रॉ कर पाएंगे, फ्री हैंड ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मगर यहाँ पर अगर एज ऑन रख लेते हैं तो आप इसके एज से कहीं पर भी ड्रॉ कर सकते हैं, इसके एज के थ्रू। ये एज है हमारा, ये एज से देखिए ड्रॉ हो गया। एज को मैंने ऑन रखा था तो एज ऑन हो गया यहाँ पर। तो इसलिए हमें यहाँ पर इसको ऑन ऑफ करना पड़ता है। स्नैप को एस करके ऑफ कर दीजिए कभी-कभी, अगर हमें फ्री हैंड यहाँ पर ड्रॉ करना है तो एस करके हमें ऑफ करना पड़ सकता है, एस करके ऑन करना पड़ सकता है अगर हमें यहाँ पर एंड पॉइंट से ड्रॉ करना है, एंड पॉइंट से ड्रॉ करना है तो हमें यहाँ पर ऑन करना भी पड़ सकता है। तो कभी-कभी एस करके ऑफ, कभी-कभी ऑन, जब भी जैसे ज़रूरत पड़े वैसे हमें इसे ऑन ऑफ करना पड़ेगा। तो ज़्यादातर एंड पॉइंट मिड पॉइंट का ही ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम लोग। तो ये हो गया, स्नैप को मैं ऑफ कर देता हूँ, एंगल स्नैप को ए से ऑफ कर देता हूँ। तो मैंने हाँ, स्नैप्स के बारे में भी आपको बता दिया है। हम अभी रोटेट कर रहे थे, रोटेट में मैंने आपको सारे एक्सिस में रोटेट किया और फ्री हैंड रोटेट करके भी दिखाया। उसके बाद हमने उसको स्पेसिफिक एंगल में भी कैसे रोटेट करना है वो भी हम सीख रहे हैं, सीख लिया हमने यहाँ पर। अब हम यहाँ पर स्केल ऑप्शन देखेंगे। यहाँ पर आर प्रेस करता हूँ ताकि स्केल करें। याद रखिए डब्ल्यू ई आर इसका शॉर्टकट है, यहाँ से क्लिक करके भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा स्केल आइकॉन एक्टिवेट हो गया है। अब यहाँ पर देखिए तीन एक्सिस नज़र आ रहे हैं, तो एक्सिस वाइज हम इसे स्केल कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम जेड एक्सिस को क्लिक करके ऊपर की तरफ ड्रैग करेंगे तो इसकी साइज ऊपर की तरफ बढ़ेगी, मीन्स इसकी हाइट बढ़ेगी, और अगर नीचे की तरफ करेंगे तो इसकी हाइट कम हो जाएगी। इसी तरह वाई एक्सिस में स्पेसिफिकली इसको बढ़ा सकते हैं या फिर एक्स एक्सिस में भी इसको स्केल कर सकते हैं। और अगर आप इसको इक्वली स्केल करना चाहते हो, मीन्स आप इसका शेप चेंज नहीं करना चाहते, तो आपको बीच में यहाँ पर क्लिक करना होगा और बीच में क्लिक करके आप इसे इस तरह से सेम शेप में इसको स्केल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीन एक्सिस, इस एक्सिस का आप यूज़ करके इसे स्केल कर सकते हो। स्केल के कुछ ऑप्शंस यहाँ पर भी आपको नज़र आएंगे, जैसा कि यहाँ पर आप मूव रोटेट एंड स्केल में अगर जाओगे तो यहाँ पर एक छोटा सा एरो है, मल्टीपल ऑप्शंस इसमें है। तो अगर आप इसमें क्लिक करके होल्ड करोगे तो यहाँ पर एक, दो एंड तीन ऑप्शन आपको नज़र आएंगे। फर्स्ट जो है वो यूनिफॉर्म स्केल है। ये जो फर्स्ट स्केल है ये यूनिफॉर्म स्केल है, मींस इसमें अगर आप स्केल करते हो तो यूनिफॉर्मली स्केल होगा, इसके दूसरे डायमेंशन कोई भी चेंज नहीं होंगे। अगर आप तीनों तरफ से स्केल करेंगे तो इसको परफेक्टली देखिए, परफेक्टली स्केल हो रहा है। जेड एक्सिस में करेंगे तो ओनली जेड एक्सिस में ही स्केल होगा। तो इन तीनों ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन तो देख लिया, दूसरा ऑप्शन भी सिमिलर इसी तरह का रिजल्ट हमें देता है। तो इसका पता नहीं किस लिए यूज़ करते हैं नॉन यूनिफॉर्म का। तो इसमें भी सेम ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, मगर ये जो तीसरा ऑप्शन है ये अगर एक्टिवेट हो जाता है तो यहाँ पर देखिए अगर हम सिंगल एक्सिस में भी इसको स्केल करते हैं तो ये क्या होगा कि दोनों सभी एक्सिस में यहाँ पर इसका स्केल होगा। लाइक बॉल की तरह अगर हम किसी बॉल को एक तरफ से दबाते हैं तो देखिए उसके चारों तरफ इसका इफेक्ट होता है, ठीक है। मीन्स इस ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम जो है, वॉल्यूम सेम रहने वाला है आपका, मगर यहाँ पर जो है इसकी शेप जो है, इसका शेप चेंज हो जाएगा। इसका शेप चेंज होगा मगर इसका जो वॉल्यूम है सेम रहने वाला है। तो कभी-कभी क्या होता है कि ये एक्टिवेट हो जाता है गलती से, तो आप इसको याद रखिए कि फर्स्ट ऑप्शन जनरली हम लोग यूज़ करते हैं यूनिफॉर्म स्केल। तो यूनिफॉर्म स्केल से आप इक्वली इसको किसी भी ऑब्जेक्ट को स्केल कर सकते हैं। लास्ट वाले ऑप्शन से ये स्केल होगा मगर जस्ट दोनों साइड, तीनों साइड से ये स्केल होगा, बॉल की तरह, किसी बॉल की चर, स्पंज बॉल की तरह ये स्केल होगा, ठीक है। तो हम फर्स्ट वाला ज़्यादातर यूज़ करते हैं, तो फर्स्ट वाला ही आपको एक्टिवेट यहाँ पर रखना है। अब हमने तीन टाइप यहाँ पर तो देख लिए स्केल के, मूव, रोटेट एंड स्केल। अब इसके कुछ मैं यूजेस आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि अगर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पर एक मैं सिलेंडर ले लेता हूँ, ओके। ये हमारा एक सिलेंडर आ गया। डब्ल्यू प्रेस करके इसमें मूव का एक सिंबल यहाँ पर आ जाएगा। इसमें हम ऑब्जेक्ट को किसी भी डायरेक्शन में मूव तो कर सकते हैं, एक्स वाई जेड एक्सिस, है ना। मगर अगर हमारे पास दूसरा कोई ऑब्जेक्ट है, समझो मैं यहाँ पर एक टी पॉट ले लेता हूँ, छोटा सा टी पॉट ले लेता हूँ, यहाँ पर देखिए यहाँ पर रख दिया। तो अगर हमें इस टी पॉट को इस सिलेंडर के ऊपर रखना है तो हम कैसे रखेंगे, ठीक है। तो इस सिलेंडर के ऊपर हमारे टी पॉट को हम कैसे ले जाएंगे, तो इसके लिए एक तो आप वाई एक्सिस में जा सकते हो, फिर जेड एक्सिस में ऊपर लोगे, फिर वाई एक्सिस में इस तरह से आप जा सकते हो। इसको रखोगे मगर एक्यूरेटली यहाँ पर आप इसे नहीं रख पाएंगे, क्योंकि ये जो व्यू है ये पर्सपेक्टिव व्यू है और पर्सपेक्टिव व्यू में आप इसे परफेक्ट नहीं रख सकते। तो इसके लिए या तो आपको फ्रंट व्यू से देखना पड़ेगा, इसके लिए एफ प्रेस कीजिए, एफ प्रेस करके देख सकते हो हमारे दोनों ट्रांसपेरेंट नज़र आ रहे हैं वायर फ्रेम में। तो इसको पहले तो आप बिल्कुल इस तरह से बॉटम पे मैनेज कर लीजिए, देखिए इसको टच कर लीजिए। उसके बाद टॉप व्यू से भी आपको इसको देना पड़ेगा। टॉप व्यू से देखिए और टॉप व्यू में देखिए ये सेंटर में नहीं है तो इसे आपको सेंटर में रखना पड़ेगा। तो किसी भी दो व्यूज से आप अगर अपने ऑब्जेक्ट को परफेक्टली ओरिएंटेशन में रख लोगे तो समझिए ये आपका पर्सपेक्टिव व्यू में भी देखिए ये परफेक्टली सेंटर में आ चुका है, कंफर्म करके हम बता सकते हैं, ठीक है। तो समझो मैं यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को बना लेता हूँ। अब यहाँ पर समझो कोई और मैं यहाँ पर टी पॉट ले लेता हूँ। अब यहाँ पर एक टी पॉट है, अब मुझे इस टी पॉट को यहाँ पर ऊपर रखना है, तो हम यहाँ पर वैसे तो एक्सिस से ले जा सकते हैं, इस तरह से मूव करके दोनों एक्सिस में यहाँ पर और ऊपर भी ले जा सकते हैं, मगर एक्यूरेटली हम बता नहीं सकते कि एक्यूरेटली इसके ऊपर है या नहीं है। तो हमें इसे फ्रंट व्यू देखना पड़ेगा, एफ प्रेस करके पहले। यहाँ पर है देखिए ये जो टी पॉट है इसके अंदर घुस गया है, तो इसको हम क्लिक करके ऊपर थोड़ा मूव कर देंगे, तो यहाँ बरोबर सरफेस में यहाँ रख देंगे। टॉप व्यू से देखेंगे आप, टॉप व्यू में इसको सेंटर करने की कोशिश करेंगे, ये देखिए तो ये दोनों एक्सिस सेलेक्ट करेंगे एक्स वाई, तो दोनों एक्सिस में हम इसे मूव कर पाएंगे। अब सेंटर में हमने इसे रख दिया है। अब पर्सपेक्टिव व्यू देखेंगे तो ये परफेक्टली सेंटर में हमारा आ चुका है। मगर अगर हम फ्रंट व्यू में अगेन मैं जाता हूँ और अगर इसको जूम करता हूँ तो आपको इस दोनों के बीच में देखिए स्टिल गैप दिखेगा। मीन्स ये बिल्कुल एक्यूरेटली हमने प्लेस नहीं किया है, इसमें गैप अभी भी मौजूद है देखिए दोनों के बीच में। तो हम एक्यूरेटली इसको एक्चुअली कभी भी प्लेस नहीं कर सकते, हम अगर मूव करके करेंगे तो थोड़ा ना थोड़ा गैप रह ही जाएगा, वैसे वो नज़र नहीं आएगा, तो रख सकते हैं, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। मगर मैं आपको एक और तरीका बताता हूँ जिससे आप इसके ऊपर एक्यूरेटली इसको टच कर सकते हो, एक्यूरेटली रख सकते हो। ये मेथड तो आपको समझ में आ गया, जैसे कि फ्रंट व्यू में जाना है, उसको पोजीशन करना है, आपको कहीं पर भी रखना है, इसको फ्रंट व्यू से पहले पोजीशन कर लीजिए, यहाँ पर इसके ऊपर रखना है तो इसके ऊपर, फिर टॉप व्यू से अगेन इसको पोजीशन कीजिए सही पोजीशन पे, तो देखिए इसके ऊपर अब हमने रख दिया। तो दो डायरेक्शन से आप इसको पोजीशन कर लीजिए, आपके ऑब्जेक्ट सही पोजीशन में आ जाएगा। अब नेक्स्ट मेथड मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक ऑप्शन देखिए, स्केल के बाजू में एक ऑप्शन है सिलेक्ट एंड प्लेस का ऑप्शन, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर टी पॉट ड्रॉ करता हूँ और यहाँ पर मैं टी, टी पॉट ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर जाता हूँ, सिलेक्ट एंड प्लेस, इस पर क्लिक करते हैं, ये एक्टिवेट हो जाएगा। अब इसको इसको ड्रैग कर सकते हैं, देखिए ऑब्जेक्ट को हम ड्रैग कर सकते हैं इस तरह से, ड्रैग करके कहीं पर भी ले जाके देखिए इस फेस पे रख सकते हैं, इसके ऊपर के फेस पे रख सकते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी देखिए सिलेंडर में भी कहीं जहाँ पर हम ले जाएंगे वहाँ पर ये एक्यूरेटली प्लेस हो जाएगा। अब मैंने इसके ऊपर रख दिया है, फ्रंट व्यू से देखते हैं हम, ये देखिए इससे क्या होगा कि एक्यूरेटली देखिए बिल्कुल भी गैप नहीं बचेगा, एक्यूरेटली प्लेस, प्लेस होगा, बिल्कुल भी इसमें एरर नहीं रहने वाला। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब कोई भी ऑब्जेक्ट को कहीं पर मूव करना हो, कहीं पर एक्यूरेटली प्लेस करना हो, या फिर INTERIOR में बहुत सारे ऑब्जेक्ट होते हैं INTERIOR के, उनको एक्यूरेटली किसी सरफेस पे, किसी वॉल पे, किसी बालकनी में कोई ऑब्जेक्ट प्लेस करना है तो वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो इस कमांड को आप याद रखिए कि यहाँ पर आप इसको ऑन रख सकते हो और अपने ऑब्जेक्ट को सरफेस के अकॉर्डिंग उसको मैच कर सकते हो, ठीक है। जिस भी फेस में जाओगे उस तरह से ये देखिए उस फेस के अकॉर्डिंग अलाइन भी हो जाएगा। तो इस तरह से मूव कर सकते हैं। याद रखिए कि इस पर राइट क्लिक करके आप यहाँ पर यूज बेस एज पिवोट कर सकते हो, use base as pivot, okay. यहाँ पर ये करेंगे तो इसका बेस जो है वही हमारे ऑब्जेक्ट के ऊपर आएगा। इसका बेस, इसके डिफरेंस अगर मैं आपको बताऊं तो स्पेयर में बना लेता हूं। देखिए अगर मैं इसका स्पेयर बनाता हूं तो इसका एक्सिस अगर आप देखोगे तो स्पेयर के सेंटर में है, स्पेयर के सेंटर में है। अब देखिए यहाँ पर राइट क्लिक करके मैं यूज बेस एज पिवोट करता हूं तो देखिए क्या होगा। इसको ड्रैग करता हूं, देखिए स्पेयर तो इसके ऊपर आ रहा है मगर हाफ अंदर और हाफ बाहर। क्यों? ये जो पाइवोट है वो हमारे ऑब्जेक्ट को अलाइन कर रहा है, ठीक है। ये हमारा ऑब्जेक्ट इसके पाइवोट को अलाइन कर रहा है। अब मैं राइट क्लिक करके यूज बेस एज पिवोट ये मैं यहाँ पर ऑन कर लेता हूं। अभी ऑफ था, अभी ऑन कर लेता हूं। अब देखिए ये ऑब्जेक्ट अगर प्लेस करते हैं हम, सॉरी, ये ऑब्जेक्ट अगर हम यहाँ पर प्लेस करेंगे तो देखिए ये हमारे इसके ऊपर ही आएगा। तो इसका बेस एज ए पाइवोट यहाँ पर कंसीडर हो गया। तो याद रखिए यहाँ पर ये ऑन होना चाहिए, इसको ऑफ करेंगे तो ये जो है एक्सिस अलाइन कर देगा हमारे ऑब्जेक्ट से। तो ये भी एक सेटिंग है, छोटा सा मैंने बता दिया, यूज बेस एज पिवोट यहाँ पर कर लेना है आपको, ठीक है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने में आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर आसानी होगी। तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर देख ली हैं। अब नेक्स्ट मैं आपको मूव, रोटेट एंड स्केल से और क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं वो मैं बताना चाहूँगा। जैसे कि मैं डब्ल्यू प्रेस करके मूव ले लेता हूँ और अगर देखिए यहाँ पर मूव लेने के बाद मैं यहाँ पर अगर शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करता हूँ, शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके यहाँ पर वाई एक्सिस पे अगर ऑब्जेक्ट को मूव करता हूँ तो देखिए यहाँ पर इसका कॉपी तैयार हो रहा है, ठीक है। तो शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके अगर आप यहाँ पर किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करते हो तो उसका कॉपी तैयार होगा, उसको एक क्लोन कहते हैं, क्लोन।
तो कॉपी के यहाँ पर तीन ऑप्शंस हैं, copy, instance and reference. Okay, ये तीन ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। तो कॉपीज यहाँ पर नंबर ऑफ कॉपीज भी आप डिसाइड कर सकते हो। फिलहाल वन है तो आप टू ले सकते हो, थ्री ले सकते हो, फोर ले सकते हो, जितने चाहिए उतने कॉपीज ले सकते हो। तो जैसे कि रेलिंग्स वगैरह में आपको बलूस्टर वगैरह चाहिए तो वो आप क्रिएट कर सकते हो। कोई डिज़ाइन आपको कॉपी करनी है मल्टीपल टाइम्स वो कर सकते हो, बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है, तो इसको याद रखिए। तो ये पांच हो गए, देखिए इसके कॉपीज रेडी हो गए यहाँ पर। अब मैं क्या करता हूँ, देखिए अब दूसरा ऑप्शन इसमें यूज़ करेंगे, select shift press and hold Y axis में हम यहाँ पर इसको कॉपी करेंगे या क्लोन करेंगे। तो यहाँ पहले तो हमने कॉपी लिया था, अब हम इंस्टांस लेते हैं। देखिए क्या होता है, कॉपी लेके अगर हम यहाँ पर करते हैं कॉपीज, अब हम अगर फर्स्ट ऑब्जेक्ट पर यहाँ पर सिलेक्ट करके इसको मॉडिफाई करते हैं, रेडियस को मॉडिफाई करेंगे, हाइट को मॉडिफाई करेंगे और यहाँ पर सारी चीज़ें आप मॉडिफाई करते हो तो सिर्फ एक ऑब्जेक्ट ही यहाँ पर चेंज हो रहा है, एक ऑब्जेक्ट ही चेंज हो रहा है, ठीक है, बाकी में इसका कोई भी इफेक्ट नहीं हो रहा है। मगर अगर हम ऐसा करते हैं कि यहाँ पर इसको शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके इस ट्रैक करते हैं और इंस्टांस लेते हैं और यहाँ पर हम इसकी क्वांटिटी फाइव रख देते हैं। अब अगर हम किसी सिलेंडर को सिलेक्ट करके यहाँ पर रेडियस को चेंज करते हैं तो देखिए सारे यहाँ पर सिलेंडर के रेडियस और पैरामीटर चेंज हो रहे हैं। तो अगर आपने कोई एक ऑब्जेक्ट बना के उसका इंस्टांस में क्लोन किया हुआ है तो आपका यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट के पैरामीटर चेंज करने पर दूसरे ऑब्जेक्ट के भी पैरामीटर चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो जनरली कभी-कभी ऐसी रिक्वायरमेंट हमें होती है कि एक को चेंज करने पर सभी चेंज होने चाहिए, हमको बार-बार कॉपी करने की ज़रूरत ना पड़े या फिर बार-बार उसे हमें मॉडिफाई करने की, सबको मॉडिफाई करने की ज़रूरत ना पड़े। इसलिए एक में अगर हम चेंज कर रहे हैं तो सेम इफेक्ट सब में दिखना चाहिए। तो ये इंस्टांस का फ़ायदा होता है। और इसमें एक और ऑप्शन है जो है, है रेफरेंस। रेफरेंस थोड़ा सा एडवांस है, उसके लिए हमें पहले मॉडिफायर जानना होगा, उसके बाद ही हम रेफरेंस को यूज़ कर पाएंगे। वैसे ज़्यादा हम इसका यूज़ नहीं करते, इंस्टांस एंड कॉपी का सबसे ज़्यादा हम यूज़ करते हैं। तो इस तरह से एरेज क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर क्लोन का यूज़ कर सकते हैं। ओके, देख सकते हैं। तो ये एरे हम बोल सकते हैं इसको। अब इसी तरह से रोटेट का भी यूज़ कर सकते हो आप, जैसे कि मैं यहाँ पर ई प्रेस करके रोटेट ले लेता हूँ, शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके रोटेट करता हूँ इसको। देखिए रोटेट यहाँ से इस तरह से, देखिए ये रोटेट हो रहा है। कॉपी करके अब कितने चाहिए हमको, इसे तीन चार पाँच जितने भी चाहिए मैं ले सकता हूँ। यहाँ पर देखिए इस तरह से रोटेट करके भी आप इसके क्लोन्स रेडी कर सकते हो, इस तरह से आप कर सकते हो। इंस्टांस लोगे तो एक में चेंज करने पर सभी चेंज होंगे। तो यहाँ पर अगर आप इसमें एक में चेंज करोगे हाइट विड्थ एक में चेंज करने से सभी यहाँ पर चेंज हो जाएँगे। ओके, तो ये रोटेट का भी सेम इसी तरह से आपका वर्क करेगा। किसी भी डायरेक्शन में आप इसको rotate shift press and hold करके कर सकते हो। देखिए इस तरह से अलग-अलग डायरेक्शन में इनको रोटेट कर सकते हो। याद रखिए कि किसी भी ऑब्जेक्ट को आप रोटेट अगर करते हो, जैसा कि यहाँ पर रोटेट करते हो या मूव करते हो, स्केल करते हो, तो उसका जहाँ पर पाइवोट होगा, पाइवोट का मतलब है, देखिए अगर हम इसको मूव के आइकॉन को देखें तो आइकॉन यहाँ पर आ रहा है, ये मूव का जो सिंबल है वो बेस में आ रहा है, मतलब इसका पाइवोट जो है बेस है यहाँ पर। अगर हम इसको स्केल करेंगे तो ये बॉटम जो है इसका यहीं पर फिक्स रहेगा, बाकी इसकी जेड एक्सिस में हाइट ओनली बढ़ेगी। ओके, तो कभी-कभी ज़रूरत होती है कि बेस इसका यहीं पर टच रहे और हाइट बढ़े यहाँ पर। इसी तरह से अगर हम इसको रोटेट करते हैं तो रोटेट का ये जो पॉइंट रहेगा पाइवोट पॉइंट, वो फिक्स रहेगा। ये पाइवोट पॉइंट जो है फिक्स रहता है रोटेट होते वक्त। देखिए जहां पर हमारा पाइवोट है वो हमारा यहाँ पर फिक्स रहेगा। तो ये जो पाइवोट होता है इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। ओके, किस तरह से चेंज करेंगे देखिए, इस पाइवोट को यहाँ पर आपको जाना है हायरार्की टैब में। देखिए हायरार्की, सेकंड था मॉडिफाई पैनल और थर्ड यहाँ पर हायरार्की टैब है। और हायरार्की टैब में यहाँ पर अफेक्ट पिवोट ओनली को ऑन करना है। और यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शंस मिलते हैं ऑलरेडी। वैसे तो आप मूव का यहाँ पर सिंबल लेकर, मूव लेकर इस पाइवोट को देखिए इस तरह से ऊपर की तरफ मूव कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, बट आपको ऑब्जेक्ट के सेंटर में चाहिए तो एक्यूरेट सेंटर यहाँ से ले सकते हो। तो सेंटर टू ऑब्जेक्ट, ये परफेक्टली सेंटर में इसका जो है पाइवोट आ चुका है। अब पाइवोट आ गया तो यहाँ पर आप इसको ऑफ करना पड़ेगा, अफेक्ट पाइवोट ओनली, इसको ऑफ कर दीजिए। अब इसको देखिए रोटेट कीजिए, अब shift press and hold and rotate. तो देखिए इसका फिक्स पॉइंट कौन सा रह रहा है अब। अब जो इसका फिक्स पॉइंट है वो बीच का पॉइंट है जहां पर हमारा पाइवोट है। पिछले बार क्या हो रहा था, नीचे का पॉइंट जो है फिक्स रह रहा था। तो इस तरह से पाइवोट जहां पर रहेगा वो पॉइंट आपका फिक्स रहेगा। इसी तरह स्केल अब अगर हम करेंगे जेड एक्सिस में, तो देखिए जेड एक्सिस में जब स्केल करेंगे तो ये दोनों डायरेक्शन में इसकी हाइट बढ़ेगी। नीचे भी देखिए प्लेन के नीचे चला गया, ये प्लेन के नीचे सिलेंडर चला गया हाइट में, तो ये नीचे भी जाएगा ऊपर भी जाएगा, दोनों डायरेक्शन में जाएगा। तो कभी-कभी ऐसी ज़रूरत हमें होती है, जैसे कि अगर हम ट्रीज़ वगैरह लिए हुए अपने प्लान में, ट्रीज़ वगैरह लिए जिसका बेस जो है वो ग्राउंड पे फिक्स है, बेस जो है ग्राउंड पे फिक्स रहने की वजह से ट्रीज़ वगैरह हैं उसको सेंटर से हम नहीं कर सकते इसको स्केल। तो हमें क्या करना होगा, इसको scale pivot only, sorry affect pivot only, और यहाँ पर, अ, सेंटर टू ऑब्जेक्ट कर सकते हो, और रीसेट पिवोट करेंगे तो वापस अपने बॉटम में आ जाएगा। सेंटर टू पिवोट कर सकते हो, रीसेट पिवोट कर सकते हो, बॉटम में आ जाएगा, या फिर आप मूव लेकर इसको मूव भी कर सकते हो। डायरेक्टली फ्रंट में आइए और इसको बॉटम में रख दीजिए मूव करके। अब बॉटम में जब इसका पिवोट आप रख देते हो बिल्कुल, तो अब ये जो है स्केल करने पर बॉटम इसका फिक्स रहेगा, बॉटम बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगा, सिर्फ इसका टॉप बढ़ेगा, हाइट बढ़ेगी, ऊपर की तरफ सिर्फ बढ़ेगा। ओके, तो ये पिवोट का बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल चीज़ें हैं। ये भी काफ़ी बार यूज़ होता है हमें स्केल वगैरह करने में, रोटेट करने में बहुत ही ज़्यादा ये यूज़फुल होता है। तो ये भी याद रखिए, हायरार्की टैब में affect pivot only, centre to object, या फिर उसको मूव भी कर सकते हैं। तो अब हम इसको इससे बाहर आ जाते हैं। तो मूव, रोटेट एंड स्केल में ज़्यादातर जो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस थे सारे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। अब इसी में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जैसा कि मिरर होता है, autocad अगर आपने यूज़ किया होगा तो मिरर किया होगा, एरे किया होगा, तो इसके भी स्पेसिफिक ऑप्शन भी दिए गए हैं। हम मूव करके भी एरे ले सकते हैं, मगर स्पेशली इन सब के लिए भी ऑप्शंस दिया गया है। मैं यहाँ पर एक कोन ले लेता हूँ, इस तरह से एक कोन ले लिया मैंने। इसका कलर मुझे ठीक नहीं लग रहा तो मैं इसको कलर को थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ। ओके, तो ये मैंने ले लिया है। अब इसको हमें मिरर करना है सेम, इसमें मिरर नीचे की तरफ मिरर करना है सेम। तो हम देखिए यहाँ पर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आपको मिरर मिल जाएगा ऑप्शन, सिंपल। यहाँ पर मिरर ले लेंगे। अब मिरर में देखिए यहाँ पर एक्सिस होते हैं, एक्सिस को सिलेक्ट कर लीजिए, X axis, Y axis and Z axis. देखिए ये एक्स में कोई फ़र्क नहीं दिख रहा, वाई में भी नहीं दिख रहा, जेड में दिख रहा है नीचे की तरफ, मगर ऊपर का ऑब्जेक्ट नीचे मिरर हो जा रहा है और ऊपर का डिलीट हो रहा है। तो डिलीट अगर नहीं करना है तो नीचे ऑप्शंस हैं। तो नो क्लोन मतलब यहाँ पर डिलीट हो जाएगा ऊपर का ऑब्जेक्ट, कॉपी करेंगे तो ऊपर का ऑब्जेक्ट सेम नीचे कॉपी हो जाएगा और मिरर हो जाएगा। इंस्टांस करेंगे तो सेम जैसा हम मूव में करते थे, इंस्टांस की वजह से क्या होगा, ऊपर का अगर हम कोई पैरामीटर चेंज करेंगे तो नीचे भी चेंज होगा। कॉपी रखेंगे तो ऐसा नहीं होगा, ऊपर का पैरामीटर चेंज करने से नीचे का चेंज नहीं होगा। तो इंस्टांस रखने से ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो एक्सिस के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर चूज कर सकते हो किस एक्सिस में आपको यहाँ पर मिरर करना है। साथ ही साथ ऑफसेट भी है यहाँ पर, अगर दोनों के बीच थोड़ा गैप चाहिए आपको तो आप यहाँ पे देखिए ये आप गैप कम भी कर सकते हो, ऊपर भी ले सकते हो इस तरह से मिरर, ये देखिए। और अगर नीचे करना है गैप तो इसको नीचे की तरफ भी देखिए ये कुछ गैप में भी ले सकते हो, ठीक है। ये गैप के लिए भी एडजस्ट करने के लिए मैं इसे राइट क्लिक करके ज़ीरो कर देता हूँ, ओके करता हूँ। तो देखिए ये हमारा मिरर हो गया। और हमने इंस्टांस किया है तो ऊपर के ऑब्जेक्ट के अगर हम पैरामीटर मॉडिफाई में जाएंगे, मॉडिफाई में जाके यहाँ पर रेडियस अगर चेंज करेंगे तो नीचे का भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि हमने इंस्टांस किया है। ओके, इंस्टांस नहीं करते तो हमारा ऊपर का चेंज करने से नीचे का इफेक्ट नहीं होता। अब हम इसको देखिए, इन दोनों को अगेन मिरर करता हूँ मैं, सिलेक्ट मिरर। अब मैं वाई एक्सिस में इसको मिरर करता हूँ एंड ऑफसेट देता हूँ यहाँ पर। देखिए ऑफसेट वाई एक्सिस में ये मिरर हो रहा है उस तरफ, ओके करता हूँ, ये मिरर हो गया। तो इस तरह से किसी भी ऑब्जेक्ट को आप मिरर कर सकते हो। आपको उल्टा चाहिए, ओके, यहाँ पर मैं टेक्स्ट प्लस ही बता देता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए टेक्स्ट वगैरह आपको 3D में लिखना है तो टेक्स्ट का भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। तो टेक्स्ट ले लीजिए और टेक्स्ट यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप टेक्स्ट भी लिख सकते हो, देखिए जो भी आपको चाहिए। तो यहाँ पर मैं मेरा नाम लिख देता हूँ। तो यहाँ पर अगर नीचे जाएंगे तो इसके देखिए साइज़ वगैरह है, साइज़ वगैरह आपको क्या चाहिए, ये सारे सेटिंग है, ट्रैकिंग वगैरह जो भी, एक्सट्रूड का डायमेंशन भी यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। तो ये टेक्स्ट है, 3D text यहाँ पर। अब इसको मिरर करना है, इसमें मिरर हमें समझ आएगा, मिरर कर देंगे वर्ड को। अब देखिए वाई एक्सिस में मिरर हो रहा है, इसमें ऑफसेट भी दे सकते हैं हम जिस तरह से, ओके। एंड एक्स एक्सिस में करेंगे तो इस तरह का, इस तरह का मिरर होगा। एंड जेड एक्सिस में करेंगे तो यहाँ पर ऊपर नीचे होगा। जिस भी तरह से आप करना चाहते हो उस तरह से आप ये कर सकते हो, ओके। मिरर, तो ये मिरर के ऑप्शंस हैं, इन्हें भी आप याद रखिए, बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं। नेक्स्ट, अब यहाँ पर एरे ऑप्शन हमें देखना है। एरे में भी हम कुछ मल्टीपल कॉपीज ही क्रिएट कर सकते हैं, तो इन्हीं कॉपीज़ को हम मल्टीपल करेंगे, मगर एरे में कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस भी होते हैं। तो जैसे कि मैं एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ इसको, अब बाकी के डिलीट कर देंगे हम, सिंगल ऑब्जेक्ट। अब इसे हमें एरे करना है, तो एरे कहाँ पर है देखिए, यहाँ पर आपको टूल्स में जाना है। टूल्स में देखिए मिरर भी है, एरे भी है। मैंने कहा था आपको कि ये जो हमारा टूल बार है इसमें सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, 3ds max के सारे ऑप्शन। तो जैसा कि हम क्रिएट में बहुत सारे चीज़ें यूज़ करें, स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स, तो वो सारे देखिए यहाँ पर क्रिएट में आपको मिल जाएंगे। स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स, बॉक्स वगैरह, ये सारे ऑप्शन, एक्सटेंडेड प्रिमिटिव्स, ये सारे ऑप्शन, एसी एक्सटेंडेड, एक बहुत सारे वॉल वगैरह, वॉल वगैरह भी बहुत सारे हैं, डोर्स वगैरह हैं, विंडो वगैरह हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर एक साथ दी गई हैं। तो ये सारे ऑप्शन बहुत सारे यहाँ पर हैं। मॉडिफायर्स हैं, आगे चल के हम मॉडिफायर्स को देखेंगे। और यहाँ पर टूल्स में जाएंगे तो एरे ऑप्शन भी यहाँ पर मौजूद है। तो एरे ऑप्शन हम यहाँ पर एक्टिवेट कर लेंगे। कुछ बड़ा सा ऑप्शन आपको यहाँ पर नज़र आएगा, मगर इतना इसमें कुछ मुश्किल नहीं है। बस एक्स में एक्स वाई जेड एक्सिस दिया हुआ है, किस डायरेक्शन में आपको एरे करना है, वो चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। और दूसरा है कि किस कितने डायरेक्शन में आपको एरे करना है, यहाँ पर दिया गया है। कॉपी करना है, इंस्टांस करना है, रेफरेंस करना है, वो यहाँ पर आपको दिया गया है। काउंट आपको यहाँ पर देखिए टोटल नंबर ऑफ आइटम्स आपको यहाँ पर काउंट में डालना होगा, ठीक है। तो हमें 10 चाहिए तो यहाँ पर 10 डाल दीजिए। सिंगल डायरेक्शन में चाहिए, किस डायरेक्शन में चाहिए आप यहाँ पर डाल सकते हो। डिस्टेंस डालना पड़ेगा एक्स एक्सिस में, कितने कितने डिस्टेंस में चाहिए। समझो मैं यहाँ पर वन फीट पे कर देता हूँ, वन फीट, वन फीट और ten objects one direction okay करता है। तो देखिए वन वन फीट पे सारे ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर टेन ऑब्जेक्ट्स एरे हो गए। तो यहाँ पर कंट्रोल जेड करता हूँ, डिस्टेंस कम हो गया हमारा, टूल्स यहाँ पर एरे। अब डिस्टेंस हम थोड़ा बढ़ा देते हैं, यहाँ पर थ्री फीट कर देते हैं, थ्री फीट ओके करते हैं। अब देखिए ये गैप में आएगा, थ्री फीट के गैप में आ गया है। सिंगल डायरेक्शन में किया, इससे ज़्यादा डायरेक्शन में कर सकते हैं हम इसे, फिर से करते हैं हम एरे, डबल डायरेक्शन में करते हैं तो टू डायरेक्शनल यहाँ पर करते हैं। तो यहाँ पर अगेन काउंट में ले लेता हूँ सेवन या फिर सिक्स फाइव ले लेते हैं। और किस डायरेक्शन में करना है हमें, वाई एक्सिस में करना है समझो, तो वाई एक्सिस का डिस्टेंस दे देंगे अगेन टू दे देंगे यहाँ पर टू फीट ओके करते हैं। तो देखिए दो डायरेक्शन में आया, एक्स डायरेक्शन में यहाँ पर थ्री फीट के गैप पे और वाई डायरेक्शन में यहाँ पर टू फीट के गैप पे यहाँ पर आ चुका है। तो दो डायरेक्शन में एक साथ हमने यहाँ पर एरे कर लिया है। तो ये चीज़ें आप मूव करके भी कर सकते हो, जैसा कि इन सबको सिलेक्ट कर सकते हो और मूव एरे इस तरह से ले सकते हो, मगर इसमें डिस्टेंस आपका फिक्स नहीं रहेगा कि कितने डिस्टेंस में आपने इसको एरे किया है, इसमें डिस्टेंस आपको पता नहीं चलेगा। मगर हाँ, इसमें आप इस तरह से एरे कर पाएंगे मूव करके भी, मगर डिस्टेंस पता नहीं चलता है। और टूल्स में यहाँ पर एरे में हमें डिस्टेंस भी पता चलता है कि कितने डिस्टेंस में हम इसे एरे कर रहे हैं। देखिए two feet, three feet, four feet जो भी डिस्टेंस होगा तो यहाँ पर आप डाल सकते हो, ठीक है। तो इंस्टांस करना है, कॉपी करना है तो बस ये वाली एक्स वाई जेड में करना है, टू डायरेक्शनल करना है तो उसमें कौन से डायरेक्शन में करना है, थ्री डायमेंशनल करना है, तीन डायरेक्शन में, तो, तो, तो कौन कौन से डायरेक्शन में कितना आपको डिस्टेंस चाहिए वो यहाँ पर डाल सकते हो। बस इतना ही मुश्किल, कोई मुश्किल नहीं है। तो ये हमारा हो गया एरे ऑप्शन सिंपल। अब मैं यहाँ पर आपको कुछ टू डी ऑप्शन दिखाना चाहूँगा, क्योंकि 3ds max पूरी तरह से 3D में काम नहीं होता है, इसमें टू डी में काम करके भी आप ऑब्जेक्ट को 3D में कन्वर्ट कर सकते हो, जैसा कि आप autocad में करते हो। autocad में हम क्या करते हैं, पहले टू डी ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं, उसके बाद उसे हम 3D में कन्वर्ट करते हैं। तो 3ds max में 3D से भी आप 3D बना सकते हो अपने ऑब्जेक्ट को, और टू डी से भी आप उसे कन्वर्ट करके 3D में बना सकते हो, ठीक है। तो थ्री डी, टू डी के ऑप्शंस कहाँ पर हैं, तो देखिए क्रिएट में यहाँ पर आए हम लोग, उसके बाद यहाँ पर ज्योमेट्री है और उसके बाद देखिए शेप्स हैं यहाँ पर। तो शेप्स में अगर चले जाएंगे तो यहाँ पर देखिए स्प्लाइंस ऑप्शन है, नम्स कर्व्स वगैरह हैं। तो ज़्यादा ये सब हमको कंपाउंड शेप्स वगैरह ये सब ज़्यादा यूज़ नहीं होते, स्प्लाइंस ही ज़्यादातर यूज़ होते हैं। तो स्प्लाइंस हमें यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर देखिए लाइन है, रेक्टेंगल है, सर्कल है, तो ये टू डी के है। तो लाइन ले लीजिए, क्लिक करके इस तरह से एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, जस्ट इस तरह से फ्री हैंड आप बना सकते हो।
एक्चुअली इसमें उतना डिस्टेंस से हम लोग नहीं बनाते जैसा autocad लाइन का डिस्टेंस डाल के हम बना सकते हैं उसको, इतने एक्यूरेटली हम, अ, 3D में वर्क नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये लाइन इस तरह से बना सकते हैं। राइट क्लिक एग्जिट करने के लिए अब सर्कल बनाना है, सर्कल ले लीजिए, सेंटर दीजिए, ड्रैग कीजिए, रेडियस आ जाएगा। रेक्टेंगल ले लीजिए, first corner click and drag, ये आ जाएगा। इसी तरह से आर्क बनाना है, फर्स्ट क्लिक एंड ड्रैग, उसके बाद ये रेडियस उसकी, इस तरह से। टेक्स्ट लेना है 2D में, टेक्स्ट भी आप ले सकते हो और टेक्स्ट का यहाँ पर आप उसके लेटर्स लिख सकते हो, जो भी आपको यहाँ पर लिखना है, तो ठीक है। तो इसकी सारे सेटिंग है, बाद में इसको 3D में भी कन्वर्ट कर सकते हो। वैसे तो हमारे पास 3D ऑप्शन भी है और यहाँ पर 2D ऑप्शन भी है। इसको डिलीट कर देता हूँ मैं। आर्क है, हेलिक्स है, हेलिक्स में आपको रेडियस देनी पड़ेगी, ऊपर की तरफ टर्न चीज़ें हैं। ज़्यादातर हम लोग line, arc, circle and rectangle का ही ज़्यादातर हम लोग यूज़ करते हैं। स्पाइरल वगैरह का इतना यूज़ नहीं होता है, टेक्स्ट का यूज़ कभी-कभी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो देखिए अगर हम इन ऑब्जेक्ट्स को देखें तो सभी अलग-अलग कलर में यहाँ पर ड्रॉ हो रहे हैं, ठीक है। अलग-अलग कलर का मतलब है ये ऑब्जेक्ट्स अलग-अलग है एक दूसरे से। अगर हम एक को सिलेक्ट करते हैं तो ये इस तरह से मूव कर सकते हैं, दूसरे को सिलेक्ट करेंगे दूसरे को मूव कर सकते हैं, ये अलग-अलग ड्रॉ हो रहे हैं, ठीक है। मगर कभी-कभी एक ही ऑब्जेक्ट हमें ड्रॉ करना होता है, लाइक एक लाइन ले लिया, ये लाइन यहाँ पर एंड हो गई, राइट क्लिक, अगेन इसी में हमको एक और लाइन बनानी है। देखिए एक में नहीं बना बनाइए, अलग-अलग बनाइए, एक अलग है और ये ऑब्जेक्ट अलग है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, देखिए आपको दिखाता हूँ। ये देखिए लाइन लेने के बाद देखिए ऑटो ग्रिड का ऑप्शन आपको पता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर बनाना है तो ये, ये ऑफ कर देता हूँ फिलहाल। स्टार्ट न्यू शेप, ये वाला अगर ऑफ कर देते हो स्टार्ट न्यू शेप, तो क्या होगा कि एक शेप अगर हम बनाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, फिर से दूसरा शेप बनाएंगे तो दोनों एक ही कलर में आएंगे। देखिए रेड कलर में दोनों आया है और एक को सिलेक्ट करने पर दोनों सिलेक्ट होंगे, एक को मूव करने पर दोनों मूव होंगे। तो एक ही ऑब्जेक्ट में अगर मल्टीपल शेप्स बनाने हैं तो आप इसको ऑफ कर दीजिए, इसको अनचेक कर दीजिए। और ऑब्जेक्ट्स अलग-अलग बनाने हैं टू डी ऑब्जेक्ट्स तो आप इसको चेक मार्क रखिए, ठीक है। तो ये थोड़ा सा, अ, यूज़फुल हो जाता है, आगे एडवांस में आपको समझ आएगा कि अटैच वगैरह करना नहीं पड़ता हमें इसकी वजह से, अगर हम एक ही शेप में ड्रॉ करते हैं। वैसे ये थोड़ा सा एडवांस है, आप चाहो तो यूज़ करके देख सकते हो। प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, आप इन सबको अच्छे से प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। अब यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको लाइन से क्या-क्या हम लोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इनको डिलीट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं लेता हूँ यहाँ पर लाइन। अब लाइन लेने के बाद मैं क्लिक करता हूँ, जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो ये लाइन एंगल में आ रही है।
अगर मुझे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है तब क्या करेंगे, तो आपको यहाँ पर शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करना होगा। शिफ्ट जैसे ही प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो ये ऑर्थो ऑन हो जाता है और देखिए ये स्ट्रेट लाइन आपकी ड्रॉ होगी। क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे, स्ट्रेट लाइंस आपकी ड्रॉ होंगी। जनरली टू डी शेप हम टॉप व्यू से ड्रॉ करते हैं, तो मैं यहाँ पर टू टॉप व्यू में आ जाता हूँ। तो टॉप व्यू में देखिए बिल्कुल autocad की तरह ये क्लिक करके स्ट्रेट में ऑर्थो के साथ ड्रॉ हो रहा है। तो बहुत बार वॉल्स हम इस तरह से बनाते हैं इस ऑप्शन का यूज़ करके, स्प्लाइन मेथड। और लास्ट में जब हम क्लोज करेंगे तो क्लोज स्प्लाइन यस कर दीजिए, तो यहाँ पर क्लोज हो जाएगा। यहाँ पर देखिए किसी भी शेप को अगर आप बनाते हो और उसे जाकर क्लोज करते हो, यहाँ पर लास्ट में क्लिक करते हो तो ये क्लोज स्प्लाइन आएगा, यस कर दीजिए तो इसका last point and first point combine हो जाएगा, इनके बीच गैप नहीं बचेगा। ठीक है, तो क्लोज स्प्लाइन यहाँ पर कर दीजिए। सो क्लोज ऑब्जेक्ट आप बना सकते हो। वैसे ही अगर आप यहाँ पर लाइन लेते हो, स्ट्रेट तो बना लिया, क्लिक कर दिया, स्पेस शिफ्ट को मैंने छोड़ दिया यहाँ पर। अब मैं अगर क्लिक करके यहाँ पर ड्रैग करता हूँ, देखो क्लिक करके अगर ड्रैग करता हूँ, क्लिक करके अगर ड्रैग करता हूँ तो देखिए यहाँ पर एक कर्व ड्रॉ हो रहा है, ये आ गया। फिर से ये हम इधर भी ले सकते हैं, अगेन क्लिक करके ड्रैग, अगेन राउंड आ जाएगा। यहाँ पर क्लिक करेंगे, अगर क्लिक करके ड्रैग नहीं करेंगे तो अगेन लाइन आने लगेगी। ओके, अगेन क्लिक करके हम ड्रैग करेंगे तो अगेन ये आर्क आने लगेगा। एक्चुअली आर्क नहीं बोलते इसको, इसको आप एसपी लाइन बोल सकते हो या फिर इस S special line. Right click करके एग्जिट करता हूँ। इसमें देखिए यहाँ पर आपको मेथड दिए गए होते हैं, जब भी आप लाइन ड्रॉ करते हो तो यहाँ पर देखिए initial type corner, initial type corner का मतलब है जब आप नॉर्मल क्लिक करोगे लाइन को, मतलब नॉर्मल क्लिक से अगर ड्रॉ करोगे इनिशियल टाइप तो आपका कॉर्नर ड्रॉ होगा। ओके, कॉर्नर आ रहे हैं देखिए हर जगह कॉर्नर्स आ रहे हैं इनिशियल टाइप। और यहाँ पर ड्रैग टाइप लिखा हुआ देखिए, ड्रैग टाइप बेजियर बोलते हैं इसे, बेजियर। तो अगर आप क्लिक करके ड्रैग करते हो तो ये बेजियर में ड्रॉ होगा। क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो इस तरह से आप कंट्रोल भी कर सकते हैं कर्व को, तो ये बेजियर आ गया। ड्रैग करेंगे तभी आएगा ये। राइट क्लिक करके आप इन सेटिंग्स को चेंज भी कर सकते हो। इनिशियल टाइप स्मूथ रखेंगे, अगर इसमें इनिशियल टाइप स्मूथ रखेंगे तो क्या होगा देखिए, क्लिक करेंगे, दूसरा क्लिक करेंगे, स्मूथ में आएगा, मतलब आर्क आएगा। देखिए क्लिक, नॉर्मल क्लिक कर रहा हूँ मैं, ड्रैग नहीं कर रहा हूँ फिर भी, क्योंकि हमने इनिशियल टाइप यहाँ से चेंज कर दिया है। इसी तरह इनिशियल की जगह मैं यहाँ पर कॉर्नर ही रहने देता हूँ। यहाँ पर अगर हम ड्रैग टाइप स्मूथ रख देंगे तो स्मूथ रख देंगे तो यहाँ पर हमारा यहाँ पर कॉर्नर आएगा, और ड्रैग करेंगे जब हम तो ये स्मूथ आएगा आर्क टाइप में। ये आ गया, click, again click, drag, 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 इस तरह से क्लिक एंड ड्रैग।
तो आप यहाँ से ये आर्क को जिस तरह से चाहिए वो ले सकते हो। अगर आप initial type and drag type दोनों को अगर आप यहाँ पर कॉर्नर रखते हो तो आप चाहे ड्रैग करो चाहे आप क्लिक करो, आपको दोनों में ही corner and straight lines draw होंगी। तो देखिए ये भी ऑप्शन हम यूज़ करते हैं। कभी-कभी क्या होता है, गलती से हमारा ड्रैग हो जाता है, स्ट्रेट लाइन बनाना होता है मगर माउस का क्लिक जो है हमसे गलती से ड्रैग हो जाता है, फिर ये लाइन स्टार्ट हो जाती है। तो इस, इस सिचुएशन में हम दोनों को अगर कॉर्नर ही ड्रॉ करना है तो इन दोनों में कॉर्नर ही सेटिंग आप कर लीजिए ताकि हमारे आर्क्स ड्रॉ ना हो। हमें ज़रूरत नहीं होगी तो आर्क यहाँ पर ड्रॉ नहीं होंगे। ओके, राइट क्लिक करके एग्जिट कर देंगे। तो ये सारे सेटिंग्स हैं। अगर हम राइट क्लिक करते हैं तो ये सेटिंग्स गायब हो जाएंगे, फिर सिलेक्ट करने पर वो सेटिंग्स नहीं आएंगे। आपको यहाँ पर मॉडिफाई में जाना होगा। मॉडिफाई में आपको यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस के साथ यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी। देखिए स्प्लाइन, बहुत सारे एक्स्ट्रा ऑप्शंस मिल गए यहाँ पर। ओके, तो ये ऑप्शंस भी मैं आपको बताऊंगा, ये सब चीज़ें अच्छे से जान लीजिए आप। तो लाइन, रेक्टेंगल, सर्कल, आर्क जो कि ज़्यादातर यूज़ होते हैं, ये चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब मैं इसे थोड़ा सा इनको डिलीट कर लेता हूँ। ये सारे देखिए एक ही ऑब्जेक्ट ड्रॉ हुए हैं क्योंकि हमने, अ, स्टार्ट न्यू शेप में अनचेक कर दिया था आई थिंक, तो ये सारे एक ही शेप ड्रॉ हो गए। तो यहाँ पर चेक मार्क न्यू शेप में रखेंगे। एक मैं लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ सिंपल। तो इस तरह से राइट क्लिक, ये हमारा एक मैंने नॉर्मल सा शेप ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए इसके हम मॉडिफाई के ऑप्शंस देखने वाले हैं कुछ। तो मॉडिफाई में अगर जाते हैं तो देखिए यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है लाइन जो कि हमने क्रिएट किया है। लाइन में यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, वर्टेक्स, सेगमेंट एंड स्प्लाइन। तो वर्टेक्स पे क्लिक करेंगे, वर्टेक्स का मतलब होता है इसके पॉइंट्स, जो ये पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं देखिए हमें, हमें इसके कॉर्नर पॉइंट्स नज़र आने लगे जहाँ पर भी हमने ये, ये वर्टेक्स है। अब ये वाला वर्टेक्स नज़र आ रहा है, मतलब अगर आप इस पर क्लिक सिलेक्ट करोगे, डब्ल्यू प्रेस करोगे तो ये मूव कर सकते हो आप, किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हो उस पॉइंट को, एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में। तो उस पॉइंट को स्पेसिफिकली आप कहीं पर भी मूव कर पाएंगे, इस तरह से आप मूव कर पाएंगे। सबको भी सिलेक्ट कर सकते हो एक साथ। कहीं पर मॉडिफिकेशन करना है आपको, कुछ गलत हो गया है तो आप इस तरह से इसको मॉडिफाई कर सकते हो। ओके, तो ये वर्टेक्स हो गया। सेगमेंट में आ जाओगे तो सेगमेंट में क्या होगा देखिए, सेगमेंट मतलब ये बीच की लाइन होती है, इसको हम सेगमेंट बोलते हैं। ये लाइन सिलेक्ट हो रही है देखिए, बाकी के ये पॉइंट्स अभी सिलेक्ट नहीं होंगे। जब हम वर्-, वर्टेक्स में रहेंगे तो पॉइंट सिलेक्ट होंगे ओनली। सेगमेंट में आएंगे तो सेगमेंट बीच के लाइन सिलेक्ट होंगे, सेगमेंट सिलेक्ट होंगे। और स्प्लाइन पे आएंगे तो पूरा स्प्लाइन सिलेक्ट होगा, पूरा स्प्लाइन सिलेक्ट होगा। मूव करेंगे तो पूरा स्प्लाइन मूव होगा, पॉइंट्स को हम मूव नहीं कर सकते। ओके, तो वर्टेक्स ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, देखिए वर्टेक्स को हम इस तरह से मूव कर सकते हैं। सेगमेंट लेंगे तो सेगमेंट को इस तरह से मूव कर सकते हैं, एक एक सेगमेंट को। ये तो मॉडिफिकेशन के लिए हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं, एक पॉइंट को नहीं मूव कर सकते इसमें। तो ये हो गया हमारा। अब इसको मैं छोटा कर लेता हूँ, तो ये यहाँ पर आ गया। अब इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ यहाँ से, ये जो ऑप्शन है यहाँ से ड्रैग करके इस तरह से छोटा कर लेता हूँ ताकि नीचे के ऑप्शन हमें अच्छे से नज़र आए। अब नीचे में ऑप्शन क्या क्या है तो इसको मैं छोटा कर लेता हूँ, ये सारे बहुत बड़े हो गए हैं। ये देखिए बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, कभी-कभी ये ऑन ऑन होते हैं, कभी-कभी ऑफ होते हैं इस तरह से। तो ये सारी चीज़ें। तो इसमें तो सिलेक्शन में सबसे पहले मैं दिखाना चाहूँगा, सिलेक्शन में सेम वही चीज़ें हैं, तीन ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन अगर करते हो वर्टेक्स तो आप पॉइंट्स को सिलेक्ट कर पाओगे, ये सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। सेगमेंट अगर लोगे तो सेगमेंट को मूव कर पाओगे, और यहाँ पर अगर स्प्लाइन लोगे तो आप स्प्लाइन को, पूरे स्प्लाइन को मूव कर पाओगे, सिलेक्ट कर पाओगे। और ये तीनों ऑप्शन आप शॉर्टकट में भी यूज़ कर सकते हो। वन अगर प्रेस करते हो तो पॉइंट्स को आप मूव कर सकते हो, टू प्रेस करते हो, याद रखिए कि आपको राइट साइड के न्यूमेरिक की से आपको नहीं प्रेस करना है, जो आपके अल्फ़ाबेट है उसके ऊपर जो वन टू थ्री है वही वाले शॉर्टकट्स यूज़ करना है। तो वन टू थ्री अगर वन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर पॉइंट्स हम मूव कर सकते हैं, टू सेगमेंट्स को मूव कर सकते हैं, एंड थ्री अगर प्रेस करते हैं तो पूरे स्प्लाइन को हम लोग यहाँ पर मूव कर सकते हैं। तो ये यही ऑप्शंस यहाँ पर भी दिए गए हैं, इसमें कुछ नया नहीं है, इसमें बस इतना ही है सिलेक्शन में। ये सिलेक्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ओके, दूसरा रेंडरिंग में हमें कुछ ऑप्शंस मिलते हैं। इसमें देखिए रेंडरिंग में अगर जाते हैं तो यहाँ पर रेंडर में देखिए दो ऑप्शन पहले ही दिए गए हैं, enable in viewport, enable enable in render and enable in viewport, दो ऑप्शन है। इससे क्या होगा कि हमारा जो 2D में जो ये बना हुआ है इसको 3D में कन्वर्ट कर सकते हैं। Enable in render, enable in viewport, दोनों में आप ऑन कर लीजिए। अब इसको देख सकते हो आप, ये 3D में कन्वर्ट हो चुका है, मगर नज़र नहीं आ रहा है ठीक से। मैं आपको 3D में इसको दिखाता हूँ। और इसकी थोड़ी सी देखिए थिकनेस वगैरह यहाँ पर देखिए, रेडियल थिकनेस, रेडियल थिकनेस मैं इसकी बढ़ा देता हूँ। अब ये 3D में हो गया है मगर वायर फ्रेम है तो नज़र नहीं आ रहा, तो F3 press करेंगे, F3 से देखिए यहाँ पर आपका 3D में नज़र आने लगेगा। F4 से आप इसके सेगमेंट भी देख पाएंगे, इसमें भी देखिए बहुत सारे सेगमेंट हैं। तो ये 3D में कन्वर्ट हो गया देखिए पाइप की तरह। तो बहुत बार रेलिंग्स वगैरह यूज़ कर बनाना है आपको, कुछ इस तरह की चीज़ें बनानी है, रेलिंग्स वगैरह, कुछ फ्रेम वगैरह बनाना है, तो आप इस 2D object बना के उसको 3D में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये राउंड की रेडियस यहाँ से कंट्रोल होगी, उसके साइड्स नंबर ऑफ सेगमेंट्स आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। इसमें लाइंस जो हैं वो सेगमेंट्स का काम करते हैं। देखिए याद रखिए कि राउंड, कोई भी राउंड ऑब्जेक्ट होगा तो उसमें सेगमेंट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर इसमें कम सेगमेंट हम कर देते हैं, देखिए यहाँ पर साइड्स को कम कर देते तो देखिए क्या होगा, देखिए राउंड, जो राउंड ऑब्जेक्ट था वो हमारा अब राउंड नहीं रहा, ये रेक्टेंगुलर टाइप में नज़र आने लगा। फोर साइड कर देंगे तो देखिए ये रेक्टेंगुलर ही टाइप में नज़र आने लगा है। तो ऑब्जेक्ट को स्मूथ बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि इसमें ज़्यादा सेगमेंट्स हो, ज़्यादा ज़्यादा जितने सेगमेंट होंगे उतना हमारा जो राउंड है वो स्मूथ नज़र आएगा। ये देखिए, और अगर कम करेंगे तो ये स्मूथ नज़र नहीं आएगा। देखिए किस तरह से एजेस नज़र आ रहे हैं। अगर हम इसकी साइड ज़्यादा करते हैं तो हमारा राउंड जो है परफेक्ट बनता जाएगा। तो याद रखिए सेगमेंट्स का राउंड बनाने में बहुत ही ज़्यादा यूज़ यूज़ होता है और जितने ज़्यादा सेगमेंट्स होंगे उतना ज़्यादा राउंड दिखेगा। मगर ये भी याद रखिए कि ज़्यादा सेगमेंट्स होने से आपकी फाइल हेवी हो जाती है और हैंग होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इतने पॉलीगॉन्स में कुछ नहीं होगा, बहुत ज़्यादा अगर आप करते हो तभी कोई प्रॉब्लम आ सकती है। ये सब तो नॉर्मल है पॉलीगॉन्स। और एंगल वगैरह भी है यहाँ पर, थोड़ा सा इसका एंगल वगैरह चेंज करने के लिए। ये रेडियल रखोगे तो राउंड आएगा, रेक्टेंगुलर रखेंगे तो ये रेक्टेंगल आएगा। देखिए रेक्टेंगुलर रेलिंग वगैरह चाहिए तो आप इससे भी बना सकते हो, ये सारे ऑप्शन है। देखिए इस तरह से आएंगे आपके ऑप्शन। एंगल में आप इसको ट्विस्ट भी कर सकते हो कुछ इस तरह से एंगल में। तो ये कुछ ऑप्शंस मिलते हैं 2D को 3D में कन्वर्ट करने के लिए। तो जस्ट मैंने ये आपको बता दिया, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। 2D objects का काफ़ी बार हम लोग यूज़ करते हैं अपने 3D objects को बनाने के लिए। ओके, तो again P for perspective view में आ जाता हूँ, Z for zoom all कर लेते हैं। अब आगे हम यहाँ पर कुछ एडवांस चीज़ें सीखने जा रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले हम मॉडिफायर्स के बारे में सीखेंगे। तो मॉडिफायर्स क्या होते हैं? जब हम कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हैं स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स या फिर एक्सटेंडेड प्रिमिटिव्स से, उस शेप को चेंज करने के लिए या फिर मॉडिफाई करने के लिए हम लोग मॉडिफायर्स का यूज़ करते हैं। जो भी यहाँ पर शेप्स दिए गए हैं, बेसिक शेप्स हैं बिल्कुल, ये शेप्स हम लोग अपने मेन ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए यूज कर सकते हैं और इन शेप को एक्चुअल शेप देने के लिए हम यहाँ पर मॉडिफायर्स का यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं मॉडिफायर्स का किस तरह से हम यूज करते हैं यहाँ पर। तो एक मैं सिंपल पहले एक प्लेन ले लेता हूँ। ओके, प्लेन लेते हैं यहाँ पर और एक प्लेन हम सिंपल ड्रॉ करते हैं। इसके सेगमेंट्स को मैं यहाँ पर सेगमेंट तो फिलहाल दिखाई नहीं दे रहे हैं, तो F4 place करेंगे तो हमें यहाँ दिखाई देगा। तो यहाँ पर सेगमेंट को हम वन करेंगे, ये सेगमेंट भी वन कर देंगे। तो ये हमारा एक प्लेन यहाँ पर बन चुका है। राइट क्लिक करके हम एग्जिट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर मॉडिफाई में जाएंगे। याद रखिए मॉडिफायर्स को अप्लाई करने के लिए आपको मॉडिफाई पैनल में जाना होगा। यहाँ पर आप मॉडिफायर्स को अप्लाई कर सकते हो, या फिर यहाँ पर भी ऑप्शन से देखिए मॉडिफायर्स, और मॉडिफायर्स में जाके बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर मॉडिफायर्स दिए गए हैं।
तो हम यहीं से जनरली यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मॉडिफाई में आने के लिए, आने के बाद यहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट का नाम नज़र आएगा, कलर नज़र आएगा और उसके नीचे यहाँ पर मॉडिफायर लिस्ट आपको यहाँ पर नज़र आएगी। आप अगर इस पर क्लिक करेंगे तो आपको मॉडिफायर्स की कंप्लीट लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। हम सभी मॉडिफायर्स का यूज़ जनरली नहीं करते, अलग-अलग फील्ड्स में अलग-अलग मॉडिफायर्स का यूज़ होता है। तो मेन जो मॉडिफायर्स हमें ज़्यादातर यूज़ होते हैं उन सबको हम देख लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं एक मॉडिफायर इस शेप में अप्लाई करूंगा जिससे हम इसके शेप को चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो मॉडिफायर यूज़ करने वाले हैं वो है शेल मॉडिफायर। तो शेल मॉडिफायर को ढूंढने के लिए आपको लिस्ट में एस प्रेस करना होगा। इस लिस्ट में एस प्रेस कीजिए आप डायरेक्टली। तो एस प्रेस करते ही देखिए यहाँ से एस से जितने भी मॉडिफायर्स हैं यहाँ पर स्टार्ट हो गए हैं। तो देखिए शेल मॉडिफायर है, skew, skin, skin morph, skin wrap, ये सारे मॉडिफायर्स यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर शेल मॉडिफायर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और शेल मॉडिफायर के बाद देखिए यहाँ पर आपको मॉडिफायर के सेटिंग्स मिल जाएंगे। अगेन याद रखिए कि आप यहाँ पर जैसे ही शेल मॉडिफायर अप्लाई करेंगे तो आपके प्लेन के ऊपर एक हिस्ट्री ऐड हो जाएगी। देखिए हमने पहले प्लेन क्रिएट किया, उसमें मॉडिफायर अप्लाई किया शेल। जितने भी मॉडिफायर आप अप्लाई करेंगे वो इसके ऊपर ऐड होते जाएंगे। आप कभी भी मॉडिफायर्स को यहाँ से डिलीट कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए शेल मॉडिफायर अप्लाई करने के बाद क्या हुआ, हमारा जो प्लेन था उसमें एक थिकनेस यहाँ पर हमारी आ गई है। देखिए अब मुझे दिखाई नहीं दे रहा, हमारा जूम हो गया। तो मैं जेड प्रेस करूंगा, ऑब्जेक्ट हमारे सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो प्लेन है उसमें थिकनेस ऐड हो गई है। किसी भी प्लेन को थिकनेस देने के लिए हम शेल मॉडिफायर यूज करते हैं। तो जनरली अगर कोई हमने पॉलीगॉन बनाया है या फिर कोई प्लेन बनाया है, उसको थिकनेस देना है तो आप उसमें शेल अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए इनर अमाउंट, इसमें दो टाइप के होते हैं settings, inner amount and outer amount. Inner amount से आप देखिए नीचे की तरफ इसकी थिकनेस बढ़ेगी और अगर आउटर अमाउंट करेंगे तो ऊपर की तरफ इसकी थिकनेस बढ़ेगी। आउटर अमाउंट में ऊपर की तरफ थिकनेस इसकी बढ़ेगी। साथ ही साथ आप यहाँ पर सेगमेंट्स भी इसके चेंज कर सकते हो, आपको जितने भी सेगमेंट चाहिए। मगर याद रखिए यहाँ पर सेगमेंट्स ऐड होंगे, इस थिकनेस में जितने सेगमेंट चाहो उतने ऐड कर सकते हो। ये ऊपर अगर सेगमेंट चाहिए तो आपको प्लेन में ही वो सेगमेंट्स लेने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हमारा, अ, देखिए ये सेटिंग हो गई सेगमेंट के। याद रखिए कि शेल जब भी आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक सेटिंग कर लेना है। यहाँ पर ऑटो स्मूथ एज, इसको ऑफ कर देना है। ओके, इसको आपको ऑफ कर देना है। देखिए इसको ऑन करने से क्या होता है कि यहाँ पर स्मूथनेस अप्लाई हो जाती है, फेसेस आपके हो सकता है ब्लैक नजर आने लगे। ओके, तो इसलिए आप ऑटो स्मूथ को ऑफ कर दीजिए।
एंड यहाँ पर आप override edge smooth grip GRP को ऑन ग्रुप ऑन कर दीजिए। यहाँ पर जीआरपी मींस ग्रुप, तो यहाँ पर इसे ऑन कर दीजिए। ऑटो स्मूथ एज को ऑफ, ओवरराइड एज को आप ऑन कर दीजिए। देखिए सिर्फ आप ऑटो स्मूथ को ऑफ करेंगे तो यहाँ पर ब्लैक नजर आएगा, तो इसलिए आप क्या कीजिए, ओवरराइड एज स्मूथनेस और इसे वैल्यू को जीरो रखिए। हमें स्मूथनेस ऐड नहीं करनी है। इससे क्या होता है कि अगर राउंड बनाना है आपको तो स्मूथ दिखा सकते हो, वैसे हमको स्मूथ नहीं करना है तो इसको जीरो रखिए, ठीक है। ये आपको करना है सेटिंग। और एक क्या सेटिंग करना है, यहाँ पर स्ट्रेट कॉर्नर को ऑन करना है, ठीक है। स्ट्रेट कॉर्नर, कभी-कभी क्या होता है कि जहां पर भी कॉर्नर्स होते हैं वहां पर हमारा, अ, स्ट्रेट नजर नहीं आता, तो आप यहाँ पर स्ट्रेट कॉर्नर्स को भी ऑन कर सकते हो। तो ये तीन सेटिंग आपको यहाँ पर याद रखना है। ऑटो स्मूथ एज को ऑफ करना है, ओवरराइड एज स्मूथ ग्रुप को ऑन करना है और स्मूथ ग्रुप को यहाँ पर जीरो रख देना है और स्ट्रेट कॉर्नर्स को यहाँ पर ऑन कर देना है। इतने सेटिंग यहाँ पर करने हैं। ऊपर आप इसके साथ खेल सकते हो, इनर अमाउंट आउटर अमाउंट आपको जितना भी चाहिए आप यहाँ पर रख सकते हो। सेगमेंट्स आपको जो भी चाहिए आप रख सकते हो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसा कि हमारे प्लेन के ऊपर शेल मॉडिफायर अप्लाई हुआ है तो आप इसे बंद भी कर सकते हो। यहाँ पर देखिए एक आई का सिंबल आ रहा है तो इसे आप ऑफ भी कर सकते हो और इसे आप ऑन भी कर सकते हो। तो ऑफ करेंगे तो दिखाई नहीं देगा, ऑन करेंगे तो दिखाई देगा। आप चाहो तो यहाँ पर प्लेन पर भी डबल क्लिक करके प्लेन के भी सेटिंग को यहाँ पर चेंज कर सकते हो। प्लेन में डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्लेन के सेटिंग ओपन हो जाएंगे, शेल में डबल क्लिक करेंगे तो शेल के सेटिंग्स आपके ओपन हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपने मॉडिफायर अप्लाई कर दिया तो आप प्लेन के डायमेंशन यहाँ पर चेंज नहीं कर सकते। प्लेन के भी डायमेंशन चेंज कर सकते हो यहाँ पर डबल क्लिक करके, और इसके सेगमेंट्स को भी ऐड कर सकते हो। ओके, तो ये देखिए, तो इस तरह का बॉक्स यहाँ पर बन चुका है। अब मैं चाहूँ तो इस शेल मॉडिफायर को राइट क्लिक करके डिलीट भी कर सकता हूं ताकि हमारा नॉर्मल प्लेन यहां पर आ जाए। अब देखिए, अब नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट मॉडिफायर मैं आपको बताना चाहूंगा जिसका नाम है bend modifier. Okay, bend modifier मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर। तो बेंड मॉडिफायर किस लिए यूज करेंगे, नाम से ही पता चलता है, किसी भी ऑब्जेक्ट को बेंड करने के लिए हम बेंड मॉडिफायर को यूज कर सकते हैं। तो बेंड मॉडिफायर कैसे अप्लाई करेंगे, इसमें यहाँ लिस्ट में जाएंगे, बी फॉर बेंड यहाँ पर आ जाएगा। देखिए बी टाइप करेंगे ऑटोमेटिकली बेंड आ गया, या फिर आप यहाँ से भी एक बार यूज कर लीजिए, मॉडिफायर्स में जाइए, उसके बाद यहाँ पर आपको जाना है पैरामेट्रिक डिफॉर्म्स में। तो अलग-अलग यहाँ पर डिवाइड किए हुए हैं, यहाँ पर आपको ढूंढना पड़ सकता है मॉडिफायर को। पैरामेट्रिक डिफॉर्म्स में आप जाइए, यहाँ पर देखिए बेंड मॉडिफायर है, और शेल अगर देखा जाए तो यहीं पर नीचे आके देखेंगे तो शेल मॉडिफायर भी यहाँ पर मौजूद है। देखिए यहाँ पर दिखाया गया है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को आप थिकनेस ऐड कर सकते हो।
अब बेंड मॉडिफायर इसमें अप्लाई करेंगे, क्लिक करते ही देखिए प्लेन के ऊपर यहाँ पर बेंड मॉडिफायर अप्लाई हो गया है। इसमें आई का सिंबल से आप मॉडिफायर को यहाँ पर ऑन ऑफ कर सकते हो। एरो का सिंबल आ रहा है मतलब इसमें आप इसको खोल भी सकते हो। गिज्मो, सेंटर, ये सब भी चेंज कर सकते हो इसमें। तो बेंड को पहले मैं दिखा देता हूँ इसके अमाउंट को चेंज करके। तो बेंड का एंगल एंड डायरेक्शन, ये दो चीज़ें इसमें दी गई हैं। तो किस डायरेक्शन में आपको बेंड करना है, एक्सिस सिलेक्ट करना होगा। तो अगर आपको एक्स एक्सिस को बेंड करना है तो एक्स एक्सिस पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर एंगल दे सकते हो। देखिए ये बेंड हो रहा है, इसको आप राउंड कर सकते हो, बेंड कर सकते हो। तो देखिए ये स्मूथली राउंड बेंड नहीं हो रहा है क्योंकि इसमें सेगमेंट्स बहुत ही ज़्यादा कम है। ओनली टू सेगमेंट्स यहाँ पर दिए गए हैं। टू सेगमेंट में ये पूरी तरह से स्मूथ राउंड नज़र नहीं आएगा। ओके, तो ये देखिए, तो एक्स एक्सिस को फिलहाल हम यहाँ पर फोल्ड कर रहे हैं या फिर बेंड कर रहे हैं। एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस को बेंड करना चाहेंगे तो वाई एक्सिस को भी कर पाएंगे। देखिए इस तरह से वाई एक्सिस का बेंड होगा एंड जेड एक्सिस में भी बेंड होगा। ये जेड एक्सिस में इसमें दिखाई नहीं देगा वैसे, और डायरेक्शन को मैं ज़ीरो रखता हूँ। तो फिलहाल एक्स एक्सिस में करते हैं हम लोग। और इसको स्मूथ राउंड दिखने के लिए आपको प्लेन में जाना होगा और इसके सेगमेंट्स को बढ़ाना होगा, सॉरी इस डायरेक्शन में बढ़ाना होगा, तभी ये राउंड नज़र आएगा स्मूथ। तो देखिए अब परफेक्ट ये हमें राउंड नज़र आ रहा है। अब अगेन बेंड पे डबल क्लिक करेंगे और इसके अमाउंट को हम चाहो तो ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसको पूरी तरह से फोल्ड भी आप कर सकते हो। देखिए एक्स एक्सिस वाई एक्सिस में बेंड करेंगे तो कुछ इस तरह का नज़र आएगा। ठीक है, तो एक्स एंड वाई एक्सिस, इसमें अपर एंड लोअर लिमिट भी होती है, तो ये लिमिट में भी आप कर सकते हो बेंड। अगर आपको थोड़ा सा पोर्शन इस प्लेन का बेंड करना है तो उसमें भी आप लिमिट का यूज करके थोड़ा सा पोर्शन बस आप बेंड कर सकते हो। थोड़ा सा मैं एग्जांपल दिखा देता हूं आपको। तो यहाँ पर लिमिट इफेक्ट अफेक्ट लिमिट में कर देता हूं और देखिए लिमिट करने के बाद यहाँ पर अगर मैं अपर लिमिट यहाँ पर सेट कर लेता हूँ, देखिए थोड़ा सा अपर लिमिट और लोअर लिमिट देखते हैं क्या हो रहा है। लोअर लिमिट में ये, अब देखिए ये जो लिमिट दिखाई दे रही है दोनों के बीच का पोर्शन ही बेंड होगा। यहाँ पर देख सकते हो मैं बेंड करता हूँ, देखिए इन दोनों लिमिट के बीच का जो पोर्शन है वही बेंड हुआ, बाकी का पोर्शन यहाँ पर स्ट्रेट रह गया। तो आप लिमिट को अगेन बढ़ा भी सकते हो यहाँ पर और कम ज़्यादा भी कर सकते हो, आप देख सकते हो इस तरह से लिमिट कम ज़्यादा भी यहाँ पर कर सकते हो, नीचे का लिमिट भी कम ज़्यादा कर सकते हो आप। तो अपर एंड लोअर लिमिट अगर थोड़ा सा पोर्शन आपको अगर बेंड करना है तो आप लिमिट्स का भी यूज़ कर सकते हो। इसी तरह हम दूसरे ऑब्जेक्ट्स को भी बेंड कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट हो गया। इसी तरह मैं अगर यहाँ पर बॉक्स बना लेता हूँ, राइट क्लिक, अब इसको हम बेंड करेंगे। यहाँ पर B for bend, bend modifier. कौन से एक्सिस को, एक्स एक्सिस को बेंड करते हैं, एक्स एक्सिस एंगल। तो इसमें सेगमेंट्स नहीं है तो देखिए ठीक से बेंड भी नहीं हो रहा, इसमें सेगमेंट्स है ही नहीं। तो हम अगेन बॉक्स में डबल क्लिक करेंगे, सेगमेंट्स बढ़ाएंगे इसमें। तो ये सेगमेंट्स मैंने बढ़ा दिए हैं। अब अगेन डबल क्लिक करके बेंड में आ जाते हैं और यहाँ पर अब हम इसे इस तरह से एक्स एक्सिस बेंड होगा। ओके, तो अलग-अलग शेप्स बनाने के लिए आप इन मॉडिफायर को यूज़ कर सकते हो। और अगर मैं वाई एक्सिस को बेंड करता हूँ तो देखते हैं किस तरह का हो रहा है। ये देखिए इस तरह का वाई एक्सिस में बेंड होगा। जेड एक्सिस बेंड करेंगे तो कुछ इस तरह का बेंड होगा। तो एक्स वाई एंड जेड, इसकी चाहो तो आप डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हो। देखिए डायरेक्शन यहाँ पर देखिए, इसको मैं पहले तो ज़ीरो कर लेता हूँ। डायरेक्शन अगर मैं इसको, इसको भी ज़ीरो, इसको ऐसे करता हूँ और इसकी डायरेक्शन थोड़ा सा मैं चेंज करता हूँ तो देखिए ये डायरेक्शन चेंज हो गया। ये अब इस तरह से बेंड हो रहा है। 90 डिग्री कर देता हूँ इसके डायरेक्शन को, देखिए अब ये इस तरह से बेंड हो रहा है। तो इस तरह से डायरेक्शंस आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। ज़ीरो रखेंगे तो इस तरह से बेंड होगा, 90 रखेंगे तो इस तरह से बेंड होगा, 180 रखेंगे तो ऊपर की तरफ से बेंड होगा। देख रहे हैं, तो ये डायरेक्शन का काम होता है, डायरेक्शन आप कहीं से भी चेंज कर सकते हैं। तो ये बॉक्सेस को भी आप बेंड कर सकते हैं। इसी तरह कोई भी आप ऑब्जेक्ट आपका हो आप उसे बेंड कर सकते हो। अब नेक्स्ट मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक मॉडिफायर बताना चाहूँगा जो कि है यहाँ पर extrude modifier. Okay, extrude modifier. मगर एक्सट्रूड मॉडिफायर हम जनरली यूज करेंगे अपने टू डी शेप्स में, ठीक है। टू डी शेप्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर लाइन ले लेता हूँ और समझ लीजिए मैं शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके अपने प्लान के वॉल्स बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारे प्लान के वॉल्स हैं। राइट क्लिक करके मैं एग्जिट हो जाता हूँ। ये हमारे वॉल्स हम समझ लेते हैं। तो हम इसे एक्सट्रूड करेंगे, अब 3D में कन्वर्ट करेंगे। तो मैं मॉडिफायर में जाता हूँ, यहाँ पर ले लूँगा ई फॉर एक्सट्रूड। तो एक्सट्रूड देखिए आ गया। याद रखिए कि ये एक्सट्रूड ऑप्शन सिर्फ 2D के लिए है, 3D के लिए ये एक्सट्रूड काम नहीं करेगा, ठीक है। तो जब आप 2D बनाएंगे और उसे सिलेक्ट करेंगे तभी ये ऑप्शन आपको नजर आएगा। तो यहाँ पर हम एक्सट्रूड कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक्सट्रूड अप्लाई हो गया है। यहाँ पर हम अमाउंट दे सकते हैं कितने पोर्शन में आपको एक्सट्रूड करना है। जैसे कि हम autocad अगर आपने यूज़ किया होगा उसमें आपको एक्सट्रूड मिलता है, कुछ उसी, उसी तरह का ये ऑप्शन है, या फिर प्रेस पुल बोल सकते हो, प्रेस पुल भी होता है हमारे autocad में, तो प्रेस पुल की तरह कुछ काम करता है। तो यहाँ पर एक्सट्रूड ऑप्शन देखिए दिया गया है। एक्सट्रूड में देखिए यहाँ पर हम वैल्यूज़ को कम ज़्यादा करके किसी भी 2D shape को 3D में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसी तरह अगर मैं 2D shape में किसी सर्कल को बना लेता हूँ, किसी आर्क को बना लेता हूँ, याद रखिए आर्क भी ओपन प्रोफाइल भी एक्सट्रूड हो सकते हैं। तो प्रोफाइल को सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पर जाऊंगा मॉडिफायर लिस्ट में ई फॉर एक्सट्रूड और इसे देखिए 2D में एक्सट्रूड कर लेंगे। तो इस तरह का भी आप एक्सट्रूड कर सकते हो, शेप ओपन हो या क्लोज कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैं इस शेप को क्लिक करता हूँ, इसमें से अप्लाई करता हूँ ई फॉर एक्सट्रूड। ये देखिए ये भी सिलेंडर अब आ गया यहाँ पर। अब इसमें भी कुछ सेटिंग्स मिलते हैं, देखिए एक्सट्रूड करने के बाद इसमें क्या है, सेगमेंट्स आते हैं। सेगमेंट्स कितने, इसमें सेगमेंट्स कितने चाहिए, तो देखिए फिलहाल आपके यहाँ पर वन सेगमेंट है। अब ये two three four five six इस तरह से आप सेगमेंट्स यहाँ पर डाल सकते हो अगर आपको ज़रूरत है। इसी तरह से इस, इसको भी सिलेक्ट करते हो, इसमें भी आप सेगमेंट्स डाल सकते हो। तो प्लान बनाने के लिए इसका हम लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं एक्सट्रूड का, याद रखिए इस ऑप्शन को। यहाँ पर हम इस तरह से एक्सट्रूड करते हैं और सील हाइट और लिंटल हाइट पे एक एक सेगमेंट ऐड करते हैं, ओके। और उसमें हम डोर एंड विंडोज यहाँ पर निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हम एक्सट्रूड कर सकते हैं। अब इसमें आपको देखिए कैप स्टार्ट कैप एंड का भी ऑप्शन है। तो कैप स्टार्ट हम कैप एंड में क्या होता है कि इसके ऊपर देखिए ये क्लोज है, ये बॉक्स जो हमारा बना हुआ है शेप, ये ऊपर से नीचे से क्लोज है। तो आप अगर इसे ऑफ करेंगे तो ये नीचे से देखिए ये ओपन हो जाएगा, ये ओपन हो गया है, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, ब्लैक नजर आ रहा है, ये ओपन हो गया है। एक कैप करेंगे तो क्लोज हो जाएगा, open and close, open and close. तो क्लोज ओपन कर देंगे प्रोफाइल। यहाँ से भी मैं कैप एंड को भी हटा देता हूँ, ऊपर से भी ओपन। तो देखिए ऊपर और नीचे के कैप जो है यहाँ पर गायब हो चुके हैं। इसी तरह सिलेंडर के भी कैप्स हम गायब कर सकते हैं। तो देखिए ये इस तरह का आ जाएगा। तो ये बेस्ट ऑप्शन है यहाँ पर, इतने ही इसमें जनरली काम होते हैं, बाकी का तो इसमें स्मूथ वगैरह आप नहीं करोगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। आप रख भी सकते हो, देखिए इसमें स्मूथ नज़र आएगा, बंद भी कर सकते हो, नॉर्मल भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब एक्सट्रूड करने के बाद इसकी वॉल की थिकनेस भी आप डाल सकते हो। इसके वॉल की थिकनेस कैसे डालेंगे, तो थिकनेस डालने के लिए प्लेन में क्या करते हैं हम, पिछला हमने जो मॉडिफायर यूज़ किया है शेल मॉडिफायर, तो हम अगेन इस एक्सट्रूड के ऊपर शेल मॉडिफायर को भी अप्लाई कर सकते हैं। तो शेल ले लेता हूं अब मैं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए शेल मॉडिफायर, तो एक्सट्रूड अप्लाई किया, उसके बाद शेल अप्लाई किया, तो ये सारी हिस्ट्री यहाँ पर हमारी ऐड होती जाएगी जितने मॉडिफायर्स हम अपने शेप में अप्लाई करेंगे। आप कभी भी किसी भी मॉडिफायर को डिलीट कर सकते हो, उसमें डबल क्लिक करके उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हो। डबल क्लिक करते ही आपके सेटिंग्स यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर शेल हमने अप्लाई कर दिया। अब शेल के सेगमेंट में ज़ीरो कर देता हूँ यहाँ पर कैप सेगमेंट, और इसकी इनर थिकनेस आउटर थिकनेस यहाँ पर देखिए अलग-अलग चीज़ें हैं।
ये देख सकते हो। तो ये हमारा जो है वॉल जो है यहाँ पर बन चुका है। बेस्ट है, यहाँ पर हमारे वॉल्स बन गए। अब यहाँ पर हमने बोला था कि जब भी आप शेल अप्लाई करो तो आप स्मूथ एज को यहाँ पर ऑफ कर दो, ओवरराइड एज स्मूथ को यहाँ पर ऑन कर दो। ये ऑलरेडी ऑन है क्योंकि पिछले बार हमने ऑलरेडी सेटिंग कर चुके हैं, तो ये वही सेटिंग आ रहे हैं, यहाँ पर हमें करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और यहाँ पर स्ट्रेट कॉर्नर को ऑफ कर दो। अगर हम ये देखिए ऑन रखते हैं, इसे ऑफ रखते हैं तो क्या होगा, हम्म, थोड़ा सा कॉर्नर्स वगैरह आपके सही नहीं आते इसमें। अभी तो फ़िलहाल तो सही आ रहे हैं, मगर अगर इसमें विंडोज़ एंड डोर्स अगर हम लोग बनाएंगे तो कॉर्नर्स जो है सही नहीं आएंगे। तो इसमें स्ट्रेट कॉर्नर्स आपको करना ज़रूरी है, ठीक है। स्ट्रेट कॉर्नर्स कर दीजिए। इसमें से कभी भी हम शेल को डिलीट भी कर सकते हैं, इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ओके। तो ये वॉल्स बनाने के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं। तो राइट क्लिक करके हम इसे डिलीट कर सकते हैं। देखिए एक्सट्रूड हो गया हमारा। तो एक्सट्रूड में जो भी ऑप्शंस थे हमने यहाँ पर देख लिए हैं। अब नेक्स्ट मैं यहाँ पर आपको स्वीप ऑप्शन सिखाना चाहूँगा। स्वीप ऑप्शन का भी बहुत बार हम लोग यूज़ करते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि अगर आप रेलिंग्स वगैरह बनाना चाहो या फिर कोई कॉर्निस बनाना चाहो, कॉर्निस आपको पता होगा कि कॉर्नर जो सीलिंग में कॉर्नर्स हम लोग बनाते हैं फॉल सीलिंग में, तो कॉर्नर्स में कुछ डिज़ाइन होती है इस टाइप की, मैं दिखा दूंगा इमेज, उस टाइप की डिज़ाइंस होती हैं। तो वो डिज़ाइंस बनाने के लिए आप स्वीप का यूज़ कर सकते हो। अगर आप autocad यूज़ करते होंगे तो आपको पता होगा कि स्वीप ऑप्शन से क्या होता है। तो उसके लिए क्या करना है, देखिए सबसे पहले तो स्वीप करने के लिए आपके पास एक 2D shape होना ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पर लाइन से कोई 2D shape बना लेता हूँ, शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड। अब देखिए यहाँ पर ड्रैग हो गया गलती से मुझसे, तो मैं एग्जिट करता हूँ। ड्रैग होने की वजह से ये शेप जो है बिगड़ गया है, यहाँ पर स्ट्रेट नहीं आया। तो इसको मॉडिफाई कैसे करेंगे, हम जाएंगे मॉडिफायर में और रेंडरिंग वाला तो इधर ऑप्शन में इसको छोटा कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर पॉइंट सेलेक्ट करूंगा, वर्टेक्स वन शॉर्टकट है इसके लिए, वन टू थ्री मैंने आपको बताया था, वन टू थ्री शॉर्टकट। इस पॉइंट को सिलेक्ट करूंगा, राइट क्लिक, और इसे हम लोग चेंज कर सकते हैं बेजियर से कॉर्नर में। देखिए चेंज हो गया। तो गलती से कोई अगर आपका यहाँ पर चेंज हो जाता है, ड्रैग हो जाता है, जिसकी वजह से आर्क आ जाता है, तो आप सिलेक्ट करके पॉइंट को राइट क्लिक करके कॉर्नर कर सकते हो, या फिर सभी पॉइंट को सिलेक्ट कीजिए, राइट क्लिक कॉर्नर, तो सभी कॉर्नर्स में आ जाएंगे। सभी क्लिक करके यहाँ पर स्मूथ कर देंगे तो सभी स्मूथ हो जाएंगे। राइट क्लिक करके बेजियर कर देंगे तो बेजियर में ये कंट्रोल पॉइंट्स भी आते हैं, तो इनसे आप इन्हें कंट्रोल भी कर सकते हो। तो राइट क्लिक कॉर्नर कर देता हूँ मैं, तो जस्ट पॉइंट्स को सिलेक्ट कीजिए और कॉर्नर कर दीजिए। ये हमारा हो चुका है। ओके, अब हम इसमें स्वीप ऑप्शन का यूज़ करने वाले हैं। तो इसके लिए यहाँ पर देखिए मॉडिफायर में जाना होगा और यहाँ पर मॉडिफायर लिस्ट में स्वीप करना होगा। स्वीप स्वीप स्वीप, देखिए स्वीप ऑप्शन, देखिए यहाँ पर हमें स्वीप मिल चुका है, ठीक है, ये स्वीप ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक कीजिए। अब देखिए जैसे हमने स्वीप को अप्लाई किया है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक शेप आ गया है, एल टाइप का शेप है, चैनल, देखिए एल टाइप का शेप है, बीच में फिलेट भी है, यही शेप यहाँ पर स्वीप हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए कुछ रेडीमेड शेप्स दिए गए होते हैं, यूज बिल्ट इन सेक्शंस, मतलब ऑलरेडी रेडीमेड सेक्शंस आप यहाँ से यूज कर सकते हो। तो सिलेक्ट कर सकते हो, एंगल चाहिए, बार चाहिए, बार में रेक्टेंगुलर आएगा, यहाँ से आप चैनल सेलेक्ट कर सकते हो, इस तरह का चैनल आएगा। और सिलेंडर सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर हाफ राउंडेड सेलेक्ट कर सकते हो, पाइप, बहुत सारे हैं यहाँ पर। तो इस तरह के अलग-अलग यहाँ पर शेप्स दिए गए हैं, ओके। तो इनका भी आप यूज़ कर सकते हो, मगर आप कस्टम शेप का भी यूज़ कर सकते हो। मीन्स खुद आप एक शेप बनाइए और उसको इसमें यूज़ कीजिए। तो अपना अगर आपको शेप बनाना है तो कैसे करेंगे, वैसे इसमें आप सेटिंग्स भी आते हैं नीचे, इसके साइज़ वगैरह के सेटिंग्स भी कर सकते हो। जैसे कि ये राउंड है तो इसकी रेडियस वगैरह की सेटिंग यहाँ पर आ रही है, तो इस रेडियस को कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप चैनल लेते हो कोई और चैनल या फिर पाइप लेते हो तो पाइप में भी दो रेडियसेस आपको कंट्रोल करने के लिए मिलेंगे, ओके, आउटर एंड इनर। इसी में अगर आप रेक्टेंगुलर लेते हो बार, तो इसमें आपको रेक्टेंगल की लेंथ एंड विड्थ के ऑप्शन मिलेंगे। कॉर्नर में भी रेडियस अगर डालना है तो यहाँ पर कॉर्नर रेडियस भी आप डाल सकते हो, देखिए कुछ इस तरह से। तो ये सारे ऑप्शंस इसमें मिल जाते हैं वैसे, बट हमें ज़्यादातर जब हम यूज़ करते हैं स्वीप का तो हम इसको डिलीट कर देता हूँ मैं मॉडिफायर को, कस्टम सेक्शन का यूज़ करते हैं, मीन्स हम अपने से कोई एक एक्स्ट्रा शेप बनाते हैं। तो हम अगर कस्टम शेप्स का यूज़ करना चाहें तो देखिए यहाँ पर मैं कोई लाइन ले लेता हूँ और एक शेप बनाता हूँ मैं यहाँ पर, टॉप से बनाएंगे, टी फॉर टॉप। यहाँ पर बाजू में ही कहीं पर भी बना सकते हो ऐसे, शिफ्ट यहाँ से इस तरह से। अब मैं यहाँ से ये क्लोज कर देता हूँ, यस, तो ये क्लोज होना चाहिए ये प्रोफाइल। अब राइट क्लिक करके ये आ गया हमारा। अब इस शेप को हमें यहाँ पर स्वीप करना है, तो कैसे करूँगा देखिए, सबसे पहले तो ये शेप सिलेक्ट करूँगा, लाइन मॉडिफाई में जाएंगे, यहाँ पर स्वीप अप्लाई करेंगे, स्वीप यहाँ पर आप देख सकते हो स्वीप। अब स्वीप करने के बाद यहाँ पर आप यूज़ कस्टम सेक्शन आप कर सकते हो और पिक पर क्लिक कीजिए यहाँ पर और आप इस सेक्शन को पिक कर सकते हो, जिससे आपका देखिए यहाँ पर आ गया ये सेक्शन 3D में दिख रहा है। अब हम क्रिएट में आ जाएंगे तो ये ट्रांसपेरेंट नज़र आए, एफ फोर प्रेस करेंगे हम लोग, एफ थ्री एंड एफ फोर, तो देखिए ये हमारा चारों साइड में अप्लाई हो गया। अब इसको थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर सकते हो, अगर आपको ये जो शेप नज़र आ रहा है ये बाहर साइड में चाहिए तो इसके लिए भी ऑप्शंस हैं। तो यहाँ कस्टम शेप तो कर दिया हमने, बट नीचे अगर आएंगे आप तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। पाइवोट अलाइनमेंट, तो पाइवोट अलाइनमेंट में देखिए पॉइंट्स मिलेंगे, तो ये आप प्रोफाइल को कॉर्नर में रख सकते हो या फिर मिड में रख सकते हो कॉर्नर। इस तरह से आप इसकी अलाइनमेंट चेंज, चेंज कर सकते हो। ओके, और इसको मिरर भी कर सकते हो। देखिए शेप को मिरर टू एक्स वाई, तो ये मिरर हो जाएगा, बाहर साइड में आ, आ जाएगा। मिरर टू वाई जेड नीचे की तरफ चला जाएगा। तो इस तरह का देखिए यहाँ पर बन गया। तो ये इसका पॉइंट भी आप डिसाइड कर सकते हो यहाँ पर कि किस इसका पाइवोट पॉइंट कहाँ पर होना चाहिए। तो ये है, और ये दो सेटिंग यहाँ पर है। ऑफसेट्स भी है कुछ, प्रोफाइल से अगर कुछ डिस्टेंस पे आपको चाहिए ये शेप तो आप वो भी कर सकते हो, प्रोफाइल से कुछ डिस्टेंस पे इसे बना सकते हो, ठीक है। तो ये ज़्यादातर यूज़ नहीं होते, जनरली ये पाइवोट अलाइनमेंट बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, और मिरर आप ज़्यादातर मिरर एक्स वाई या फिर वाई जेड का यूज़ ज़्यादा करते हो। तो अब ये तो हो गया, मगर इसमें कुछ बहुत सारे एडवांस शेप भी हमें मिलते हैं। अगर आपको कुछ एडवांस रेडीमेड शेप्स चाहिए, जैसा कि मैंने अभी इस तरह का शेप बनाया, बहुत सारे से राउंड आर्क के साथ बनाए हुए होते हैं, तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, इसको अच्छे से आप बना सकते हो। autocad में और भी ज़्यादा अच्छे से बना, बना सकते हो। autocad की फाइल को इसमें आप इंपोर्ट कर सकते हो, या फिर बहुत सारे एडवांस शेप्स आपको रेडीमेड मिल जाते हैं, उसके लिए आपको एक प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ता है। कॉर्निस प्लगइन होता है, तो कॉर्निस के लिए प्लगइन इंस्टॉल कीजिए, आपको उसमें रेडीमेड शेप्स आपको मिल जाएंगे 3ds max के लिए। तो उस तरह से आप यहाँ पर स्वीप ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो। ओके, टू डी शेप दो बनाने पड़ेंगे आपको, या फिर रेडीमेड शेप्स का यूज़ कर सकते हो। अब मैं फास्टली कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस बता देना चाहूँगा, ज़्यादा तो यूज़ नहीं होते। तो मैं यहाँ पर सिंपली बॉक्स ले लेता हूँ एक, और इसमें हम ज़्यादा सेगमेंट्स रखेंगे। ऑलरेडी बहुत सारे सेगमेंट्स आ चुके हैं। और यहाँ पर जो मॉडिफायर हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो है F F D modifier. F F D modifier का यूज़ आप इसके शेप को चेंज करने के लिए कर सकते हो। देखिए यहाँ पर एफ एफ डी मॉडिफायर अगर करते हो तो यहाँ पर F F D two by two, F F D three by three, F F D four by four, तो कोई भी ले सकते हो। जैसा आपको शेप जितना एडवांसली चेंज करना है उतने आपको यहाँ पर ज़्यादा पॉइंट्स लेने पड़ेंगे। ये पॉइंट्स की क्वांटिटी है, कंट्रोल पॉइंट्स। तो F F D two by two लेता हूँ मैं, तो क्या होगा देखिए बॉक्स के ऊपर F F D modifier apply हो गया। अब यहाँ पर देखिए उसकी वजह से यहाँ पर कुछ पॉइंट्स आपको नजर आ रहे होंगे। देखिए यहाँ पर ऑरेंज ऑरेंज पॉइंट नजर आ रहे हैं चारों तरफ, ये कंट्रोल पॉइंट्स है। इन्हीं को टू बाई टू, टू इस साइड, टू इस साइड, टू नीचे की तरफ, टू, अ, साइड में भी दो, तो दो दो कंट्रोल पॉइंट्स हमारे मिले हैं हमें यहाँ पर। अब इन कंट्रोल पॉइंट्स को आप यहाँ पर सिलेक्ट करके इनको चेंज कर सकते हो, इनकी पोजीशन चेंज कर सकते हो। कैसे कर सकते हो? पॉइंट्स को सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको एफ एफ डी में जाना है।
और यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे एफएफडी में, control points, lattice and set volume. तो जनरली कंट्रोल पॉइंट्स का हम लोग यूज़ करते हैं, कंट्रोल पॉइंट्स ले लीजिए। अब इन पॉइंट्स को आप सिलेक्ट कर पाएंगे। ये हो गया हमारा पॉइंट सिलेक्शन। अब इस पॉइंट को हम कभी कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। देखिए इस पॉइंट को, एक पॉइंट को कहीं पर भी मूव कर सकते हैं और हमारा शेप जो है चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमारे अकॉर्डिंग जैसा हमें शेप चाहिए उस तरह से हम इन, इन पॉइंट्स को यहाँ पर मूव कर सकते हैं। देखिए इस तरह का शेप बनाना बहुत ही मुश्किल है, तो एफएफडी के थ्रू हमने बना लिया। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, इन शेप्स को रीसेट करता हूँ। तो रीसेट करने के बाद देखिए अगर आपको ऊपर के सिर्फ पॉइंट चेंज करने हैं तो देखिए क्या कर सकते हैं आप, इन चारों पॉइंट्स को भी सिलेक्ट कर सकते हैं और इन चारों को भी मूव कर सकते हैं एक साथ। ऐसा कुछ नहीं है कि एक एक पॉइंट मूव करना है, चारों को भी एक साथ मूव कर सकते हैं। इस तरह का शेप आपको चाहिए या फिर ऊपर नीचे करना है आपको इस तरह से, तो ये भी कर सकते हैं। और अगर आपको स्केल करना है, इस पॉइंट्स को स्केल करना है तो स्केल करके एक्स एक्सिस में इन्हें कम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो एक एक पॉइंट करके भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो, इनको इस तरह से भी कर सकते हो। तो टू बाई टू का यहाँ पर ये काम है। रीसेट भी कर सकते हो, अगेन रीसेट करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन है रीसेट, तो ये रीसेट हो जाएगा, अपने ओरिजिनल साइज में वापस आ जाएगा। तो टू बाई टू यूज़ किया, मैं इसको राइट क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ। अब मैं थ्री बाई थ्री का यूज़ करता हूँ, F F D three by three. तो इसमें देखिए तीन तीन पॉइंट आपको नज़र आएंगे। ये ऑरेंज ऑरेंज हो गया है दोनों शेप्स, तो मैं यहाँ पर इसको ब्लू कर लेता हूँ। देखिए अब कुछ नज़र आ रहा होगा, इसको भी ऑफ कर देता हूँ। अब देखिए ठीक से आपको नज़र आ रहा होगा, इसमें पॉइंट्स नज़र आ रहे होंगे। तो यही पॉइंट्स हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। इन पॉइंट्स को जितने ज़्यादा पॉइंट हो, होंगे उतने ज़्यादा हम उसे, अ, कंट्रोल कर पाएंगे। कंट्रोल पॉइंट्स यहाँ पर एक पॉइंट को सिलेक्ट करके अब हम मूव कर सकते हैं इसे, तो एक ही पॉइंट देखिए मूव होगा। दूसरे पॉइंट को कहीं दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, तीसरे पॉइंट को कहीं तीसरी जगह मूव कर सकते हैं। देखिए इस तरह का शेप हमें मिल गया है इजीली। तो ये बेनिफिट होता है, जितने कंट्रोल पॉइंट होंगे उतने ज़्यादा हम इसको मॉडिफाई कर पाएंगे। इनको इस तरह से भी हम स्केल भी कर पाएंगे, यहाँ से स्केल, तो देखिए ये कर्व में भी आ रहा है, राउंड हो जा रहा है। इसी तरह फोर बाय फोर लेंगे तो और भी ज़्यादा हम इसे कंट्रोल कर पाएंगे। इसको अगेन डिलीट करता हूँ, F F D four by four, four by four में और भी अच्छी तरह से आप इसे कंट्रोल कर पाएंगे। इसके लैटिस कंट्रोल पॉइंट्स आप एक को मूव कर सकते हो, देखिए ये राउंड में कन्वर्ट हो जाएगा।
ये आ गया। तो किसी तरह का कर्व वगैरह आपको चाहिए तो आप इसे ले सकते हैं, एफ एफ डी मॉडिफायर। अब लास्ट एक मॉडिफायर मैं बताना चाहूँगा आपको, जो कि है यहाँ पर turbo smooth, turbo smooth modifier. तो टर्बो स्मूथ मॉडिफायर को यूज़ करने के लिए सबसे पहले तो हम एक बॉक्स बनाएंगे, यहाँ पर इसके सेगमेंट्स बिल्कुल कम कर देंगे। ओके, ये टर्बो स्मूथ इसमें हमें अप्लाई करना है। टर्बो स्मूथ से क्या होता है कि कोई भी हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं उसके एजेस जो है स्मूथ हो जाएंगे। तो कोई भी आपने शेप बनाया है उसको अगर आपको स्मूथ करना है, उसके एजेस को स्मूथ करना है तो टर्बो स्मूथ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर, अ, जाइए, यहाँ पर टी दबाइए, यहाँ पर टर्बो स्मूथ एक ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है। देखिए, देखिए ये टर्बो स्मूथ करते ही हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो राउंड हो गया है, मतलब स्मूथ हो गया है। अब यहाँ पर कितना स्मूथ करना है उस वो डिपेंड करता है कि आपने इटरेशंस यहाँ पर कितने लिए हुए हैं। तो वन इटरेशन कम स्मूथ होगा, टू इटरेशन में और भी ज़्यादा स्मूथ होगा, और यहाँ पर ज़्यादा भी कर सकते हो इसमें। तो जितना ज़्यादा करोगे उतने ज़्यादा यहाँ पर पॉलीगॉन्स बनेंगे और उतना ही ज़्यादा ऑब्जेक्ट आपका स्मूथ होता जाएगा। तो जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है वो हमारा राउंड हो गया है क्योंकि इसको हमने स्मूथ कर दिया है। इसी तरह अगर आपको इतना स्मूथ नहीं करना है, इतना ज़्यादा स्मूथ नहीं करना है, तब आपको क्या करना होगा, तो तब आपको इस बॉक्स में जो है वो यहाँ पर कुछ सेगमेंट्स रखने पड़ेंगे। अगर मैं यहाँ पर सेगमेंट्स रखता हूँ, चार चार सेगमेंट्स रखता हूँ इसमें, तो अब देखिए अब चार सेगमेंट रखने पर हमारा स्मूथ जो है वो लिमिट हो जाएगा। लिमिट कैसे, तो इस सेगमेंट तक लिमिट हो जाएगा, ये जो कॉर्नर है इस सेगमेंट तक ही राउंड होगा। तो अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर, अ, टर्बो स्मूथ अप्लाई करता हूँ, टर्बो स्मूथ, तो देखिए, देखिए हमारा यहाँ पर जो स्मूथनेस है वो लिमिट हो गया, हमारा रेक्टेंगुलर शेप यहाँ पर बरकरार रहा और हमारा एजेस जो है वो सिर्फ स्मूथ हुए यहाँ पर। तो यहाँ पर आप इटरेशन ज़्यादा भी रख सकते हो और भी ज़्यादा अगर आपको स्मूथ चाहिए। तो कई बार क्या होता है, बहुत सारे शेप्स बनाकर हम उसे स्मूथ करते हैं ताकि वो अप उसकी ओरिजिनल शेप में आ जाए। तो इसकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है हमें, खासकर INTERIOR ऑब्जेक्ट्स बनाने में। अब एक चीज़ और मैं यहाँ पर दिखाना चाहूँगा आपको, अगर आप इसको अच्छे से और लिमिट करना चाहते हो तो बॉक्स को यहाँ पर मॉडिफाई करके इसमें और भी सेगमेंट्स ऐड कर दीजिए। तो ये जो सेगमेंट, ये जो डिस्टेंस होगा वो जितना नज़दीक होगा इसके, उतना ज़्यादा ये लिमिट हो जाएगा, हमारा जो स्मूथनेस है वो उतना ज़्यादा लिमिटेड हो जाएगा। तो अब बहुत ही कम इसमें स्मूथनेस अप्लाई होगी कॉर्नर्स में। टर्बो स्मूथ, देखिए ये बहुत ही ज़्यादा कम अप्लाई हुई। अब इसको आप इटरेशंस को बढ़ा भी सकते हो, वैसे ज़रूरत नहीं है।
F4, तो देखिए ये स्मूथ हो गया। इसी तरह कोई भी शेप होगा आपका वो स्मूथ कर सकते हैं बाय यूजिंग टर्बो स्मूथ। तो मॉडिफायर्स हमने अच्छे से देख लिया है। अब जो है हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन देखने जा रहे हैं जिसका नाम है एडिटेबल पॉली। इस ऑप्शन को आप अच्छे से सीख लीजिए। अगर हम कोई भी 3D ऑब्जेक्ट बनाते हैं, 3D प्लान बनाते हैं, आर्किटेक्चरल प्लान बनाते हैं, तो इसी ऑप्शन का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं जिसका नाम है एडिटेबल पॉली। ओके, तो चलिए देखते हैं एडिटेबल पॉली का हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बॉक्स बना लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हम जब बॉक्स बनाते हैं तो F4 प्रेस करते हैं। F4 प्रेस करके हमें यहाँ पर इसके लाइंस नज़र आते हैं। इसे हम लोग सेगमेंट्स बोल सकते हैं। ओके, तो इसे सेगमेंट्स बोलते हैं। जो लाइंस आपको नजर आ रहे हैं इन्हें सेगमेंट्स बोलते हैं। और पहले भी मैं आपको बता चुका हूं कि इन लाइंस के बीच का जो एरिया आपको नजर आ रहा है इसे हम लोग पॉलीगॉन बोलते हैं। ये एक पॉलीगॉन, दो पॉलीगॉन, तीन पॉलीगॉन्स, ये पॉलीगॉन्स हैं। इनकी क्वांटिटी हम यहाँ से क-, यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं कि हमें कितने पॉलीगॉन्स चाहिए। ये सारी चीज़ें यहाँ से हम डिसाइड कर सकते हैं। सिंगल पॉलीगॉन रखेंगे तो देखिए यहाँ पर सिंगल आएगा। तो देखिए इसमें सिर्फ एक पॉलीगॉन यहाँ पर है, एक पॉलीगॉन यहाँ पर है, एक पॉलीगॉन ऊपर है। तो इन पॉलीगॉन्स को डिवाइड करने के लिए हम इन सेगमेंट्स को ऐड करते हैं। जैसे ये एक सिंगल पॉलीगॉन था, इसको हमने डबल में कन्वर्ट कर दिया तो ये दो पॉलीगॉन्स हो गए। अगर हम इसको और एक करेंगे तो यहाँ पर पॉलीगॉन्स को हमने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने बना लिया है। अब राइट क्लिक करता हूं मैं यहाँ पर एग्जिट होने के लिए। अब मैं इसमें इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूंगा, राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पर convert to editable poly option पे क्लिक करूंगा। तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये एडिटेबल पॉली मतलब जिस पॉलीगॉन को हम लोग एडिट कर सकते हैं। अभी तो हम इस पॉलीगॉन को एडिट नहीं कर सकते क्योंकि मॉडिफाई में जाने पे ये बॉक्स को एडिट कर सकते हैं, हम बस बॉक्स को मॉडिफाई कर सकते हैं। अभी हम फिलहाल पॉलीगॉन्स को मॉडिफाई नहीं कर सकते, मगर जब हम राइट क्लिक करते हैं, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली करते हैं इसे, तब हम इसके पॉलीगॉन्स को भी मॉडिफाई कर सकते हैं। याद रखिए कि यहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर मॉडिफाई में जाकर मॉडिफायर लिस्ट से भी आप यहाँ पर एडिटेबल पॉली यूज़ कर सकते हो। एडिटेबल पॉली देखिए एडिट पॉली ऑप्शन यहाँ पर नजर आएगा, एडिट पॉली, या फिर राइट क्लिक कीजिए और कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली। एक चीज़ याद रखिए कि कोई भी मॉडिफायर अगर आपको क्विकली यूज़ करना है तो उसके शॉर्टकट्स आप यहाँ पर डिस्प्ले में ऐड कर सकते हो। कैसे? इस ऑप्शन पे जाना है, कॉन्फ़िगर मॉडिफायर सेट, यहाँ पर शो बटन्स करना है आपको। शो बटन्स करते ही कुछ आपको देखिए मॉडिफायर के शॉर्टकट बटन्स यहाँ पर नजर आएंगे, मगर ये बटन्स हमारे कोई काम के नहीं है, हम दूसरे बटन्स यहाँ पर सेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे? यहाँ पर जाना है, कॉन्फ़िगर मॉडिफायर सेट पर क्लिक करेंगे, ये देखिए आ गया। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो जो मॉडिफायर आपके काम के हैं वो यहाँ पर आप सेट कर सकते हो। जैसे कि बेंड मॉडिफायर पे डबल क्लिक, ये ऐड हो गया।
टोटल नंबर ऑफ बटन यहाँ पर सिक्स कर देता हूँ मैं, आप ज़्यादा भी रख सकते हो, मगर मैं यहाँ पर सिक्स कर देता हूँ बटन्स, जितने ज़रूरत है उतने। बिवेल भी कभी-कभी यूज़ होता है हमारा। F F D three by three रख देता हूँ मैं, एक्सट्रूड मॉडिफायर रख देता हूँ यूज़ करने के लिए। और यहाँ पर मिरर वगैरह है तो यहाँ पर यू वी डब्ल्यू मैप एक बार बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, यू वी डब्ल्यू मैप, इसको भी रख सकते हैं। और शेल मॉडिफायर का यूज़ करते हैं हम, डबल क्लिक। तो ये सिक्स बटन्स मैंने ऐड कर दिए, एक्स्ट्रा और भी ऐड कर सकते हो बटन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए यहाँ पर छः बटन्स हमारे ऐड हो गए हैं। तो यहाँ से शॉर्टकटली, शॉर्टकट भी आप यूज़ कर सकते हो डायरेक्टली। तो अभी हम एडिटेबल पॉली अप्लाई करेंगे इसमें, तो देखिए क्या चेंजेस आएगा। राइट क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली। देखिए एडिटेबल पॉली करते ही हम यहाँ पर मॉडिफाई पैनल पे आ गए और मॉडिफाई पैनल पे हमें कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस देखिए यहाँ पर मिल रहे हैं। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर इस डिस्प्ले को थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि हमें ये ऑप्शंस अच्छे से नज़र आए। देखिए लिस्ट अगर ज़्यादा लंबी होगी तो इस तरह से आप इसको ड्रैग करके बड़ा कर सकते हो ताकि यहाँ पर भी हम कुछ ऑप्शन यूज़ कर पाएँ और यहाँ पर भी कुछ ऑप्शंस यूज़ कर पाएँ। तो अब इस लिस्ट में देखिए बहुत सारे एडवांस ऑप्शन आ गए। जो बॉक्स के ऑप्शंस थे यहाँ पर वो गायब हो गए हैं। बॉक्स में विड्थ, हाइट वगैरह के ऑप्शंस यहाँ पर गायब हो गए हैं। अब एक्स्ट्रा एडवांस ऑप्शन क्या आए हैं देखिए यहाँ पर, सबसे पहले तो सिलेक्शन मेथड्स यहाँ पर आ गए हैं। तो सिलेक्शन मेथड यहाँ पर भी देख सकते हो या फिर एडिटेबल पॉली में इस एरो पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी vertex, edge, border, polygon and element, ये सारे ऑप्शन यहाँ पर भी मिल रहे हैं। ये ऑप्शन हम पहले भी देख चुके हैं हमारे टू डी शेप्स में। टू डी शेप में हम अगर करते थे तो टू डी शेप के पॉइंट्स दिखाते थे, वर्टेक्स दिखाते थे, उसी तरह का ऑप्शन ये भी है। तो सिलेक्शन मेथड देखिए क्या क्या है यहाँ पर। फर्स्ट ऑप्शन, इसको भी वन टू थ्री फोर फाइव से आप यूज कर सकते हो। वन करेंगे तो ये फर्स्ट ऑप्शन वर्टेक्स सिलेक्ट होंगे, टू प्रेस करेंगे तो एज सिलेक्ट होगा, थ्री प्रेस करेंगे तो बॉर्डर सिलेक्ट होगा, फोर प्रेस करेंगे तो पॉलीगॉन एंड फाइव प्रेस करेंगे तो एलिमेंट सिलेक्ट होगा। तो ये सिलेक्शन मेथड है। अगर आप पॉइंट्स को सिलेक्ट करना चाहते हो तो वन प्रेस कीजिए, ये फर्स्ट ऑप्शन वर्टेक्स। ओके, तो वर्टेक्स यहां से भी सिलेक्ट कर सकते हो और यहां से भी, या फिर वन टू थ्री शॉर्टकट है। तो यहां पर वर्टेक्स है, यहां पर इस पर क्लिक कीजिए। आप क्या कर सकते हो देखिए यहां पर आपको ब्लू ब्लू पॉइंट्स नजर आ रहे होंगे आपके बॉक्स के ऊपर। इन पॉइंट्स को अब आप सिलेक्ट कर सकते हो और इसे मूव भी कर सकते हो, जैसा एफ एफ डी में, एफ एफ डी में हम करते थे उसी तरह का। देखिए इसका शेप हम चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से किसी भी पॉइंट को ले सकते हो, उनको मूव कर सकते हो इसके शेप को चेंज करने के लिए। आप चाहो तो दो या दो से ज़्यादा भी कर सकते हो सिलेक्ट, इस तरह से, इस तरह से।
ये देखिए, इसको आप मूव भी कर सकते हो। तो शेप ये चेंज कर सकते हो आप। देखिए, इसको हमने तीन सेगमेंट में डिवाइड किया था, इसलिए यहाँ पर तीन सेगमेंट ही यहाँ पर हम लोग मॉडिफाई कर पा रहे हैं, ठीक है। तो अगर ज़्यादा आपको मॉडिफिकेशन चाहिए तो ज़्यादा आपको यहाँ पर सेगमेंट्स ऐड करने होंगे। यहाँ कंट्रोल पॉइंट जैसे हमें मिलते थे उसी तरह के कंट्रोल पॉइंट्स इसमें भी हमें मिल रहे हैं, और इनके बीच का जो है ये पॉलीगॉन है, ओके। तो ये हमारा हो गया, कंट्रोल जेड कर लेता हूँ। तो ये पॉइंट्स को सिलेक्ट करके मॉडिफाई करने के लिए। दूसरा है यहाँ पर देखिए एज ऑप्शन, टू प्रेस करने से आप ले सकते हो। तो एज जो ऑप्शन है, एज लेकर यहाँ पर क्लिक कर सकते हो, सिलेक्ट देखिए, अब इसको मूव भी कर सकते हो। इस तरह से लाइन को आप क्लिक करके मूव कर सकते हो, किसी भी एज को या फिर लाइन को, इस तरह से, इस तरह से एज को सिलेक्ट कर सकते हो। तो लाइन को अगर सिलेक्ट करके मूव करना है, मॉडिफाई करना है, तो आप यहाँ पर ये दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। तीसरा बॉर्डर, बॉर्डर यहाँ पर क्या है कि बॉर्डर यहाँ पर है ही नहीं फिलहाल, तो बॉर्डर हम मैं बाद में बताऊंगा, पहले पॉलीगॉन देख लेते हैं। तो पॉलीगॉन में पे मैं क्लिक करता हूँ। पॉलीगॉन मैंने क्या बताया था, ये जो बीच के शेप्स नज़र आ रहे हैं इसे हम पॉलीगॉन कहते हैं, ठीक है। तो कॉर्नर के जो पॉइंट हैं उन्हें हम वर्टेक्स बोलते हैं, और जो लाइंस हैं उन्हें हम एज बोलते हैं, और बीच के जो पैनल्स हैं उन्हें हम पॉलीगॉन बोलते हैं। इन पॉलीगॉन्स को भी आप सिलेक्ट करके इस तरह से मूव कर सकते हो, फुल पॉलीगॉन को सिलेक्ट करके इस तरह से मूव कर सकते हो, ओके। और अगर यहाँ पर आप शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करते हो, देखिए शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड, तो इसे एक्सट्रूड भी कर सकते हो इस तरह से, एक बार extrude, again extrude, again shift press, इस तरह से एक्सट्रूड भी कर सकते हो और इसको डिडक्ट कम भी कर सकते हो। देखिए इस तरह से। ये जनरली मुझे लगता है कि ऑप्शन 2022 में ऐड हुआ है, 3ds Max 2022, extrude and ये प्रेस पुल जैसा ऑप्शन है। autocad को अगर आपने यूज़ किया होगा तो प्रेस पुल जिस तरह का होता है उस तरह का ऑप्शन ये दिया गया है। इसमें आप मटेरियल रिमूव भी कर सकते हो और ऐड भी कर सकते हो। देखिए रिमूव हो गया पूरी तरह से। तो शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके इस तरह से आप इसको ऐड कर सकते हो, कहीं भी किसी भी डायरेक्शन में एक्सट्रूड कर सकते हो, ओके। ये आ गया। और इसको कम करना है, शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड कम भी कर सकते हो। ये 2022 में ऑप्शन ऐड किया गया है। अगर आप 2020 से ओल्डर, 22 से ओल्डर अगर आप यूज़ कर रहे हो 3ds max, तो आपको ये ऑप्शन देखने नहीं मिलेगा। आप अगर शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करोगे तो आपका क्लोन एक्टिवेट हो जाएगा, जो हमने क्लोन किया हुआ था शिफ्ट प्रेस एंड ड्रैग करके, वो एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। तो इसके लिए लेटेस्ट वर्जन यूज़ करने का ट्राई कीजिए। लेटेस्ट ऑप्शन ये वाला बहुत ही एडवांस ऑप्शन है और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शन है, इससे आपका काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये पॉलीगॉन हो गया हमारा। पॉलीगॉन को किसी भी डायरेक्शन में हम शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके इसे मूव कर सकते हैं, या फिर सिंपली शिफ्ट नहीं करेंगे तो इस तरह से भी आप मूव कर सकते हो पॉलीगॉन को।
ओके, किसी भी डायरेक्शन में ये आ गया। इसको पॉलीगॉन को रोटेट भी कर सकते हो, याद रखिए। इस पॉलीगॉन को अगर ई प्रेस करते हैं तो इस पॉलीगॉन को आप रोटेट भी कर सकते हो, और अगर स्केल करना है आर प्रेस करके इस पॉलीगॉन को स्केल भी कर सकते हो। यही सेम आप एज के साथ भी कर सकते हो। एज अगर कोई सिलेक्ट करते हो तो उसे भी आप इस यहाँ पर इसको कम ज़्यादा कर सकते हो, स्केल कर सकते हो इन्हें भी। तो ये सभी चीज़ें इस पर अप्लाई होंगी। तो ये पॉलीगॉन है, किसी भी पॉलीगॉन को सिलेक्ट करके मूव, रोटेट या स्केल कर सकते हो। तीसरा है एलिमेंट, सॉरी चौथा है यहाँ पर एलिमेंट। एलिमेंट से पूरा ऑब्जेक्ट सिलेक्ट होगा, इसका ज़्यादातर यूज़ नहीं होता। पूरा ऑब्जेक्ट अगर सिलेक्ट करना है, मूव करना है या डिलीट करना है तो आप एलिमेंट का यूज़ कर सकते हो। ये जैसा कि ये एक्स्ट्रा ऑप्शन हो गया है तो ऑब्जेक्ट हो गया तो इसको डिलीट कर देंगे, तो ये हमारा एलिमेंट ऑप्शन से होगा। ठीक है, तो पॉलीगॉन हो गया। अब पॉलीगॉन में देखिए, पॉलीगॉन को अगर ये पॉलीगॉन मैं डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पर ये डिलीट कर दिया तो अंदर का ब्लैक हमें नजर आ रहा है पोर्शन। तो अब हम यहाँ पर देखिए पॉलीगॉन जैसे डिलीट करते हैं, अंदर से पूरी तरह से ये हॉलो रहता है। ओके, ओनली ऊपर से ये दिखता है सॉलिड, बट अंदर से पूरी तरह से हॉलो रहता है ये ऑब्जेक्ट। तो अब यहाँ पर बॉर्डर का भी यूज़ कर सकते हो, बॉर्डर, बॉर्डर लेके इस बॉर्डर को सिलेक्ट कर सकते हो। देखिए ये बॉर्डर सिलेक्ट हो गया, इसे हम बॉर्डर कहते हैं। तो इस तरह के पोर्शन को सिलेक्ट करने के लिए आपको बॉर्डर का यूज़ करना पड़ेगा। एज करेंगे तो एक सिंगल एज सिलेक्ट होगा, बॉर्डर करेंगे पूरा बॉर्डर सिलेक्ट हो जाएगा शॉर्टकट में। तो ये बॉर्डर आएगा, और बॉर्डर का दूसरी जगह हम कहीं यूज़ नहीं कर सकते। इसी तरह का ओपन शेप होगा तभी बॉर्डर सिलेक्ट होगा। ये बॉर्डर नहीं है, ये सब बॉर्डर नहीं है, सिलेक्ट नहीं होंगे, ये सब बॉर्डर नहीं है। अगर पॉलीगॉन डिलीट होता है, हॉलो रहता है, ये बॉर्डर हो गया। ठीक है, तो बॉर्डर ऑप्शन देख लिया, ये सभी सिलेक्शन ऑप्शन हमने यहाँ पर देख लिए हैं। और भी कुछ सिलेक्शन ऑप्शन है, रिंग एंड लूप, इसका भी यूज़ बहुत बार करते हैं हम लोग सिलेक्शन के लिए जनरली। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर हम्म, कोई शेप हमारे पास, जैसे कि मैंने एक एज यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ, टू प्रेस करता हूँ अपने कीबोर्ड से और एक सिंगल एज सिलेक्ट करता हूँ, और यहाँ पर मैं करता हूँ लूप। लूप करने से देखिए क्या हो जाएगा, ये पूरा यहाँ से लेकर ये एज और ये एज और ये जितने कनेक्टेड एजेस हैं वो पूरा एज सिलेक्ट हो गया। उसी तरह अगर मैं यहाँ पर एक एज सिलेक्ट करता हूँ ये बॉर्डर वाला और लूप करता हूँ तो ये पूरा यहाँ से ये पूरा लूप सिलेक्ट हो जाएगा। ओके, और अगर मैं यहाँ पर एक को सिलेक्ट करता हूँ इस तरह से और रिंग करता हूँ, रिंग करने से क्या होगा, इसके अराउंड के जितने एजेस होंगे सिलेक्ट हो जाएंगे। रिंग करता हूँ तो रिंग में देखिए ये एक हुआ, ये एक हुआ, ये एक हुआ और ये एक एज सिलेक्ट हो गया है। तो सिलेक्शन ऑप्शन है, एजेस को सिलेक्ट कर सकते हो इसका यूज करके आप रिंग एंड लूप के थ्रू।
तो ये भी ऑप्शन यूज़ होते हैं, याद रखिए इन सबको भी ज़रूरी है। अब उसके बाद मेन यहाँ पर एडिट एजेस इसका ऑप्शन आता है और इसी से हम लोग सबसे ज़्यादा अपने शेप्स को बनाते हैं। बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। यहाँ पर जो भी नज़र आ रहा है आपको extrude, weld, chamfer, bridge, connect, ये सारे ऑप्शन बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। क्रिएट शेप फ्रॉम सिलेक्शन, और यहाँ पर नीचे अगर देखेंगे तो यहाँ पर attach, detach, create, cut, split, slice plane, ये सब का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम लोग। तो इनको अच्छे से सीख लीजिए आप। चलिए देखते हैं इनको कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं ये तो शेप हमारा ख़राब हो गया है तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। एक अगेन मैं बॉक्स लूँगा यहाँ पर और इसके सेगमेंट्स मैं फ़िलहाल ज़ीरो कर वन कर देता हूँ, sorry one, single single polygon हर तरफ है। अब इसमें राइट क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली। अब एडिटेबल पॉली अप्लाई करने से यहाँ पर देखिए सारे ऑप्शन हमें मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें पॉलीगॉन लेना होगा। अब पॉलीगॉन लेते ही ये ऑप्शंस एक्टिवेट हो जाएंगे। दूसरे ऑप्शंस देखिए, अगर हम एज लेते हैं तो ज़्यादा ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे, या फिर आप वर्टेक्स लेते हो तो और भी कम ऑप्शन मिलेंगे, मगर पॉलीगॉन में सबसे ज़्यादा ऑप्शन मिलेंगे आपको। अब क्या-क्या ऑप्शन है देखिए पॉलीगॉन में। सबसे पहला तो एक्सट्रूड, एक्सट्रूड ऑप्शन। तो कोई भी पॉलीगॉन सिलेक्ट कीजिए और आप उसे एक्सट्रूड कर सकते हैं। बटन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर इस पॉलीगॉन पे क्लिक करके ड्रैग कीजिए आगे की तरफ, और पीछे की तरफ करना है तो पीछे की तरफ ड्रैग कीजिए। तो ये देखिए रिमूव नहीं हो रहा है मटेरियल, अंदर की तरफ मटेरियल जा रहा है। ओके, तो कंट्रोल जेड करता हूँ मैं इसे, तो ऊपर की तरफ ये ऐड हो जाएगा। अगेन करेंगे, एक सेगमेंट लेकर अगेन ऐड होगा, अगेन करेंगे अगेन ऐड हो जाएगा, अगेन क्लिक करेंगे अगेन ऐड हो जाएगा। यही ऑप्शन हम शिफ्ट कर प्रेस एंड होल्ड करके भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया आपको। तो इस तरह से आप यहाँ पर एक्सट्रूड कर सकते हैं किसी भी फेसेस को। यहाँ से ये वाले अब सेगमेंट बन गए हैं, इन्हें भी आप अलग से एक्सट्रूड कर सकते हो। ये वाला सेगमेंट है, इसे भी आप अलग से एक्सट्रूड। तो जो भी पॉलीगॉन्स बनेंगे उन्हें आप इजीली एक्सट्रूड का यूज़ करके एक्सट्रूड कर पाएंगे। जैसे प्रेस पुल होता है सेम उसी तरह। पॉलीगॉन्स होना ज़रूरी है यहाँ पर, यहाँ से इस तरह से, यहाँ से फिर इस तरह से। ओके, तो ये तो एक्सट्रूड हम क्लिक करके ड्रैग कर रहे हैं, ठीक है, मगर हम वैल्यू के साथ भी यहाँ पर ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। इसको वैल्यू के साथ कैसे करेंगे, तो यहाँ पर एक्सट्रूड में देखिए एक विंडो नज़र आ रहा है। तो विंडो पे अगर आप क्लिक करते हो, इस पॉलीगॉन पे सिलेक्ट कीजिए, इस विंडो पे क्लिक कीजिए, तो यहाँ पर एक देखिए ऑप्शंस आपको एक्सट्रूड के मिल जाएंगे। तो यहाँ पर पहला तो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर तीन टाइप से इन्हें आप कर सकते हो। Local normal, generally local normal करते हैं हम लोग, लोकल नॉर्मल ग्रुप या फिर बाय पॉलीगॉन। तो ये वाला मैं बाद में आपको समझा दूंगा कैसे करना है। मगर यहाँ पर आप वैल्यू के साथ भी एक्सट्रूड कर सकते हो, जैसे मुझे, या फिर आप यहाँ पर लोकल नॉर्मल करेंगे तब भी हो रहा है यहाँ पर, और अगर यहाँ पर थर्ड बाय पॉलीगॉन कर देंगे तो भी यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। थोड़ा सा प्रॉब्लम आ गया था तो फिनिश कर देंगे। यहाँ पर देखिए इस तरह से एक्सट्रूड कीजिए, प्लस भी कर सकते हो, एक और सेगमेंट चाहिए आपको, अगर पाँच फीट हो गया, दस फीट हो गया, प्लस कर सकते हो। तो इस तरह से आप जितना चाहिए उतना एक्सट्रूड ये वैल्यू के साथ कर सकते हो। राइट क्लिक करके भी ये ऑप्शंस आ जाते हैं, राइट क्लिक एक्सट्रूड, और यहाँ पर विंडो भी है, एक्सट्रूड एंड विंडो, बिवेल भी यहाँ पर है, इंसेट भी है, सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर इंसेट दिखाता हूँ आपको, इंसेट से क्या होता है। तो मैं पॉलीगॉन सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पे इंसेट करूँगा। तो इंसेट में भी विंडो का ही जनरली हम लोग यूज़ करते हैं। ये विंडो ले लेते हैं हम, विंडो का क्लिक करेंगे और इसकी वैल्यू हम बढ़ाएंगे। तो इंसेट से देखो पॉलीगॉन की साइज़ जो है वो कम हो जाती है, पॉलीगॉन की साइज़ कम हो गई, और प्लस करेंगे और कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस पॉलीगॉन को हमने डिवाइड कर दिया, छोटा कर दिया। अब इसे अगेन हम एक्सट्रूड अलग से कर सकते हैं, जैसे कि ये कंट्रोल, ये, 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 इन सब पॉलीगॉन को सिलेक्ट करके अलग से एक्सट्रूड कर सकते हैं। ओके, ये देखिए इस तरह से प्लस भी कर सकते हैं इसमें। अब प्लस करके यहाँ पर इंसेट, इनका भी इंसेट ले सकते हो आप, इंसेट, इसकी वैल्यू थोड़ी कम करनी पड़ेगी। ये देखिए यहाँ पर थोड़ा देखते हैं बाय पॉलीगॉन, ओके इसका भी इंसेट हो गया। अब यहाँ पर इंसेट होने के बाद इसको भी एक्सट्रूड कर सकते हैं हम, फिनिश। ये देखिए किस तरह का शेप क्रिएट हो गया। तो इंसेट करके इस तरह से आप इसे एक्सट्रूड कर पाएंगे। अब दिखाता हूं मैं आपको यहाँ पर बिवेल ऑप्शन। तो सिंपल मैं इसको फ़िलहाल इंसेट कर लेता हूँ एक, ये इंसेट आ गया, फिनिश। अब इसमें हम अगेन बिवेल कर देंगे। तो बिवेल से देखिए इसको दो डायरेक्शन में आप एक्सट्रूड कर पाएंगे। एक तो यहाँ पर एक्सट्रूड, एक्सट्रूड कितना करना है, दूसरा है कि इसको टेपर कितना देना है आपको, टेपरनेस। तो टेपरनेस भी आप कंट्रोल कर पाएंगे। कभी-कभी डोर्स में पैनल्स इस तरह के होते हैं बहुत जगह, तो ये आ गया, ये आ गया। इसको अगेन इंसेट करता हूँ, कम करते हैं वैल्यू, फिनिश करते हैं। देखिए ये आ गया। अब इसको अगेन मैं यहाँ पर बिवेल कर देता हूँ, अंदर की तरफ बिवेल करेंगे इस बार।
देखिए किस तरह का शेप आ गया है। थोड़ा सा मैं स्टैंडर्ड की जगह थोड़ा सा हाई क्वालिटी कर देता हूँ ताकि शेप जो है अच्छे से दिखाई दे। देख रहे हैं, तो ये बीवेल का काम है। बीवेल से आप एक्सट्रूड प्लस टेपर दोनों कर सकते हो, एक्सट्रूड प्लस टेपरनेस दोनों कंट्रोल कर सकते हो। ये इसके एक्सट्रूड के टाइप है, normal by polygon. Multiple polygons को अगर आप एक्सट्रूड करते हो तो ये काम आता है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक और प्लेन ले लेता हूँ और प्लेन में थोड़े सेगमेंट्स में कम कर देता हूँ। Okay, right click, convert to editable poly. High quality को ऑफ स्टैंडर्ड कर देता हूँ मैं अब, या फिर परफॉर्मेंस भी रख सकते हो, नो प्रॉब्लम। परफॉर्मेंस ग्रे में आपका नज़र आएगा, कलर में ही चाहिए मुझे। तो अब मैं इधर एडिटेबल पॉली में पॉलीगॉन ले लेता हूँ और एक एक पॉलीगॉन सबको सिलेक्ट करता हूँ। ओके, सबको पॉलीगॉन, मैंने छः पॉलीगॉन्स यहाँ पर सिलेक्ट किए। अब इसको मैं बिवेल करता हूँ, देखिए बिवेल में क्या होगा। ये आ गया बिवेल, ये आ गया उसका टेपरनेस। ये देखिए ग्रुप में टेपर हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ से ग्रुप लिया हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पर बाय पॉलीगॉन करूँगा तो एक एक पॉलीगॉन का अलग अलग से कंट्रोल होगा। ये देखिए सारे पॉलीगॉन्स का अलग अलग कंट्रोल कर सकते हैं हम लोग। तो ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता है इस तरह से। यस कर देंगे, इसको इंसेट करते हैं। इसमें भी दो ऑप्शन है, बाय पॉलीगॉन और ग्रुप, दोनों में ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ रहा है इसमें। इंसेट कर दिया। इसमें अगेन मैं एक्सट्रूड या फिर एक्सट्रूड कर सकता हूँ। एक्सट्रूड में भी बाय पॉलीगॉन वगैरह है। ये धीरे धीरे जैसे जैसे आप 3ds max use करोगे ये सारे ऑप्शंस आपको यूज़ होंगे, पता चल जाएगा इनका कैसे यूज़ करना है। ये देखिए इस तरह का हमने कर दिया है। तो हमने एक्सट्रूड, बिवेल एंड इंसेट देख लिया है। अब ब्रिज देखेंगे। ब्रिज ऑप्शन का कैसे यूज़ होगा, तो अगर मुझे जैसे हमारे पास यहाँ पर दो पॉलीगॉन्स हैं, यहाँ पर एक पॉलीगॉन है और यहाँ पर एक पॉलीगॉन है, दोनों को कनेक्ट करना है तो हम यहाँ पर ब्रिज का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ मैं और पॉलीगॉन ले लेता हूँ, इस पॉलीगॉन को सिलेक्ट और कंट्रोल प्रेस करके इस पॉलीगॉन को सिलेक्ट, दोनों पॉलीगॉन सिलेक्ट हो गए। अब दोनों को ब्रिज कर दूंगा, यहाँ पर ब्रिज, देखिए दोनों पॉलीगॉन्स एक दूसरे से कनेक्ट हो गए और एक हमारा नया शेप क्रिएट हो गया। इसमें भी कुछ है कि सेगमेंट्स वगैरह एक्स्ट्रा अगर बीच में चाहिए तो आप ऐड कर सकते हो। इसमें अगर आप कर्व वगैरह ऐड करना चाहते हो, इसको कम करना चाहते हो ब्रिज को, डायमीटर बीच का, ज़्यादा सेगमेंट कर्व आपको चाहिए, कर्व में भी ऐड कर सकते हो। ये सारे ऑप्शन भी दिए गए हैं इसमें। तो इन सबको आप एक एक करके कर्व को भी कंट्रोल कर सकते हो, इसकी लिमिट दे सकते हो। ये सारी चीज़ें हैं।
इसको रोटेट भी कर सकते हो आप, ट्विस्ट भी कर सकते हो। ओके, तो ब्रिज ऑप्शन करके आप दो पॉलीगॉन्स को कनेक्ट कर सकते हो। उसी तरह ये वाला और, अ, ये वाला कंट्रोल प्रेस करके इन दोनों को ब्रिज कर सकते हैं हम। इसमें भी बहुत सारे वैल्यूज़ हैं, इनको भी आप अगर सेगमेंट नहीं चाहिए नहीं रख सकते। फिनिश, सिंपल स्ट्रेट में ये ब्रिज हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। तो ये ब्रिज हो गया। अब फ्लिप ऑप्शन, फ्लिप क्या होता है कि कोई भी पॉलीगॉन अगर आप सिलेक्ट करते हो, उसको फ्लिप करते हो तो उल्टा हो जाएगा, नीचे की साइड ऊपर, जनरली अंदर की साइड ब्लैक होती है, तो कोई पॉलीगॉन अगर उल्टा हो गया आपके ऑब्जेक्ट में तो आप उसको फ्लिप करके सीधा कर सकते हो। ये सीधा पॉलीगॉन है और ये ब्लैक दिख रहा है मतलब ये उल्टा पॉलीगॉन है। तो ये उल्टा है तो उसको सिलेक्ट कीजिए, फ्लिप करके दूसरी साइड देखिए, ठीक है। कोई कोई पॉलीगॉन्स उल्टे हो जाते हैं कभी कभी, हम लोग जब ड्राइंग बनाते हैं तो कोई पॉलीगॉन्स उल्टे दिखते हैं, तो उनको सिलेक्ट करके फ्लिप कर सकते हो कभी भी। अब दूसरा यहाँ पर बाकी के ऑप्शन देख लेते हैं क्या क्या है। अटैच एंड डिटैच ऑप्शन, ये क्या है अटैच डिटैच? तो समझो मैं कोई पॉलीगॉन सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर डिटैच करता हूँ तो ये अलग हो जाएगा इस ऑब्जेक्ट से। डिटैच, एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाएगा। ओके, एक नया ऑब्जेक्ट आ गया, देखिए यहाँ पर, सॉरी ये सिलेक्ट ही नहीं होगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट हमने एडिट किया हुआ है, ये बड़ा ऑब्जेक्ट है। अब हमें क्रिएट में आना पड़ेगा, उसके बाद ये दूसरा ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसका देखिए, इसका पाइवोट जो है यहाँ पर है, तो ये पाइवोट यहाँ पर है तो कैसे चेंज करेंगे पाइवोट की लोकेशन? मैंने आपको बताया है यहाँ पर hierarchy tab, affect pivot only. आप सेंटर टू ऑब्जेक्ट कर देंगे, ऑब्जेक्ट के सेंटर में, तो ऑब्जेक्ट का सेंटर ऑब्जेक्ट यहाँ पर है। आप मूव करना चाहते हो कर सकते हो इसे, बट सेंटर टू ऑब्जेक्ट कर देंगे, affect close, affect pivot off कर देंगे। तो ये ऑब्जेक्ट ही अलग बन गया, ये ऑब्जेक्ट अलग, ये ऑब्जेक्ट अलग। तो ये डिटैच होता है, कोई भी शेप आप डिटैच कर सकते हो। इसको सिलेक्ट करता हूँ, अगेन मॉडिफाई में जाता हूँ, पॉलीगॉन सिलेक्ट करता हूँ, और हम एक को नहीं, समझो मुझे ज़्यादा पॉलीगॉन्स यहाँ पर डिटैच करने हैं, समझो मैं ऊपर का पूरा पोर्शन यहाँ पर डिटैच कर लेता हूँ। ये सारे पॉलीगॉन सिलेक्ट कर लिए और यहाँ पर डिटैच कर देता हूँ। डिटैच, ऑब्जेक्ट का नाम ओके कर देते हैं। अब ये सिलेक्ट नहीं होगा क्योंकि हमने इसको एडिट कर रखा है। जब तक ये एडिटेड रहेगा तब तक हम दूसरे ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे। सिलेक्शन मेथड पहले ऑफ कीजिए, आप इसको ऑफ कर दीजिए, अब आप सिलेक्ट कर सकते हो इसे। यहाँ पर सिलेक्शन मेथड ऑफ कर दीजिए, उसके बाद इसे सिलेक्ट कर सकते हो, इसके सेटिंग्स नज़र आएंगे। अब जो भी चेंजेस होंगे इसमें होंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे इसमें चेंजेस होंगे। मगर आप जब कोई भी ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करते हो, सिलेक्शन मेथड ऑन है, तो दूसरे ऑब्जेक्ट आपके सिलेक्ट नहीं होंगे। यहाँ पर सिर्फ इसी में जो भी सिलेक्ट होगा इसी में होगा, दूसरे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्ट अब अलग हो गया हमारा, इसका गिज्मो यहाँ पर आ गया है।
तो अब गिज्मो को मैं यहाँ पर affect pivot only, centre to object, affect pivot only off, ये आ गया हमारा। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट अलग हो गया इससे, तो ये डिटैच होता है। इसी तरह अटैच, अटैच क्या होगा, इसी ऑब्जेक्ट को अगेन इसके साथ अटैच करना है मुझे, एक साथ दोनों को रखना है, तो एक इसको सिलेक्ट और यहाँ पर जाऊँगा मैं अटैच, अटैच यहाँ पर है, अटैच कर दूंगा, इससे अटैच कर दूंगा, ख़त्म। ये दोनों अगेन अटैच हो गए, जिस पोजीशन में है उसी पोजीशन में, तो दोनों अगेन अटैच हो गए। दोनों को एक साथ हम मॉडिफाई कर सकते हैं, ये मॉडिफाई हो जाएंगे, दोनों को सिलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि दोनों अटैच हैं। तो कोई भी एक पॉलीगॉन या फिर उसमें से मल्टीपल पॉलीगॉन्स को आप अटैच या फिर डिटैच कर सकते हो। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना चाहूँगा जो 3ds max में काम करते वक्त या फिर एडवांस मॉडलिंग करते वक्त आपको बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला है। तो क्या करते हैं इसके लिए, देखिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ एज। अब एज में कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शन है, देखिए हमने पॉलीगॉन को एक्सट्रूड वगैरह तो कर लिया, मगर यहाँ पर भी एज में भी कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस क्या है देखिए। अगर मैं यहाँ पर किसी दो एज को क्लिक करता हूँ, जैसे कि टॉप कंट्रोल प्रेस करता हूँ, नीचे का भी सिलेक्ट करता हूँ, दोनों एज को सिलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पर देखिए कनेक्ट ऑप्शन है। तो कनेक्ट ऑप्शन अगर मैं यहाँ इसके विंडो में क्लिक करता हूँ, या आपको राइट क्लिक करके भी मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए connect option, right click and window, okay, इसमें भी आपको मिल जाएगा। तो कनेक्ट ऑप्शन से क्या होगा कि हम मैनुअली अपने हिसाब से जितने सेगमेंट्स हमें इसमें चाहिए वो ऐड कर सकते हैं, सिर्फ एक फेस में। देखिए यहाँ पर वन आ रहा है, यहाँ पर हम टू थ्री फोर, मीन्स ये पॉलीगॉन जो है ये हम अपने हिसाब से इसको डिवाइड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फोर पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया। इसी तरह कम पार्ट में हमें चाहिए तो कम में भी हम इसे डिवाइड कर सकते हैं। इसी तरह इनके बीच का डिस्टेंस आपको कितना चाहिए, दोनों के बीच डिस्टेंस कम चाहिए या ज़्यादा चाहिए, आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। तो इसको मैं अगर ज़ीरो रखता हूँ तो इक्वल डिस्टेंस में ये डिवाइड होगा। उसके बाद इसको एक साइड करना है तो ये ऑप्शन है। तो ये तीन ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, इसको ज़ीरो रखते हैं हम लोग। दो इस पार्ट में हम आप कितने भी ले सकते हो, कितने भी पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हो, सिर्फ इन दोनों के बीच ही वो सेगमेंट्स कनेक्ट होंगे, फिनिश, इस तरह से। और अगर हम यहाँ पर तीन सेगमेंट ले लेते हैं, जैसे कि ये वाला कंट्रोल, ये वाला, फिर ये वाला, ये तीनों सेगमेंट को अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ तो ये सेगमेंट देखिए तीनों सेगमेंट को यहाँ पर डिवाइड करेगा। तो इस तरह से आप इन तीनों सेगमेंट में ऐड कर सकते हो, बाकी कहीं पर ऐड नहीं होगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस ऑप्शन है और किसी भी ऑब्जेक्ट क्रिएशन में इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। आ, मैं अब कंट्रोल जेड करता हूँ यहाँ पर। आ, यहाँ पर मैं कुछ आपको बना के दिखा देता हूँ, जैसे कि इसको दो कर देते हैं। तो यहाँ पर दो सेगमेंट ऐड कर दिए। अब मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए इन चारों सेगमेंट को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्रेस इन चारों सेगमेंट को सिलेक्ट करूंगा और अगेन यहाँ पर कनेक्ट करूंगा, तो हॉरिजॉन्टल सेगमेंट्स ऐड होंगे। देखिए हॉरिजॉन्टल सेगमेंट्स ऐड हो गए।
इसमें भी कुछ रूल्स हैं, अगर आप डायरेक्टली फर्स्ट सेलेक्ट करते हो, first segment and last segment select करते हो और कनेक्ट करते हो तो ये ऐड नहीं होंगे। देखिए ऐड नहीं हो रहे, इनके बीच के सारे सेगमेंट्स आपको सिलेक्ट करना ज़रूरी है। तो चारों को सिलेक्ट करेंगे तभी ये ऐड होंगे। तो इसमें आप इस तरह से ऐड कर सकते हो। फिनिश। ये देखिए ये सेगमेंट इस तरह से ऐड हो गए। अब हम इन सभी सेगमेंट को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर ये सारे सेगमेंट सिलेक्ट हो गए कुछ इस तरह से। अब ये सिलेक्ट होने के बाद हम इन्हें देखिए चाम्फर कर सकते हैं यहाँ पर, चाम्फर, और चाम्फर करके हम देखिए क्या कर सकते हैं, इनमें इनमें हम थिकनेस ऐड कर सकते हैं। देखिए चाम्फर में इसमें थिकनेस ऐड कर सकते हैं। जो सिंगल लाइन था इसको हम डबल में कन्वर्ट कर सकते हैं, या फिर इस डबल में तीन चाहिए तीन ले सकते हो, इनके बीच भी सेगमेंट्स ऐड कर सकते हो, मगर मुझे फ़िलहाल सिंगल सेगमेंट यहाँ पर चाहिए। तो देखिए इन सेगमेंट्स को चाम्फर करके आप डबल कर सकते हो इस तरह से। तो ये बहुत सारे इसमें ऑप्शंस हैं, मैं ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा इसमें। फिनिश करेंगे, देखिए कुछ इस तरह का आ गया। तो इस तरह से कर सकते हो आप, चाम्फर भी यहाँ पर कर पाएंगे। अब अगर पॉलीगॉन लेते हो और इन पॉलीगॉन्स को आप सिलेक्ट करते हो तो इन्हें आप इंसेट भी कर सकते हो, inset, inset, little amount inset में इस तरह से, और इन्हें एक्सट्रूड कर सकते हो अंदर की तरफ। इंसेट में ये सही नहीं हुआ आई थिंक यहाँ पर, हाँ बाय पॉलीगॉन करना ज़रूरी है इसमें। आई थिंक यहाँ का इंसेट सही से नहीं हुआ, कंट्रोल जेड करता हूँ मैं। अगर कबर्ड बनाना है तो इसके लिए प्रोसेस मैं दिखा देता हूँ, और डायरेक्टली यहीं से हम लोग विदाउट चाम्फर ही इसको कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्टली मैं इस तरह से पॉलीगॉन सिलेक्ट करूँगा, इंसेट करूँगा यहाँ पर, और इंसेट करते वक्त देखिए कैसे हो रहा है ये। यहाँ के भी पॉलीगॉन्स, पीछे के भी पॉलीगॉन सिलेक्ट हो जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए पीछे के भी सारे सिलेक्ट हो रहे हैं। तो पीछे के पॉलीगॉन सिलेक्ट ना हो इसलिए हम यहाँ पर बैक फेस देखिए ऑप्शन है, बैक फेस को ऑन कर दीजिए। अब अगर हम सिलेक्ट करेंगे तो पीछे के पॉलीगॉन हमारे सिलेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। बैक फेस ऑन करने से पीछे के पॉलीगॉन सिलेक्ट नहीं होते हैं, वरना सारे पॉलीगॉन पीछे के भी आपके सिलेक्ट हो सकते हैं। तो अब हम इसे इंसेट करेंगे। इंसेट में हम लोग यहाँ पर देखिए ग्रुप इंसेट करेंगे, सॉरी बाय पॉलीगॉन करेंगे, तो एक एक पॉलीगॉन अलग अलग इंसेट होगा। ये इस तरह से फिनिश कर देंगे और इसको अब एक्सट्रूड कर सकते हैं हम, बाहर की तरफ नहीं अंदर की तरफ, तो ये हमारा बन जाए। आप चाहो तो अल्ट प्लस एक्स दबा सकते हो। अल्ट प्लस एक्स से क्या होता है, transparent x ray view, x ray view से अंदर का आप सारा देख पाएंगे। तो देखिए इसमें यहाँ तक गया हुआ है polygon. Alt plus X shortcut है, तो मैं थोड़ा सा पीछे से थिकनेस रख के इसको कर दूंगा। Again alt plus X, normal view finish. देखिए कितनी आसानी से हमने यहाँ पर कवर्ड बना दिया। तो याद रखिए कनेक्ट ऑप्शन कहीं पर भी आप सेगमेंट को सिलेक्ट करके आप यहाँ पर कनेक्ट कर पाएंगे। बाकी के ऑप्शंस थोड़े एडवांस है, मैं इस लेक्चर में उसे नहीं सिखाऊंगा। जैसे जैसे आगे हम ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे वैसे वैसे हम सीख सकते हैं। और भी वीडियोस मेरे आने वाले हैं 3ds max में एडवांस मॉडलिंग वगैरह, तो उसमें ये सारी चीज़ें मैं कवर करने की कोशिश करूंगा। या फिर आप हमारे कंप्लीट autocad कोर्स को बाय कर सकते हो जो कि, अ, CADDapp में अवेलेबल है, या फिर आप Udemy से भी परचेस कर सकते हो। Udemy जनरली मैंने आउट ऑफ इंडिया वाले स्टूडेंट्स के लिए रखा हुआ है, और जो हमारे इंडियन स्टूडेंट्स हैं वो हमारे CADDapp से इस कंप्लीट कोर्स को download कर सकते हैं, जिसमें मैंने एक एक ऑप्शंस को डिटेल में एक्सप्लेन किया है और साथ ही साथ उसमें रेंडरिंग, 3D modelling के बहुत सारे एडवांस प्रोजेक्ट्स भी हमने बनाए हुए हैं। तो उस कोर्स को आप वहाँ से बाय करके देख सकते हो। तो बहुत सारे एडवांस ऑप्शन अभी हमने यहाँ पर सीखे हैं। अटैच एंड डिटैच यहाँ पर हो गया है। अब एक चीज़ और मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा आपको। तो अगर मैं यहाँ पर लेता हूँ एज, एज लेने के बाद देखिए कोई भी एज अगर मैं एज सिलेक्ट करता हूँ, 1 2 3 4, ये चारों एज मैंने सिलेक्ट किया और ये चारों एज एक रेक्टेंगल बना रहे हैं। Create shape from selection option यहाँ पर एक्टिवेट हो गया। तो क्रिएट शेप फ्रॉम सिलेक्शन, इस शेप को मैंने जैसे लाइन को सिलेक्ट किया है तो वो इस बटन पर क्लिक करने पर एक शेप में कन्वर्ट हो जाएगा। तो स्मूथ अगर राउंड ऑब्जेक्ट है तो स्मूथ रखिए, स्ट्रेट ऑब्जेक्ट है तो लीनियर रखिए। देखिए ये लाइंस स्ट्रेट हैं तो मैं लीनियर रखूँगा। ओके करेंगे तो ये देखिए शेप क्रिएट हो गया। अब मैं बाहर आता हूँ पहले तो आपको दिखा दूंगा यहाँ पर क्या क्रिएट हुआ है। यहाँ पर एक रेक्टेंगल क्रिएट हुआ है जिस टाइप का, ये देखिए गिज्मो भी इसका बाहर है तो मैं affect pivot only and centre to object, affect pivot only off. तो ये ऑब्जेक्ट हमारा देखिए एक रेक्टेंगल बन गया। तो ये सिंपल के लिए नहीं, मगर अगर कॉम्प्लिकेटेड शेप है, जैसे कि हमें अगर किसी, अ, इस कर्व का, ये जो कर्व है इसका टू डी शेप चाहिए, तब हम इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। जनरली इसी, अ, इसी तरह यूज़ होता है। ये जो कर्व है इसका हमें टू डी शेप चाहिए, तो हम ड्रॉ तो नहीं कर सकते यहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से लेंगे एज। अब एक एज सिलेक्ट करेंगे तो एक ही सिलेक्ट होगा। अब कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट करना पड़ेगा। और एक शॉर्टकट ऑप्शन मैंने आपको बता रखा है, क्या, यहाँ पर लूप ऑप्शन। तो अगर लूप करेंगे तो पूरा यहाँ से तो यहाँ तक एक बार में सिलेक्ट हो जाएगा। ये वाला आगे वाला भी सिलेक्ट हो गया, ये सारे देखिए यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर पूरा सिलेक्ट हो गया। ठीक है, इन पू-, पूरे को हम यहाँ पर लूप कर देते हैं। आप चाहो तो यहाँ पर अल्ट प्रेस एंड होल्ड करके इन सबको डिससेलेक्ट भी कर सकते हो। इस तरह से, इस तरह से आप इन्हें डिससेलेक्ट भी कर सकते हो।
ये हो गया deselect. Alt press and hold करके डिससेलेक्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर मैं create shape from selection, linear, linear रख सकते हो, स्मूथ भी रख सकते हो, वैसे राउंड है तो स्मूथ भी रख सकते हो। ओके करता हूँ मैं यहाँ पर, और यहाँ से मैं इस शेप को अब बाहर निकाल लेता हूँ। क्रिएट में आता हूँ और ये वाला यहाँ पर गिज्मो आ रहा है, ये देखिए ये कर्व हमारा बन गया है। तो ये कर्व हम मैनुअली नहीं बना पाते, कोशिश करते तो, या फिर टाइम लगता, बना भी लेते तो टाइम लगता। तो टाइम बचाने के लिए जो हमारे पास थ्री डी शेप्स हैं उसी से हम टू डी ऑब्जेक्ट्स यहाँ पर बना सकते हैं, टू डी प्रोफाइल्स बना सकते हैं। बहुत बार यूज़ होता है स्वीप वगैरह करने में, ये क्रिएट शेप फ्रॉम सिलेक्शन का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो इस ऑप्शन को भी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। ओके, तो ये हमारा जो है, अ, एडिटेबल पॉली जितना ज़रूरी था मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी की चीज़ें आप प्रैक्टिस कर सकते हो, बहुत सारी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं इसमें अभी सिखानी बाकी हैं जो कि हम प्रोजेक्ट के साथ कवर करेंगे। अभी आप बेसिक जान लीजिए किस तरह से हम कौन-कौन से ऑप्शंस हम लोग 3ds max में ज़्यादातर यूज़ करते हैं, और ये ऑप्शंस अगर आपको सारे ऑप्शंस आ गए तो 3D max आपके लिए आसान हो जाएगा। अभी तक हमने जो कुछ भी यहाँ पर 3ds max में सीखा है उसका यूज़ करके अब हम यहाँ पर एक रियल प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं, ताकि आपने जो कुछ भी अभी तक सीखा है उसकी प्रैक्टिस आप यहाँ पर कर पाए। 3ds max में कोई भी प्रोजेक्ट बनाने के लिए, लाइक फ्लोर प्लान का अगर आपको 3D बनाना है, 3D एलिवेशन बनाना है, तो उसका अगर आपके पास autocad का प्लान होगा तो आपके लिए काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप autocad के प्लान के साथ भी 3D बना सकते हो, या फिर अगर आपके पास किसी फ्लोर प्लान का इमेज है, इमेज से भी आप फ्लोर प्लान बना सकते हो। देखिए कुछ इस तरह का अगर आपके पास इमेज है फ्लोर प्लान का, तो इस इमेज से भी आप 3ds max में 3D बना सकते हो। तो दोनों में से कोई फाइल आपको रेफरेंस के लिए यहाँ पर चाहिए होगी, ताकि आपको रूम्स की जो साइज़ है, यहाँ पर डोर की पोजीशन, विंडो की पोजीशन, सारी चीज़ों की पोजीशन आपको यहाँ पर पता चल पाए। तो रेफरेंस के लिए मैं यहाँ पर अभी जो प्रोजेक्ट बनाने वाला हूँ उसमें autocad फाइल को रेफरेंस के लिए यूज़ करने वाला हूँ। इस प्लान का हम लोग यहाँ पर 3D बनाने वाले। देखिए यहाँ पर मैंने autocad फाइल ले लिया है। ये जो फाइल्स अगर आपको चाहिए तो आपको हमारे CADDapp को डाउनलोड करना होगा, उसमें कोर्स में ये सारे प्रोजेक्ट फाइल प्रैक्टिस के लिए अवेलेबल हैं, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो याद रखिए जो प्लान हमने बनाया है या फिर जो भी आपके पास आया होगा उसे ओरिजिन के पास रखना। ये हमारा ओरिजिन होता है एक्स वाई एक्सिस, ये हमारा autocad का ओरिजिन होता है। ओरिजिन के पास रखिए, इससे हमारे 3ds max में इंपोर्ट करने में आपको आसानी होगी। तो ये फाइल को सेव कर लीजिए। अब मैं 3ds max में चलता हूँ। अब 3ds max में आने के बाद उस autocad फाइल को यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा। उससे पहले याद रखिए कि आपको यूनिट वगैरह चेक कर लेना है। यूनिट आपका सेम जिस यूनिट में आपने autocad का प्रोजेक्ट बनाया है सेम उसी यूनिट में यहाँ पर सेट होना चाहिए। आप यहाँ पर इंचेस रख सकते हैं। तो मैंने फीट इंचेस में हम मेरा प्लान बनाया हुआ है autocad में, तो मैं यहाँ पर इंचेस ले लेता हूँ। ओके कर लेते हैं। अब हम इंपोर्ट करेंगे फाइल, इंपोर्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर फाइल्स में है, यहाँ पर इंपोर्ट ऑप्शन। ओके, अब मैं यहाँ फोल्डर में चला जाता हूँ, ये मेरा प्रैक्टिस ड्राइंग है और यहाँ पर इसे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस मिलेंगे मगर इसमें कुछ चेंज मत कीजिए आप। यहाँ पर चेक कर लेना है कि जिस यूनिट में हमने लिया हुआ है इंचेस वही आना चाहिए। यहाँ देखिए इंचेस आ रहा है, तो यहाँ पर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है हमें। तो यहाँ पर बस ये वाला एक ऑप्शन आपको चेंज करना है, कलर या फिर वन ऑब्जेक्ट। कलर या फिर वन ऑब्जेक्ट आप ले सकते हो, इन दोनों में से एक ऑप्शन लीजिए, बाकी की लेयर्स वगैरह में लेने की जरूरत नहीं है। कलर लेंगे तो आपका प्रोजेक्ट जो है जिस कलर में बना हुआ है वैसा कलर में नजर आएगा, और अगर आप यहाँ से वन ऑब्जेक्ट लेते हो तो सिंगल कलर में नजर आएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ लेके, अगर मैं कलर लेता हूँ और यहाँ पर ओके करता हूँ तो देखिए हमारा प्रोजेक्ट लोड हो गया है यहाँ पर, और ये हमारा प्रोजेक्ट बिल्कुल कलर में लोड हुआ है, कलर में लोड हुआ है और इसके ऑब्जेक्ट्स भी अलग-अलग होंगे। लाइक अगर वॉल सेलेक्ट करेंगे तो वॉल्स को हम अलग से मूव कर पाएंगे। यहाँ पर देखिए वॉल्स अलग हो जाएंगे, ये जो एक सिंगल कलर में जो जो है वो चीज़ें अलग हो जाएंगी, तो ऐसा होता है। मगर अगर वन एंटिटी लेंगे, अगर हम इसे मैं डिलीट कर लेता हूँ, वन एंटिटी लेता हूँ, वन ऑब्जेक्ट, ओके, तो ये सिंगल कलर में लोड होगा। देखिए कलर आपको नज़र भी नहीं आ रहा है क्योंकि ग्रे कलर में लोड हुआ है। तो इसको मैं सिलेक्ट करके यहाँ से कलर चेंज कर देता हूँ इसका, इस तरह से। ये देखिए सिंगल कलर, पूरा ऑब्जेक्ट सिंगल होगा यहाँ पर, एक मूव से आप मूव कर पाएंगे। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो यही ऑप्शन मैं रहने देता हूँ फिलहाल। अब मुझे इस प्लान को टॉप व्यू से देखना है, टी प्रेस करूंगा मैं, टॉप व्यू से हमारा प्लान हमें नजर आने लगा। ग्रिड को ऑफ कर देंगे जी शॉर्टकट, ताकि हमारा प्लान हमें अच्छे से नजर आ पाए। अब देखिए इसको मैं 3D में कैसे कन्वर्ट करता हूँ। तो यहाँ पर मैं जाऊँगा यहाँ पर शेप्स में, शेप्स में ले लूँगा यहाँ पर लाइन। लाइन लेने के बाद हमें ये जो वॉल्स हमारे नज़र आ रही हैं उसके आउटर लाइंस हमें ड्रॉ करनी है। ओके, जो वॉल्स हमारी नज़र आए उसके आउटर लाइंस। बट हमें क्या होगा कि यहाँ पर पॉइंट नज़र नहीं आ रहा है। देखिए कोई भी पॉइंट हम अच्छे से क्लिक नहीं कर पाएंगे, स्नैप नहीं हो रहा है, कोई पॉइंट शो नहीं कर रहा है। तो आप यहाँ से स्नैप को ऑन कर लीजिए, S for snap. Right click करके सेटिंग भी देख सकते हो। आपको यहाँ पर सिर्फ एंड पॉइंट ऑन रखना है, मिड पॉइंट की हमें ज़रूरत नहीं है। तो एंड पॉइंट ओनली याद रखिए, यहाँ पर ऑन रखना है। क्लोज कीजिए, इसे ऑन रखिए स्नैप को, शॉर्टकट है एस। अब हमें देखिए यहाँ पर एंड पॉइंट हमारे ड्राइंग के नज़र आएंगे। देखिए ये सारे एंड पॉइंट्स नज़र आ रहे हैं। अब हम इजीली क्लिक कर पाएंगे हमारे प्रोजेक्ट के ड्राइंग्स में। तो स्टार्ट मैं करता हूँ इस पॉइंट से, इस कॉर्नर से। देखिए लाइन आ रहा है। एक काम और कर सकते हो आप, यहाँ पर initial type corner and drag type भी कॉर्नर रख दीजिए, क्योंकि हमें सिर्फ स्ट्रेट लाइंस की ज़रूरत है। तो ड्रैग करने पर भी हमारा स्ट्रेट लाइन ही आएगा।
तो वो दोनों कर लीजिए, यहाँ से स्टार्ट कीजिए। अब देखिए किस तरह से आपको पॉइंट्स क्लिक करना है। डोर्स के स्टार्ट पॉइंट पे भी क्लिक करना है, इस पॉइंट पे भी क्लिक करना है, डोर के एंड पॉइंट पे भी क्लिक करना है। देन विंडोज़ वगैरह अगर दिखाई देते हैं, ये विंडोज़, विंडोज़ के भी स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। ये पॉइंट, देन ये पॉइंट। तो इसी तरह से बस क्लिक करते जाना है। यहाँ पर, यहाँ पर कोई विंडो नज़र नहीं आ रही तो मैं डायरेक्ट इस विंडो पे आ जाता हूँ, यहाँ पर और एंड पे, बीच में कोई क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पर, यहाँ पर इसी तरह से क्लिक करते जाना है जहाँ पर विंडोज़ एंड वॉल्स हमें नज़र आ रही हैं। याद रखिए कि आउटर साइड में क्लिक करना है, यहाँ पर वॉल नहीं दिखाई गई है, एक्चुअली मैं ले लेता हूँ, यहाँ पर इसे क्लोज कर दूंगा। याद रखिए कि बैक स्पेस से आप बैक भी जा सकते हो। समझो मुझे यहाँ क्लिक करना था, मैं गलती से मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, तो मैं बैक स्पेस कर सकता हूँ यहाँ पर ताकि एक पॉइंट पीछे जा सकूँ। अगेन बैक स्पेस करूँगा तो और एक पॉइंट पीछे चला जाऊँगा। तो क्लिक करके अगर यहाँ पर गलती से कहीं क्लिक हो जाता है आपका, तो आप बैक स्पेस करके बैक जा सकते हो। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ से ले लूँगा, यहाँ पर ये, ये आ जाएगा। इसी तरह विंडो के लिए ये आउटर पॉइंट यहाँ से यहाँ, ये वरंदा वगैरह है वहाँ पर मैं नहीं लूँगा फ़िलहाल। ये यहाँ तक विंडो डोर के लिए यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, एंड ये क्लोज, लास्ट में क्लोज स्प्लाइन ऑप्शन आएगा, यस कर दीजिए। तो ये स्प्लाइन हमारा बन चुका है। देखिए आउटर वॉल्स पे हमने ये लाइन बना दिया है। और राइट क्लिक करके मैं एग्जिट करता हूँ इसे। अब सिंपल मुझे जाना है यहाँ पर मॉडिफाई में। मॉडिफाई में जाने के बाद मैं alt plus middle mouse press करके ऑर्बिट कर लेता हूँ। ऑर्बिट करके देखिए यहाँ पर हमें सिलेक्शन के ऑप्शन मिल गए तीन, वन टू थ्री। आपको पता ही होगा वन टू थ्री शॉर्टकट है इन सब का। तो वन रखेंगे तो पॉइंट्स दिखाई देंगे। देखिए हमें सारे पॉइंट्स नजर आ रहे हैं हमें। अभी करना क्या है, हमें इसमें एक मॉडिफायर यूज़ करना है, एक्सट्रूड मॉडिफायर। उससे पहले मैं इसको एक कॉपी कर लेता हूँ, ये जो स्प्लाइन है तो इसे पहले ऑफ कर लेता हूँ मैं, इसे ऑफ कर लूँगा जिससे मुझे मूव का आइकन मिल जाएगा। अब इसे शिफ्ट प्रेस एंड होल्ड करके क्लोन कर लूँगा मूव करके। ये देखिए क्लोन हो गया हमारा। ओके, सिंगल कॉपी, एक कॉपी मैं साइड में रख लेता हूँ, हमारे काम आएगा बाद में कभी। अब मैं इसे ले लेता हूँ यहाँ पर। अब इसमें मॉडिफायर जो अप्लाई करेंगे, हम यहाँ पर एक्सट्रूड मॉडिफायर अप्लाई करेंगे। देखिए बाहर ही मैंने शॉर्टकट ऐड कर दिया है तो आसानी होगी हमें ढूंढने में। आप यहाँ से भी ले सकते हो मॉडिफायर ई फॉर एक्सट्रूड। याद रखिए हमने यहाँ से ऐड किया था show buttons and configuration, configure में हमने सब कुछ देखा हुआ है सेटिंग। तो एक्सट्रूड करेंगे यहाँ पर एंड अमाउंट यहाँ पर डालना है आपको। अमाउंट जितना भी डालेंगे उतना ऊपर ये एक्सट्रूड होगा। तो जो एक्सट्रूड हो रहा है ट्रांसपेरेंट दिखाई दे रहा है, तो इसको सॉलिड में करने के लिए एफ थ्री एफ थ्री शॉर्टकट है, एफ थ्री प्रेस कीजिए एंड कॉर्नर के लाइन्स सेगमेंट्स देखने के लिए एफ फोर, तो सेगमेंट्स भी हमें नजर आने लगे। तो यहाँ पर हमारा हो गया है। अब हाइट कितनी रखनी है आप यहाँ पर डिसाइड कर सकते हो, टेन फीट रखना है, इलेवन फीट रखना है, ट्वेल्व फीट रखना है। तो मैं यहाँ पर सिंपल इलेवन फीट रख देता हूँ फिलहाल। ओके, इलेवन फीट रख देता हूँ, टेन फीट रख सकते हो, नो प्रॉब्लम, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ले रहा हूँ। तो ये इलेवन फीट सेगमेंट यहाँ पर याद रखिए कि सेगमेंट भी आपको लेना है, यहाँ पर सेगमेंट दो लेना है, तीन लेना है, यहाँ पर एक दो तीन पार्ट में इसे डिवाइड करना है। ये सेगमेंट क्यों यूज होंगे, ताकि हम यहाँ पर विंडोज़ बना पाएँ, विंडोज़ के लिए, विंडोज़ एंड डोर के लिए सेगमेंट लेने हैं। अब इसमें ऊपर देखिए क्लोज आ रहा है, नीचे से भी क्लोज है ये पूरा बॉक्स। तो यहाँ पर cap, start cap and end cap को ऑफ कर देना है, जिससे ये सिर्फ आउटर सरफेस बचेगा। ओके, तो आउटर सरफेस बचा, तो हमारा एक्सट्रूड हो गया तीन सेगमेंट के साथ। Right click, alt plus middle mouse से इस तरह से रोटेट करके देख सकते हो ऑर्बिट। अब हमें क्या करना है, देखिए इन सेगमेंट को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मॉडिफाई में सेगमेंट सिलेक्ट करने के लिए हमें इसे क्या करना होगा, यहाँ पर देखिए सेगमेंट सिलेक्ट करने के लिए कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। राइट क्लिक कीजिए, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली। अब यहाँ पर सिलेक्शन के लिए देखिए पॉइंट, वर्टेक्स, एज सारी चीज़ें मिल रही है। पॉलीगॉन लेंगे, पॉलीगॉन सेलेक्ट होगा। तो मैं लूंगा यहाँ पर एज। मुझे सेट क्या करना है, ये जो सेगमेंट है इसकी नीचे से हाइट तीन फीट होनी चाहिए और इसकी नीचे से हाइट सात फीट होनी चाहिए। Sill height and lintel height, इसको एक्यूरेटली हमें सेट करना है। अभी हमें पता नहीं है कि इसकी हाइट क्या है, तो मैं इस पर ये सेगमेंट लेकर, एज लेकर यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा तो देखिए पूरा सेगमेंट सिलेक्ट हो जाएगा। सिंगल क्लिक करेंगे तो एक सिलेक्ट होगा एंड डबल क्लिक करेंगे तो पूरा ये लूप सिलेक्ट हो जाएगा। अब इसकी हाइट मुझे एडजस्ट करनी है। ओके, तो मूव का गिज्मो होना चाहिए यहाँ पर, मूव का गिज्मो। आप इस सेगमेंट को ऊपर नीचे मूव भी कर सकते हैं, देखिए फ्री हैंड मूव भी कर सकते हैं, मगर मुझे ऐसे नहीं करना, मुझे यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स का यूज़ करना है। नीचे बॉटम से तीन फीट, अभी कितना है बॉटम से देखिए यहाँ पर तीन फीट आठ इंच दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पर तीन फीट ले लूँगा, तीन फीट एंटर, ये देखिए तीन फीट में आ गया। ये हमारा ओरिजिन से दिखाता है, नीचे से बिल्कुल ग्रिड से, तो ये परफेक्टली तीन फीट पे आ गया। अब इसको डबल क्लिक करूंगा, इसको रख दूंगा सात फीट, या फिर थोड़ा ज़्यादा भी रख सकते हो, नो प्रॉब्लम, क्योंकि हमने इलेवन फीट की हमारी हाइट ली हुई है, तो आप सात फीट छः इंच भी रख सकते हो, seven feet and six inch. Windows थोड़े बड़े हो जाएंगे। अब ये दोनों सेगमेंट तो सही पोजीशन पे आ गए। अब लेंगे हम यहाँ पर पॉलीगॉन, और इन पॉलीगॉन्स को देखिए सिलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। ये सिलेक्ट किया, डिलीट, देखिए इस तरह से जहां पर डोर है वहां पर ऊपर और नीचे वाला दोनों डिलीट करेंगे। इसी तरह से हर जगह करना है, ये दोनों डिलीट।
इसी तरह से देखिए इजीली हमारा यहाँ पर विंडोज़ तैयार हो गए। तो डोर एंड विंडोज़ के ओपनिंग्स हमारे यहाँ पर हो गए हैं आउटर। याद रखिए हम सिर्फ एक्सटीरियर बना रहे हैं, INTERIOR का कोई भी काम अभी हम नहीं कर रहे हैं। सो INTERIOR में बनाएंगे तो INTERIOR लाइंस भी आपको बनाने पड़ेंगे, INTERIOR वॉल्स के भी आपको 2D लाइंस आपको बनाने पड़ेंगे। इसी तरह से काम करना है, उसमें भी कुछ अलग नहीं है। तो यहाँ पर दो डोर्स हैं, बाकी के सब विंडोज़ हैं। अब इसको पॉलीगॉन को मैं ऑफ कर देता हूँ। अब हमें क्या करना है, इसमें थिकनेस अप्लाई करनी है, क्योंकि वॉल की तो थिकनेस है ही नहीं। तो वॉल की थिकनेस नहीं है तो हम थिकनेस इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, थिकनेस के लिए मैंने बताया था शेल ऑप्शन, शेल मॉडिफायर, तो यहाँ से शेल मॉडिफायर ढूंढ भी सकते हो आप। ओके, ये शेल है, या फिर मैंने शॉर्टकट यहाँ पर ऐड किया हुआ है। तो शेल ले लेंगे। अब देखिए शेल लेते ही यहाँ पर इनर एंड आउटर अमाउंट आ गया। तो इनर अमाउंट हम चेंज करेंगे, आउटर अमाउंट हमें नहीं चाहिए, आउटर की तरफ नहीं जाना है। तो आउटर अमाउंट को राइट क्लिक करके जीरो कर देंगे एंड इनर अमाउंट को बढ़ाएंगे। इनर अमाउंट हमें नाइन इंच का होगा एक्सटीरियर वॉल, तो नाइन इंचेस ले लेंगे, एंटर। बट देखिए यहाँ पर आपको कॉर्नर्स में देखिए क्या मिल रहा है, टेपर मिल रहा है। देखिए टेपर आ रहा है। वॉल्स की साइज एक्चुअली आप चेक कर सकते हैं, आ, मुझे लगता है नाइन इंच ही है, परफेक्ट है। कभी कभी सिक्स इंच होता है, एट इंच भी होता है। तो यहाँ पर कॉर्नर्स में देखिए ये टेपर नज़र आ रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मैंने क्या बताया था आपको कि नीचे सेटिंग्स आपको करने पड़ेंगे। जब भी आप शेल करेंगे तो नीचे आपको कुछ सेटिंग्स करने पड़ेंगे। क्या क्या सेटिंग देखिए, सबसे पहले तो ये देखिए फेसेस पे ब्लैक ब्लैक नज़र आ रहा है, ये स्मूथनेस की वजह से हो रहा है। देखिए फेसेस पे ब्लैक ब्लैक नज़र आ रहा है, तो ये ऑटो स्मूथ की वजह से हो रहा है, ये स्मूथ ऑफ कर दीजिए। तो ये देखिए ब्लैक भी गायब हो गया। ओके, अभी भी ब्लैक नज़र आ रहा है, कहाँ पर, ये विंडोज़ के अंदर नज़र आ रहा है। ठीक है, तो ये कैसे जाएगा, ओवरराइड एज स्मूथ, ये वाला ऑन कर दीजिए, ये भी चला गया। देखिए विंडोज़ के अंदर वाला ब्लैक, इसको ज़ीरो रखना है, इसको ज़्यादा रखेंगे तो फिर से नज़र आएगा, इसको ज़ीरो रखना है। उसके बाद नीचे आना है, अब बचा क्या, ये देखिए यहाँ पर टेपर नज़र आ रहा है। सो ब्लैक तो सारा हट गया, बट यहाँ पर टेपर जो नज़र आ रहा है वो वाला स्ट्रेट कॉर्नर, ये देखिए स्ट्रेट कॉर्नर पे चेक मार्क करते ही यहाँ पर हमारा स्ट्रेट हो गया है सारा कॉर्नर। तो ये चीज़ें करना ज़रूरी है जब भी आप शेल करेंगे। अब ये हमारा हो गया है, हमारे वॉल्स रेडी हैं। अब मैं क्रिएट में आ जाता हूँ। अब इसमें क्या और बनाना होगा हमें, तो हमें इसकी प्लिंथ बनानी होगी। नीचे प्लिंथ तो होगा ना, कुछ हाइट में होगा हमारा फ्लोर, तो प्लिंथ बनाना होगा, जिसके लिए हम इस, इस स्केच को यूज़ कर सकते हैं। इसका एक और कॉपी मैं रख लेता हूँ, और कुछ बनाना होगा। तो प्लिंथ की हाइट अब बनाएंगे इस, इसका, इसके थ्रू हम। तो यहाँ पर प्लिंथ कितनी हाइट की होती है, जनरली प्लिंथ तीन फीट की, ढाई फीट की, दो फीट की, इस तरह के प्लिंथ होते हैं। तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ ढाई फीट। तो ढाई फीट के लिए मैं इसको एक्सट्रूड करूँगा, एक्सट्रूड। इसमें देखिए पिछला वाला ही सेटिंग हो रहा है, तो मैं 2.5 फीट एंटर। सेगमेंट यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे, हमें सेगमेंट नहीं चाहिए।
कैप वगैरह इनको क्लोज करेंगे, कैप भी हम यहाँ पर रख देंगे। तो ये हमारा प्लिंथ रेडी हो गया। अब और क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर हमें स्लैब भी डालना होगा। तो स्लैब के लिए आप ये वाला स्केच यूज कर सकते हो। और एक चीज़ है, एक और कॉपी कर लेता हूँ मैं यहाँ पर। ऊपर जो हमारे पैरापेट वॉल बनेगी उसके लिए एक, तो ये हमारा हो गया फर्स्ट प्लिंथ के लिए। दूसरा स्लैब, स्लैब हमारा सिक्स इंच का होगा। तो आप चाहो तो स्लैब दिखा सकते हो, ऐसे दिखाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम जब भी इसका व्यू फोटो लेंगे तो इस, इस तरह से लेंगे, तो स्लैब रहे ना रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस पैरापेट वॉल रहनी चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं पैरापेट वॉल इसका ले लेता हूँ। पैरापेट वॉल के लिए मैं इसको एक्सट्रूड करूँगा। पैरापेट वॉल जनरली तीन फीट की होती है, तो तीन फीट मैं ले लेता हूँ। सेगमेंट्स की ज़रूरत नहीं है। End cap and start cap मैं ऑफ कर देता हूँ यहाँ पर। तो पैरापेट वॉल हमारा बन गया है। अब इसको हम क्या है, शेल करके थिकनेस दे देंगे। शेल करेंगे, थिकनेस होगा नाइन इंच, परफेक्ट है पैरापेट वॉल। ओके, सेगमेंट वन, बाकी की चीज़ें चेक कर लीजिए। बाकी की हमने की हुई थी तो वो सारी इसमें ऑलरेडी हैं, सेटिंग्स किए हुए। ये पैरापेट वॉल भी बन गया हमारा। स्लैब आपको चाहिए कि नहीं चाहिए वो आप डिसाइड कर लीजिए, तब तक मैं इसको फिट करता हूँ। प्लिंथ के लिए हमें इसके नीचे प्लिंथ डालना होगा, तो इसको सिलेक्ट करेंगे, इसको मूव करना पड़ेगा हमें, अच्छे से मूव करना होगा। तो देखिए स्नैप पॉइंट ऑन रखना होगा इस मूव के लिए, S for snap. Okay, snap point on रखिए। यहाँ पर आपको एंड पॉइंट मिलेगा, देखिए इस तरह से। तो ये कॉर्नर देखिए, यहाँ पर मूव का सिंबल आ रहा है कॉर्नर पे जाते ही। तो अब यहाँ पर हम ड्रैग करेंगे क्लिक करके, ड्रैग, अब ड्रैग हो रहा है परफेक्टली। अब यहाँ पॉइंट से लेके हम डायरेक्टली यहाँ पर रख देंगे, देखिए ये पॉइंट मैच होगा, ये आ गया। ये कुछ थोड़ा गलत हो गया, हमने नीचे से उठाया, एक्चुअली हमें ऊपर से उठाना चाहिए। तो इसको मैं ऊपर ऊपर के पॉइंट से यहाँ से उठाता हूँ। ओके, इसको चाहो तो आप नज़दीक भी ला सकते हो, ऊपर से उठाइए, ऊपर का पॉइंट यहाँ पर मैच होगा, ऊपर का पॉइंट यहाँ पर देखिए इजीली हमने रख लिया यहाँ पर हमारा प्लिंथ। ओके, प्लिंथ भी रख लिया, मगर देखिए इसमें क्या हो रहा है, आपको कलर में अलग अलग कर देता हूँ इसका। देखिए हो क्या रहा है यहाँ पर, ये जो हमारा प्लिंथ ऐड हुआ है वो हमारे प्लेन के नीचे हुआ है। याद रखिए ये प्लेन के नीचे कोई काम नहीं करना है आपको। ये हमारा प्लेन है इस पॉइंट पे जहाँ पर हमारा प्लान है उसके नीचे ऐड हुआ, मीन्स ग्रिड जो होता है ग्रिड के नीचे, देखिए ये जो प्लिंथ है ग्रिड के नीचे है, ये ग्रिड के नीचे आ गया है, ये हमारा ग्रिड है ऊपर और इसके नीचे। तो इसको ऊपर मूव कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे कि ये, ये जो है प्लिंथ एंड वॉल दोनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर देखिए जेड एक्सिस को आपको यहाँ पर ज़ीरो दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप तीन फीट कर दीजिए, ढाई फीट कर दीजिए, सॉरी प्लिंथ ढाई फीट की है, टू पॉइंट फाइव फीट एंटर। तो ऊपर का तो मूव हो गया, अब नीचे का मूव करना होगा, नीचे का नहीं हुआ, नीचे का वाला को भी सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको भी ढाई फीट, ढाई फीट क्या है ये माइनस में है टू पॉइंट सिक्स फीट, तो इसको ज़ीरो कर देंगे, ज़ीरो एंटर। तो देखिए परफेक्टली ऊपर आ गया, ग्रिड के ऊपर है हमारा प्लिंथ भी अब और हमारा प्लान भी।
तो इस तरह से प्लिंथ के ऊपर ही जनरली सारी चीज़ें रखिए। आप पहले भी उसको ऊपर कर सकते थे, कभी भी कर सकते हो। अब इसके ऊपर प्लिंथ रखना है तो डायरेक्टली प्लिंथ रख सकते हो। स्लैब के लिए आप चाहो तो स्लैब भी बना सकते हो। तो अगर आपको स्लैब की थिकनेस चाहिए यहाँ पर तो इसको जस्ट आप एक्सट्रूड कर लीजिए सिक्स इंच जो भी स्लैब की थिकनेस है। जनरली बट हम स्लैब नहीं रखते क्योंकि स्लैब की थिकनेस इलेवन फीट में हमने ली हुई है यहाँ पर। तो मैं मूव कर देता हूँ इसको, रख देता हूँ इस बार। तो इसको पहले नज़दीक लेके आते हैं हम, इस ऑब्जेक्ट के नज़दीक लेके आएंगे मूव करके। याद रखिए डब्ल्यू से मूव होता है, ई से रोटेट एंड are से स्केल। तो मैं मूव डब्ल्यू प्रेस कर रहा हूँ। अब इसको जस्ट मूव करके रख देंगे, नीचे का पॉइंट उठाएंगे इसका मूव का, देखिए इसे सिंबल आना चाहिए, ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप, देखिए मैच हो गया। चेक भी कर लेना है। तो ये स्लैब आ गया इसके ऊपर, तो 11 प्लस यहाँ पर स्लैब, 11 फीट प्लस स्लैब। अब इसको मूव करेंगे, इसको नज़दीक ले लेते हैं, नज़दीक लेकर ही मूव कीजिए वरना आपको हो सकता है पॉइंट्स वगैरह लेने में कोई दिक्कत हो। तो यहाँ से ले लेंगे इसको, इस पॉइंट को ड्रैग करके यहाँ पर मैच कर देंगे। देखिए आ गया। अब इसको मैं थोड़ा सा कलर दूसरा कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर प्लिंथ बनाया, वॉल बनाया, स्लैब बनाया एंड ऊपर का पैरापेट बनाया। अब बस यहाँ पर विंडो डोर्स लगाने हैं, तो विंडोज़ एंड डोर्स हमारे पास ऑलरेडी रेडीमेड है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए विंडोज़ एंड डोर्स है। तो मैं डोर ले लेता हूँ सबसे पहले, दो ही डोर है यहाँ पर। तो यहाँ पर पाइवोट डोर हम जनरली यूज़ करते हैं, पाइवोट ले लेंगे। जस्ट देखिए किस तरह से बनाएंगे। यहाँ पर पॉइंट स्नैप तो ऑन ही रखना है आपको। इस पॉइंट पे क्लिक, ड्रैग, इस पॉइंट पे छोड़ देना है ड्रैग को, और उसके बाद अंदर क्लिक करना है ऑर्बिट करके, ऑर्बिट करना है अब अल्ट प्लस मिडल माउस। तो ये बटन अंदर क्लिक करना है या फिर बीच तक भी जा सकते हो, अंदर क्लिक और ऊपर तक। ये हमारा डोर आ गया है, देखिए फिट हो गया। फिर से एक ड्रॉ करके दिखाता हूँ, यहाँ पर ड्रॉ करते हैं। तो फर्स्ट क्लिक, ड्रैग यहाँ तक छोड़ देना यहाँ पर क्लिक आपको इस पॉइंट पे। उसके बाद alt plus middle mouse orbit करना है, इस पॉइंट पे क्लिक और फिर ऊपर क्लिक। ये आ गया हमारा। तो दो डोर्स थे, हमने डोर्स लगा दिए हैं दो। इनकी कुछ सेटिंग्स करनी है, कुछ डिज़ाइंस वगैरह, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, आप यहाँ पर रख सकते हो, कर सकते हो। अब हम विंडोज़ सेटिंग करेंगे। विंडोज़ तो आप स्लाइडिंग लगा सकते हो, स्लाइडिंग यहाँ पर स्लाइडिंग डोर है, विंडो है, सेम उसी तरह से डोर जैसे लगाया वैसे ही। फर्स्ट पॉइंट यहाँ पर आप चाहो तो स्टैंडर्ड की जगह परफॉर्मेंस रख सकते हो, अगर आपको ग्रे में देखना है, ग्रे कलर में, तो आप परफॉर्मेंस रख सकते हो। हाई क्वालिटी रखेंगे तो और भी अच्छे शेडोज़ के साथ नज़र आएंगे। स्टैंडर्ड भी यहाँ पर रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं क्लिक करके ड्रैग करूँगा यहाँ तक, यहाँ पर छोड़ देंगे ड्रैग, मिड तक जा सकते हो या फिर एंड तक भी जा सकते हो, क्लिक और ऊपर तक। अब यहाँ पर सेटिंग्स है आपके, तो हंग सेटिंग होता है यहाँ पर, देखिए ये हॉरिजॉन्टल पैनल आया, इसको ऑफ कर दीजिए हंग सेटिंग, तो ये वर्टिकल पैनल आ जाएगा। तो ये विंडो स्लाइडिंग विंडो लग गया। बट मैं यहाँ पर स्लाइडिंग नहीं, फिलहाल सिंपल फिक्स विंडो यूज़ करने वाला हूँ। फिक्स विंडो में भी सेम इसी तरह से क्लिक ड्रैग यहाँ तक बीच तक भी ले सकते हो, बट सेंटर पॉइंट दिखाएगा नहीं क्योंकि हमने स्नैप में यहाँ पर मिड पॉइंट को ऑफ रखा है, तो किसी भी चीज़ का मिड पॉइंट हमें नज़र नहीं आएगा। ठीक है, तो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता मैं। यहाँ पर विंडो है तो अब इसको हम बढ़ा लेते हैं, इसमें पैनल्स, वर्टिकल पैनल आप चाहो तो दो से ज़्यादा भी रख सकते हो, तीन पैनल रख लिया। अब यहाँ पर ये भी स्लाइडिंग की तरह ही नज़र आता है, सॉरी क्लिक ड्रैग, यहाँ पर ड्रैग को छोड़ना है, फिर यहाँ पर क्लिक और ऊपर क्लिक। यहाँ पर भी तीन पैनल, दो पैनल रखेंगे, ये ठीक है। यहाँ पर भी डबल पैनल और यहाँ पर भी डबल पैनल, क्लिक ड्रैग, यहाँ पर ये आ गया थिकनेस एंड ऊपर राइट क्लिक एग्जिट। ये हमारा देखिए डोर एंड विंडो इजीली लग गया है पूरा। अब कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर वरंदा नज़र आ रहा है, हो सकता है यहाँ पर पोर्च है, यहाँ पर दो कॉलम्स है उसके, तो सेम उसी तरह से रेक्टेंगल ले लेंगे, लाइन ले लेंगे, सर्कल ले लेंगे, जो भी लेना है शेप ले लेंगे, और यहाँ से कुछ इस तरह से हम बना देंगे। ये वरंदा हमारा हो जाएगा और इसको एक्सट्रूड कर देंगे। यहाँ पर भी बना लेता हूँ मैं, इसको भी बना लेते हैं और इसको भी बना लेते हैं। राइट क्लिक, तो अब अलग-अलग शेप्स आ गए यहाँ पर, एक्सट्रूड कर देंगे इनको। ये हमारा ढाई फीट आएगा। एक्चुअली यहाँ पर स्टेप्स कम है तो हम, हम इसकी हाइट कम भी रख सकते हैं। स्टेप्स यहाँ पर दो ही दिखाए हुए हैं, तो हम ढाई फीट की जगह यहाँ पर दो फीट कर देते हैं। फिर भी हमें दो फीट के लिए कम से कम चार स्टेप्स की, तीन स्टेप्स यहाँ पर रहने चाहिए। ठीक है, हमने प्लिंथ थोड़ा ज़्यादा ले लिया, इसलिए हो सकता है कि यहाँ पर हमें एक और स्टेप बढ़ाना पड़े, बढ़ा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब दो फीट यहाँ पर ले लिया हमने, एक स्टेप यहाँ पर बन जाएगा। अब ये सारे शेप, इस शेप को सिलेक्ट करेंगे, इसको भी एक्सट्रूड, ओके। अब इसको हम ऊपर कैप वगैरह इसके ऑफ कर देंगे दोनों, क्योंकि देखिए हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, इसमें शेल अप्लाई करने वाले हैं। शेल करके इसमें थोड़ी सी थिकनेस अप्लाई करेंगे इस तरह से डिज़ाइन के लिए। यहाँ पर हो सकता है हम कुछ ग्रास वगैरह लगा सकते हैं, ओके। इसको जो थोड़ा सा तीन फीट से थोड़ा एक्सट्रूड को, एक्सट्रूड को आप मॉडिफाई कर सकते हैं, थोड़ा दो फीट से थोड़ा ज़्यादा भी रख सकते हो डिज़ाइन, या फिर कम भी रख सकते हो, नो प्रॉब्लम।
ये आ गया। तो उसी तरह अब हम इसमें आ जाएंगे। अब इसमें भी एक्सट्रूड और कैप वगैरह तो ऑफ ही है। अब इसमें शेल, शेल भी आ गया सेम थिकनेस का। याद रखिए आप कभी भी शेल के में चेंजेस कर सकते हो, एक्सट्रूड में चेंजेस कर सकते हो, या फिर रेक्टेंगल में जाके रेक्टेंगल में भी कुछ कुछ चेंजेस आप कर सकते हो। इसमें रेक्टेंगल को भी बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, ये सारे सेटिंग्स कभी भी कर सकते हो। तो ये आ गया हमारा। अब इसमें यहाँ पर पोर्च है, तो पोर्च के लिए मैं यहाँ पर लाइन ले लेता हूँ सिंपल, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ये क्लोज करेंगे, यस। स्लैब हमें देना है इसका पोर्च का, तो हम जस्ट इसमें थिकनेस ऐड करेंगे एक्सट्रूड करके। सिक्स इंच का थिकनेस ऐड करता हूँ मैं, या फिर एट इंच कर देते हैं। और कैप इसमें ऑन रखेंगे दोनों में कैप, और इसको ऊपर की तरफ मूव करना, हाइट देना है हमें, तो डब्ल्यू प्रेस करके मूव का गिज्मो आ गया। अब अंदाजे मूव नहीं करना है, यहाँ पर हम हाइट देंगे स्पेसिफिकली। तो यहाँ पर मैं एट फीट हाइट दे देता हूँ, एट फीट। तो ये हमारा एट फीट पे, सॉरी प्लिंथ भी इसमें ऐड होगा, तो यहाँ पर हमें टेन फीट प्लस रखना होगा, तो टेन फीट ठीक लग रहा है, ये विंडो के ऊपर आ रहा है। तो ये हमारा पोर्च आ गया है। अब इसमें दो कॉलम्स है, तो कॉलम्स राउंड है तो सर्कल ले लेंगे एंड सर्कल्स को ड्रॉ करेंगे यहाँ पर अंदाजे। कुछ इसमें ऐसा डायमेंशन तो ज़रूरी नहीं है, बस मैच होना चाहिए। थोड़ा छोटा बड़ा करना होगा, रेडियस यहाँ से बड़ा छोटा कर लीजिए, इसको एक्सट्रूड कर दीजिए। डायरेक्टली सिलेंडर भी ड्रॉ कर सकते हो 3d में, करके दिखा देता हूँ मैं डायरेक्टली। यहाँ पर देखिए स्टैंडर्ड सिलेंडर, यहाँ से डायरेक्टली एक सिलेंडर लीजिए और इसकी हाइट, तो यहाँ तक मैं क्लिक कर देता हूँ। वैसे आप यहाँ से हाइट वगैरह एडजस्ट कर ही सकते हो, टेन फीट हाइट है, यहाँ पर टेन फीट भी डाल सकते हो। सेम इसको कॉपी करना है मुझे, डब्ल्यू प्रेस करूँगा, क्लोन करूँगा इसका। याद रखिए क्लोन वगैरह करते वक्त आपको स्नैप को ऑफ रखना है, ठीक है, एस फॉर स्नैप ऑफ, नहीं तो एंड पॉइंट वगैरह शो होते हैं। तो स्नैप ऑफ कर दिया और इसको ड्रैग कर लिए, यहाँ पर, यहाँ पर आ गया। सिंगल चाहिए, कॉपी चाहिए, इंस्टांस कर देता हूँ, दोनों में चेंज होगा अगर हम कुछ चेंज करेंगे तो। तो दोनों कॉलम आ गए हमारे पोर्च के लिए, या पार्किंग का एरिया बन गया। अब यहाँ पर स्टेप्स के लिए बनाना है मुझे। देखिए यहाँ पर भी कुछ स्टेप है, तो यहाँ पर भी एक बॉक्स ले सकते हैं हम, बॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं, याद रखिए। स्नैप ऑफ है तो एस फॉर स्नैप को ऑन करेंगे यहाँ से इस तरह से, स्नैप ऑन हो गया और snap again off. Free hand आपको करना है तो स्नैप को ऑफ करना होगा, अगर स्नैप ऑन रहेगा तो इस तरह से होगा, स्टेप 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 स्टेप, ये स्टेप बाय स्टेप होगा ये।
तो स्नैप ऑफ। अब हम इसकी हाइट अंदाजे रख देंगे यहाँ पर और यहाँ पर सेट करेंगे इसको 2 फीट रख देंगे हाइट। अब इसमें हमें स्टेप्स ऐड करने हैं। यहाँ पर तो सिंगल स्टेप था, प्लिंथ हाइट इसकी कम थी, हमने ज़्यादा ले ली है। तो अब प्लिंथ हाइट ज़्यादा है तो ज़्यादा स्टेप्स आएंगे, तो स्टेप्स ऐड करने की कोशिश करते हैं। स्टेप्स कैसे ऐड करेंगे देखिए यहाँ पर इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली करना है। सबसे पहले कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, जिससे हमें एडवांस ऑप्शन मिलेंगे। ले लेना है यहाँ पर वर्ट एज, एज ले लेना है और इस एज और इस एज को कंट्रोल प्रेस करके सिलेक्ट करना है। कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट ऑप्शन हमने देखा हुआ है, कनेक्ट करेंगे। मुझे कितने स्टेप चाहिए यहाँ पर, 1 2 और 3, 3 स्टेप आ गए। फिनिश कर लीजिए। तीन स्टेप के लिए 3 लाइन इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पॉलीगॉन लेंगे। पॉलीगॉन, पॉलीगॉन में ये सिलेक्ट कर सकते हो, ये भी सिलेक्ट कर सकते हो, ये वाला सिलेक्ट करेंगे। अब इसको एक्सट्रूड करेंगे हम, तो एक्सट्रूड यहाँ पर देखिए एक्सट्रूड आ रहा है। आप राइट क्लिक करके भी कर सकते हो, राइट क्लिक एक्सट्रूड। याद रखिए यहाँ पर क्लिक करना है आपको, इस विंडो पे, इस विंडो पे क्लिक कीजिए। कितने इंच का स्टेप चाहिए, 10 इंच का यहाँ पर डालिए, 10 इंच एक्सट्रूड, 10 इंच ऑलरेडी है, फिनिश कर दीजिए। अगेन नीचे का ले लेंगे, इसको अगेन यहाँ से एक्सट्रूड करता हूँ मैं, यहाँ पर एक्सट्रूड ले लिया, यहाँ पर 20 इंच पर करेंगे इसको, 20 इंचेस, फिनिश, सिंपल। ये 3 स्टेप बन गए हमारे, और यहाँ पर एक स्टेप आ गया। अब नेक्स्ट यहाँ पर इसमें भी ऐड करना है, बट इसमें ये जो बॉक्स है इसमें पूरा ऐड नहीं करना है हमें, बस इन दोनों के बीच ऐड करना है, इन दोनों के बीच। अभी देखिए हम इसको सिलेक्ट करेंगे, कुछ भी सिलेक्ट नहीं होगा फिलहाल। क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन ऑन है पॉलीगॉन, तो इसको क्लिक करके ऑफ कर लीजिए, तभी दूसरे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो, हो पाएंगे। ठीक है, ये, ये सिलेक्ट हो पाएगा। तो यहाँ पर कोई भी सिलेक्शन ऑन रहेगा तो नहीं हो पाएगा। अब इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर एडिटेबल पॉली नहीं किया हुआ तो ऑप्शन नहीं मिलेंगे हमें स्टेयर के लिए। तो राइट क्लिक करेंगे, कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, या फिर एक और मॉडिफायर भी आता है यहाँ पर एडिटेबल पॉली का, एडिटेबल पॉली, देखिए यहाँ पर मॉडिफायर एडिटेबल पॉली ऐड हो गया, सारे ऑप्शन आ गए। इससे फ़ायदा क्या होता है कि कभी भी आप एडिटेबल पॉली को यहाँ पर राइट क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हो इस मॉडिफायर को, आपका नॉर्मल आ जाएगा सारा एक्सट्रूड रेक्टेंगल। मगर एक बार अगर आप राइट क्लिक करके करते हो कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, तो ये सारी हिस्ट्री डिलीट हो जाती है। ना ही आप रेक्टेंगल के आप डायमेंशन चेंज कर पाओगे, ना ही आप एक्सट्रूड में कोई चेंजेस कर पाओगे, ये पूरी तरह से गायब हो गया। कंट्रोल जेड करता हूँ, देखिए अभी हम एक्सट्रूड के भी डायमेंशन चेंज कर पा रहे हैं और रेक्टेंगल के भी यहाँ पर लेंथ विड्थ वगैरह चेंज कर पा रहे हैं हम। बट अगर हम राइट क्लिक करके एडिटेबल पॉली कर देते हैं तो ये सारे सेटिंग्स गायब हो जाते हैं। मगर यही फ़ायदा होता है अगर हम मॉडिफायर से अप्लाई करते हैं एडिटेबल पॉली कि हमारी हिस्ट्री यहाँ पर बची रहती है। आप अभी भी एडिटेबल पॉली हो गया ये, फिर भी हम एक्सट्रूड के यहाँ पर डायमेंशन चेंज कर सकते हैं और रेक्टेंगल के भी डायमेंशन चेंज कर सकते हैं। तो ये होता है फ़ायदा यहाँ मॉडिफायर से एडिटेबल पॉली करने का। एक और ऑप्शन मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एज ले लूँगा और ये वाला और ये वाला एज, दोनों एज सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर मैं इसमें कनेक्ट ऑप्शन नीचे देखते हैं, कनेक्ट ऑप्शन कनेक्ट कर दूंगा। दो सेगमेंट्स ऐड करेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पर एक ऐड हुआ है, यहाँ पर एक ऐड हुआ है, मगर ये कॉर्नर्स पे चाहिए हमें, तो मैं पहले फिनिश कर लेता हूँ इनको। अब इनको सेगमेंट्स को मूव कैसे करेंगे, जस्ट क्लिक करेंगे, क्लिक करके ऐसे मूव कर सकते हैं सेगमेंट्स को। दोनों सिलेक्ट होंगे तो दोनों मूव होंगे, एक को सिलेक्ट करेंगे और ये यहाँ तक मूव हो गया। ये तो अंदाजे रख रहे हैं, एक्यूरेटली रखना है तो स्नैप को ऑन करना होगा। तो एक्यूरेटली मूव करना है तो यहाँ पर देखिए ये हमने सिलेक्ट कर लिया मूव आइकॉन और यहाँ पर स्नैप को ऑन कर दिया है। यहाँ से इसको क्लिक करेंगे और ऐसे ड्रैग करके इस पॉइंट पे रख देंगे, ये आ गया सेम पॉइंट। इसी तरह इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पर ड्रैग और यहाँ पर एक्यूरेटली रखना होगा इस पॉइंट पे। एंड पॉइंट मिलेगा आपको यहाँ पर, ये आ गया एंड पॉइंट पे, दोनों पे एक्यूरेटली रख दिया। आप, आप ऐसे अंदाजे भी रख सकते हो, ऐसे 3ds max में चलता है थोड़ा बहुत अंदाजे काम करते हो तो नो प्रॉब्लम। इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर और वहाँ पर, स्नैप फिलहाल ऑफ कर देता हूँ, एस फॉर स्नैप। इन दोनों को कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर जितने भी स्टेप्स चाहिए, एक दो तीन, तीन स्टेप आ जाएंगे, फिनिश। पॉलीगॉन, पॉलीगॉन का शॉर्टकट यहाँ पर फोर प्रेस करता हूँ तो ये वाला ले लूँगा, इसको एक्सट्रूड करेंगे, राइट क्लिक एक्सट्रूड, यहाँ पर टेन इंच फिनिश। नीचे का एक्सट्रूड करेंगे ट्वेंटी इंच पे, सिलेक्ट राइट क्लिक एक्सट्रूड, यहाँ पर कर देंगे ट्वेंटी इंचेस फिनिश। ये सही आ गया हमारा, एक दो तीन और ये चौथा स्टेप। हो सकता है स्टेप्स बड़े हुए हों, यहाँ पर ज़्यादा हो गया स्टेप, बट आप यहाँ पर थोड़ा तीन स्टेप ऐड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। या फिर आप प्लिंथ की हाइट यहाँ पर कम रख लीजिए, प्लिंथ की हाइट हमने ढाई फीट रखी थी, आप दो फीट रखिए या फिर डेढ़ फीट रखिए, तो कम स्टेप में आप यहाँ पर काम चला सकते हैं। तो ये हो गया हमारा हेडरूम। हमने यहाँ पर नहीं बनाया है हेडरूम, जो स्टेयर्स का यहाँ पर पोर्शन होता है हेडरूम, वो हमने नहीं बनाया है क्योंकि फ्रंट व्यू से हो सकता है कि वो नज़र ना आए हमारे कैमरा व्यू में। तो जो चीज़ें आपको नज़र नहीं आ रही उन चीज़ों को आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि, अ, बैक साइड कोई नज़र नहीं आ रहा है तो बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, एक्स्ट्रा काम हो जाएगा आपका, काम बढ़ेगा सिर्फ। तो हेडरूम अगर नज़र आ रहा है तो आप उसको भी यहाँ पर डाल सकते हो। तो हेडरूम के लिए अगेन मुझे क्या करना होगा, रेक्टेंगल वगैरह बनाना होगा, उसके लिए प्लान मुझे चाहिए इसका, तो प्लान को साइड में रखना होगा हमें।
कॉपी कर लेता हूँ। अब ये आ गया। अब इसमें एक बस आपको लाइन से इसके वॉल्स बनाने हैं, डोर्स फिट करना है और इसको मूव करके यहाँ पर रख देना है, ठीक है। तो ये आप हेडरूम बना सकते हो। तो वीडियो बड़ा होने की वजह से मैं हेडरूम आपको नहीं बताऊंगा, बाकी चीज़ें मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप चाहो तो इसमें भी कुछ पैरापेट वॉल लगा सकते हो। ये जो हमारा पोर्च एरिया है इसमें पैरापेट वॉल लगा सकते हो, और चाहो तो ये वाला जो है पूरा पोर्च यहाँ तक भी ले सकते हो, यहाँ तक एंड तक। तो इसके लिए हम इसका जो है मॉडिफाई करने की, इसके लाइंस को मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। लाइन यहाँ पर सेगमेंट ले लेता हूँ, इस सेगमेंट को सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर स्नैप को ऑफ कर देता हूँ, सेगमेंट को सिलेक्ट करके बढ़ा लूँगा यहाँ तक। तो इस तरह सेगमेंट कभी भी आप ले सकते हो। लाइन में आपका लाइन के सेटिंग हो जाएंगे। अब हम एक्सट्रूड पे क्लिक करेंगे, हमारा एक्सट्रूड हो जाएगा। देखिए हमारा पोर्च इजीली ऐड हो गया। मेरा प्लान गायब हो गया, यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा। जेड, जेड प्रेस करेंगे हमारे सामने आ जाएगा। तो कभी भी अगर आपका ड्राइंग गायब हो जाता है तो आप जेड प्रेस कर सकते हो। एक्चुअली इसमें एक और कॉलम की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर, तो मैं इसी को एक और मूव करके यहाँ पर भी लगा लेता हूँ। इनको थोड़ा सा अंदर रखना होगा। एक्चुअली इसके लाइंस रेक्टेंगल के थोड़े से स्ट्रेट नहीं आए हैं, तो हम रेक्टेंगल के लाइंस को थोड़ा स्ट्रेट कर लेते हैं। इस पॉइंट को यहाँ से ले लेंगे सेगमेंट, ये स्ट्रेट, ये वाला भी टॉप व्यू से परफेक्टली देखना है आपको। इसको भी बड़ा करके, ये ठीक है, ये तो नीचे चला गया। स्नैप से कभी-कभी हो सकता है ऐसा प्रॉब्लम, इसको हम ऊपर कर लेते हैं। ओके, एक्सट्रूड, ये अब स्ट्रेट हो गया। अब इसी को देखिए मैं क्या करता हूँ, इसी को शिफ्ट प्लस ड्रैग करके क्लोन कर लेता हूँ और इसमें एक्सट्रूड को डिलीट कर देता हूँ। एक्सट्रूड को डिलीट, तो यहाँ पर सिर्फ स्केच बच जाएगा। सॉरी, क्लोन हो गया था तो ये भी चेंज हो गया। कंट्रोल जेड, क्लोन नहीं करना है, कॉपी करना है, कॉपी करना है। ओके, कॉपी करने से इसको डिलीट करेंगे तो ये नहीं होगा। तो ये अब मैं क्या करने वाला हूँ, इसको, इसको एक्सट्रूड करूँगा। इसको मैं दो फीट ले लेता हूँ, टू फीट, कैप ऑफ। अब इसको शेल करूँगा। ओके, ये हो गया। अब इसको मूव करके मैं रख दूँगा। स्नैप ऑन, ये पॉइंट जो है यहाँ से मूव यहाँ पर रख दीजिए। पोर्च का भी पैरापेट वॉल आ गया यहाँ पर। तो यही मेथड्स है 3ds max में कुछ भी ड्रॉ करने के लिए। अब प्लेन ले लूँगा, नॉर्मल प्लेन, और यहाँ पर एक बड़ा सा ग्राउंड प्लेन ड्रॉ करूँगा। इसका कलर थोड़ा सा मैं लाइट कर देता हूँ।
एक ग्राउंड प्लेन आ गया हमारा, ग्रिड ऑफ, ये बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है एक्चुअली। देख सकते हैं हमारा प्लान जो है यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। बस इसमें हमें अब टेक्सचर एंड कलर करना है, उसके बाद उसमें हमें लाइट्स वगैरह, सन वगैरह अप्लाई करना होगा और उसके बाद फाइनल रेंडरिंग इमेज तैयार करना होगा। और इमेज तैयार करने के बाद भी उसमें फ़ोटोशॉप में एडिटिंग भी करना पड़ता है थोड़ा बहुत। तो ये स्टेप्स होते हैं। तो ये तो हमने घर बना लिया है। अब हम देखने वाले हैं यहाँ पर मटेरियल टेक्सचर। तो मटेरियल एंड टेक्सचर कैसे हम 3ds max में बना सकते हैं उसका बेसिक कंसेप्ट हम देखेंगे। इसको मैं स्लाइड करके छोटा कर लेता हूँ। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी प्लान में अगर आप बनाते हो तो उसमें टेक्सचर एंड मटेरियल जितना एडवांस बनाएंगे उतना रियल आपको इमेज मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर मैं इसमें अब टेक्सचर्स बनाने वाला हूँ। तो टेक्सचर्स बनाने के लिए आपको यहाँ पर प्रेस करना है एम, एम फॉर मटेरियल। तो मटेरियल एडिटर देखिए एम से ओपन हो जाएगा। हो सकता है थोड़ा सा मटेरियल एडिटर यहाँ पर अलग नज़र आए क्योंकि मैं लेटेस्ट वर्जन 2023 यूज़ कर रहा हूँ, बट ऑप्शन सेम ही है, वो कुछ अलग नहीं है। तो ये बेसिक मटेरियल एडिटर है और एक एडवांस मटेरियल एडिटर भी आता है मोड्स में, स्लेट मटेरियल एडिटर, स्लेट इस तरह का। इसमें आप इस स्पेस में मटेरियल बना सकते हो। वैसे तो मुझे यही ज़्यादा अच्छा लगता है, इसी में आप ज़्यादा अच्छे से कर सकते हो काम, बट अभी आप बिगनर हो तो मैं ज़्यादा एडवांस नहीं जाऊंगा, तो यहाँ पर कॉम्पैक्ट मटेरियल एडिटर का ही यूज़ करूँगा। जो भी मटेरियल बनाएंगे यहाँ पर इस स्लॉट में आपको नज़र आएंगे। जो भी मटेरियल के सेटिंग है नीचे आपके यहाँ पर पैरामीटर्स हैं। तो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स की तरफ मैं नहीं जाऊँगा यहाँ पर। तो मुझे यहाँ पर वॉल के कलर्स बनाने, ओके, वॉल के कलर्स बनाने हैं तो यहाँ पर बेस कलर एंड रिफ्लेक्शन, यहाँ पर बेस कलर आपको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। बेस कलर, यहाँ पर बेस कलर ले लीजिए, जो भी, अ, घर को आपको कलर देना है, जिस टाइप का भी कलर देना है वो कलर आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए इस तरह का कलर चाहिए, ओके, बेस कलर आ गया, बन गया यहाँ पर। देखिए रफनेस थोड़ा सा रफ रखना चाहते हो तो रफनेस की वैल्यू बढ़ा सकते। और यहाँ पर क्या आता है कि अगर आपको थोड़ा सा चमकीला बनाना है अपने पेंट को, जैसे कि ऑयल पेंट होता है या फिर कोई, अ, ग्लास वगैरह होता है, तो चमकीला बनाने के लिए यहाँ पर देखिए ग्लॉसीनेस है, ग्लॉसीनेस, ग्लॉसीनेस करेंगे तो यहाँ पर चमकीला बनेगा आपका जो भी मटेरियल है, उसमें चमक ऐड होगी। तो रफनेस यहाँ पर आप वैल्यू अगर चेंज करते हो तो यहाँ पर चमक ऐड होगी। ग्लॉसीनेस भी वही चमक के लिए होता है, देखिए ग्लॉसीनेस में चमक ऐड होती है हमारे मटेरियल में। मगर ये वॉल है, नॉर्मल पेंट है, तो चमक वगैरह की ज़रूरत नहीं है। अप्लाई कैसे करेंगे मटेरियल बनाने के बाद, just drag and drop, apply हो गया, ड्रैग एंड ड्रॉप। अब इसमें भी अलग से मटेरियल अप्लाई करना होगा, ड्रैग एंड ड्रॉप, इस तरह से नीचे भी कर सकते हैं। तो पूरा एक ही मटेरियल आ गया। इसी तरह दूसरे स्लॉट में जाके दूसरा कलर बना सकते हो यहाँ पर।
ओके कर लेता हूँ, ये आ गया। ड्रैग एंड ड्रॉप के अलावा सिलेक्ट करके भी, सिलेक्ट सिलेक्ट, दो ऑब्जेक्ट मैंने सिलेक्ट किए, प्लिंथ एंड पैरापेट वॉल। इस पर क्लिक करके यहाँ पर देखिए असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, जस्ट अप्लाई हो जाएगा। इस तरह से भी आप मटेरियल्स को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ओके, जस्ट आपको यहाँ से क्लिक करके यहाँ पर असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन करना है, मल्टीपल ऑब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हो। ये वाला यहाँ पर असाइन मटेरियल टू सिलेक्शन, इसको सिलेक्ट करेंगे, ये वाला कर देते हैं इसमें। तो ये बेसिक मटेरियल हमने बना लिया है। अब थोड़ा एडवांस मटेरियल बनाते हैं। तो मटेरियल एडवांस मटेरियल बनाने के लिए आपके पास इमेजेस चाहिए, बिटमैप कहते हैं 3ds max में। बिटमैप इमेजेस के थ्रू आप टेक्सचर बना सकते हो। किस तरह के इमेजेस होते हैं तो ये देखिए, यहाँ पर जो मटेरियल नज़र आ रहे हैं ये हमारे इमेजेस हैं, ये फोटोज़ हैं। याद रखिए ये फोटोज़ एकदम एक जैसे हैं, देखिए सीमलेस कहते हैं, सीमलेस है एकदम। ये वाला थोड़ा सीमलेस नहीं है, इसमें इधर शेडो है, इधर कम शेडो है, इधर ब्राइटनेस ज़्यादा है, ऐसा नहीं, एकदम सीमलेस चाहिए इस तरह के। तो ये टेक्सचर्स हैं, जनरली स्क्वायर टाइप के शेप होते हैं टेक्सचर के, अलग अलग टेक्सचर बहुत सारे हैं, ऑटोडेस्क की तरफ से है ये, और कुछ मैंने गूगल से भी डाउनलोड किए हुए हैं। देखिए ये गूगल से आप बहुत सारे टेक्सचर्स डाउनलोड कर सकते हो, आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। आपको बस टाइप करना है टेक्सचर्स, टाइल्स टेक्सचर या फिर वुडन टेक्सचर, ऐसे टाइप करना है, आपको मिल जाएंगे। तो ये टेक्सचर्स हैं, इसके थ्रू भी हम बना सकते हैं। डोर्स के भी टेक्सचर हैं, देखिए डोर के डिज़ाइन के टेक्सचर मेरे पास यहाँ पर है। तो ये मैंने सारे अपने कोर्स में दिए हुए हैं जो कि Udemy और CADDapp में अवेलेबल है, उन सब में मैंने ये फाइल्स ऑलरेडी दिए हुए हैं, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो ये सारे टेक्सचर अब हमें यूज़ करके अपने 3ds max में मटेरियल बनाना है। देखिए कैसे बनाते हैं। तो अब हम थर्ड स्लॉट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जाना है फिजिकल मटेरियल। अब फिजिकल मटेरियल में करना क्या है कि यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पर एक चीज़ करना होगा, कुछ मटेरियल्स यहाँ पर नज़र नहीं आते तो इस एरो पे क्लिक कीजिए, शो इनकम्पैटिबल मटेरियल यहाँ पर ऑन कीजिए, शो शो इनकम्पैटिबल, इस पर क्लिक कीजिए। बहुत सारे एक्स्ट्रा मटेरियल भी आपको शो होने लगे। देखिए ऑटोडेस्क का भी एक मटेरियल का पूरा लाइब्रेरी आ जाता है यहाँ पर, जैसे कि देखिए सिरेमिक मटेरियल यहाँ पर है, टाइल मटेरियल है, देखिए टाइल्स के बहुत सारे, डबल क्लिक करके देखिए टाइल्स का मटेरियल आ जाएगा। तो अभी ये मटेरियल नज़र नहीं आ रहा एक्चुअली, तो मटेरियल नज़र आने के लिए, ये सारे मटेरियल नज़र आने के लिए रेंडर भी यहाँ पर हमें सेट करना पड़ता है। दूसरा कोई मटेरियल लेके देखते हैं नज़र आता है या नहीं। Material render is change to Arnold, okay. तो अर्नॉल्ड में मटेरियल यहाँ पर कुछ सेटिंग करना होता है, देखिए यहाँ पर जाना है, इसे ड्रैग करना है रेंडर सेटिंग में, render setup F ten shortcut है, अगर यहाँ मटेरियल नज़र नहीं आ रहा तो ये देखिए रेंडर यहाँ पर अर्नोल्ड है। यहाँ पर अगर आपने वीरे इंस्टॉल किया हुआ है प्लगइन या फिर कोरोना प्लगइन इंस्टॉल किया है वो भी दिखाई देगा। तो फिलहाल स्कैन लाइन जो 3ds max का है उसको सिलेक्ट करते हैं, या फिर क्विक हार्डवेयर रेंडर देख लेते हैं क्या है। क्विक हार्डवेयर रेंडर में रख लेता हूँ इसको। और अब देखते हैं यहाँ पर ऑटोडेस्क का मटेरियल, फैब्रिक के भी बहुत सारे मटेरियल हैं। डबल क्लिक, देखिए फैब्रिक का मटेरियल आ रहा है। ये अप्लाई करने के बाद ही समझ आएगा आपको। बट यहाँ पर याद रखिए कि ऑटोडेस्क के रेडीमेड बहुत सारे मटेरियल हैं। ग्लास मटेरियल भी यहाँ पर है, ग्लास का मटेरियल, ग्लास के देखिए clear glass, blue glass, green glass. तो रेडीमेड मटेरियल आप जस्ट सेलेक्ट कीजिए स्लॉट को, फिजिकल मटेरियल ग्लास ले लीजिए, यहाँ पर ब्लू ग्लास ले लेता हूँ, तो आ गया ब्लू ग्लास मटेरियल। अप्लाई कर सकते हो ड्रैग एंड ड्रॉप। और बनाना है तो कैसे बनाएंगे, स्लॉट को सिलेक्ट करेंगे, फिजिकल मटेरियल, इसको पहले मैं छोटा कर लेता हूँ, सारा छोटा कर लेते हैं। यहाँ पर मटेरियल में जाएंगे, जनरल में जाएंगे एंड यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर फिजिकल मटेरियल। और वीरे मटेरियल बनाना है तो यहाँ पर आपको वीरे मटेरियल लेना होगा, वीरे इंस्टॉल करना होगा उसके लिए आपको। तो वीरे के लिए हम वीरे मटेरियल यूज़ करते हैं और 3ds max में अभी हम 3ds max का फिजिकल मटेरियल ले रहे हैं। तो फिजिकल मटेरियल ले लिए यहाँ पर। और यहाँ पर देखिए सेम वही ऑप्शन जो फिजिकल मटेरियल नॉर्मल स्लॉट में हम लोग जब आते हैं तो वो फिजिकल मटेरियल ही होता है, बट हमने अभी फ़िलहाल चेंज कर दिया था उसको, ऑटोडेस्क मटेरियल हमने यूज़ कर लिया था, इसलिए मैंने फिजिकल मटेरियल अगेन इसमें अप्लाई कर दिया है। तो सेम ऑप्शन मिलेंगे बेस कलर वगैरह यहाँ से, बट यहाँ पर जो स्लॉट मिल रहा है आपको, यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हो तो आप इसमें मैप सेलेक्ट कर सकते हो। मैप्स क्या होता है, तो किसी भी एडवांस मटेरियल को बनाने के लिए आपको मैप्स का यूज़ करना पड़ता है। और मैप्स में जाना है यहाँ पर आपको, देखिए bit map, bit map lookup option आ रहा है यहाँ पर। तो बिट मैप ऑप्शन होगा, इस पर डबल क्लिक कीजिए, ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फ़ोटो सिलेक्ट करना होगा, जस्ट फोटो में चल जाइए। तो यहाँ पर मैं चला जाता हूँ गेम्स, अ, टेक्सचर फोल्डर में, और टेक्सचर फोल्डर में मैं ले लेता हूँ, कोई भी टेक्सचर ले सकते हो ऐसे, जो भी आपको बनाना है, ये वाला लेना है, डबल क्लिक। देखिए यहाँ पर मटेरियल बन गया। यहाँ पर बनाना है सिलेक्ट, ऑलरेडी फिजिकल मटेरियल है, हमें सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ से। जनरल में फिजिकल मटेरियल ऑलरेडी, हाँ वीरे मटेरियल बनाएंगे तो वीरे मटेरियल सिलेक्ट करना होगा यहाँ पर। अब फिजिकल मटेरियल तो है यहाँ पर, अब यहाँ पर जाएंगे अगेन इस पॉइंट पे मैप सेलेक्ट करने के लिए, बिट मैप आ रहा है तो बिट मैप पे डबल क्लिक, कोई भी मटेरियल ले, ले सकते हैं, जो भी मटेरियल आप चाहते हो, ठीक है, डबल क्लिक। अब डोर का मटेरियल मुझे बनाना है, डोर का मटेरियल मैं इसमें सेलेक्ट कर लेता हूँ, या फिर ये छः स्लॉट तो फुल हो गए, नीचे आते हैं, नीचे एक एक्स्ट्रा स्लॉट ले लेते हैं, और इसमें हम अब बनाएंगे बिटमैप लेके डोर का मटेरियल।
तो यहाँ पर टेक्सचर एंड डोर्स, जो डोर अप्लाई करना है वो वाला मटेरियल ले ले लीजिए। सब गूगल से डाउनलोड किए हैं मैंने। ये वाला थोड़ा स्टाइलिश ले लेते हैं। तो ये आ गया डोर का मटेरियल। अप्लाई करके देखते हैं अब हम। ये डोर है हमारा, इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जाके ये assign material to selection, drag and drop भी कर सकते हो, अप्लाई हुआ या नहीं, ड्रैग एंड ड्रॉप करके देखते हैं। एक्चुअली दिखाई नहीं दे रहा है हमारा मटेरियल, अप्लाई हो गया है। ओके, अगर दिखाई नहीं दे रहा तब क्या करेंगे? दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको U V W map apply करना होगा। याद रखिए, जब भी आप किसी ऑब्जेक्ट में बिटमैप के थ्रू मटेरियल अप्लाई करोगे तो आपको U V W modifier apply करना होगा। U V W map modifier ये आपको लिस्ट में मिल जाएगा, U V W modifier. Okay, यहाँ पर मैंने शॉर्टकट ऐड किया हुआ है। तो जस्ट इस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही देखिए हमारा यहाँ पर डोर का मटेरियल शो होने लगा। अभी शो नहीं हो रहा था, अब शो होने लगा। तो याद रखिए बिटमैप के मटेरियल में आपको यूज़ करना ही पड़ेगा यहाँ पर U V W map. इससे बहुत सारे एडवांस सेटिंग मिल जाते हैं यहाँ पर आपको। देखिए जैसे कि प्लेनर, सिलेंडर, स्पेरिकल, जिस टाइप का आपका शेप होगा, जैसे डोर का शेप यहाँ पर प्लेनर है या बॉक्स शेप का है, तो यहाँ से आपको बॉक्स शेप सिलेक्ट करना होगा। अगर आप किसी सिलेंड्रिकल, जैसे कि ये कॉलम है, सिलेंड्रिकल शेप में अप्लाई करेंगे तो यहाँ से सिलेंड्रिकल लेना होगा। ठीक है, तो फिलहाल प्लेनर ही लेंगे हम। और प्लेन लेके यहाँ पर और सेटिंग क्या क्या मिल जाते हैं देखिए, आप क्या कर सकते हो, इसमें जाके गिज्मो लेकर, गिज्मो में जाकर ये देखिए गिज्मो से मूव भी कर सकते हो इस तरह से। इसको स्केल करके छोटा भी कर सकते हो, रोटेट लेकर इसको रोटेट भी कर सकते हो। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, तो गिज्मो का ये फ़ायदा होता है, कहीं पर भी एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर जाना है गिज्मो में, गिज्मो में जाने के बाद इसको मॉडिफाई कर सकते हो मटेरियल को आप। ओके, तो ये वाला मटेरियल हमने अप्लाई कर दिया। अगेन मैं एम फॉर मटेरियल जाता हूँ और कहीं पर अप्लाई करना है कोई मटेरियल आपको, तो जैसे कि यहाँ पर टाइल का मुझे मटेरियल चाहिए तो यहाँ पर जाऊँगा, बनाऊँगा मैं यहाँ पर मैप, बिट मैप, और मैं टाइल मटेरियल यहाँ पर ढूंढूंगा। ये टेक्सचर मैंने दिए हुए हैं, तो टाइल्स देखते हैं, ये वाले टाइल्स अप्लाई करना है तो इसको डबल क्लिक, ये आ गया, ड्रैग एंड ड्रॉप, ये अप्लाई हो गया। तो अप्लाई होने के बाद इसको क्लोज करता हूँ मैं। अब देखिए यहाँ पर सही से नज़र नहीं आ रहा, यहाँ पर सही से नज़र नहीं आ रहा टाइल, या फिर टाइल की साइज़ बड़ी नज़र आ रही है, तो इसको चेंज करना होगा आपको, मॉडिफाई करना होगा। कैसे? यहाँ पर जाना होगा, U V W map इस पर अप्लाई करना होगा आपको, इस पर क्लिक करके U V W map. अभी देखिए सही से नज़र नहीं आ रहा क्योंकि ये बॉक्स शेप का है, तो बॉक्स सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से बॉक्स सेलेक्ट कर लिया, बट टाइल की साइज़ यहाँ पर बड़ी लग रही है मुझे, तो मैं यहाँ पर U V W map के अंदर जाऊँगा, गिज्मो में जाऊँगा और गिज्मो लेके स्केल कर दूंगा हमारे टाइल्स को। देखिए मूव करके इसको मूव कर दूंगा, परफेक्टली मैच करेंगे इसे।
ये देखिए, ये टाइल मटेरियल अप्लाई कर दिया यहाँ पर। इसी तरह यहाँ पर अप्लाई करना है, M for material, new material बनाएंगे। यहाँ पर लेंगे बिटमैप, और बिटमैप में जो अच्छा लगे वो ले लीजिए। ये ले लेता हूँ मैं, ड्रैग एंड ड्रॉप, आ गया, नज़र नहीं आ रहा। U V W map, box shape, अभी भी ये नज़र नहीं आ रहा है बॉक्स शेप के बाद भी, तो हम इसको गिज्मो ले लेंगे और यहाँ पर स्केल करके देखते हैं इसको। आई थिंक हमने कुछ गलती की है यहाँ पर। ओके, एम फॉर मटेरियल, ये मटेरियल हमारा है, सिलेक्ट असाइन, ठीक है, असाइन कर लिया। अब यहाँ पर जाएंगे, ओके, यहाँ पर हिस्ट्री है। एक्चुअली इसको राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली करना होगा। एडिटेबल पॉली करने के बाद ही ठीक से मटेरियल अप्लाई होता है, ठीक है। उसके बाद यू वी डब्ल्यू मैप, अब यू वी डब्ल्यू मैप करते ही देखिए यहाँ पर आ गया। अब देखिए एडिटेबल पॉली करना होगा आपको, उसके बाद ही आप मटेरियल ठीक से अप्लाई कर पाएंगे। तो ये वाला अब यहाँ से जाएंगे, गिज्मो छोटा कर देंगे, ये हमारा टाइल्स है। यहाँ पर बॉक्स शेप ले लेंगे। ओके, बॉक्स में सही नज़र आता है क्योंकि हमारा स्टेयर भी यहाँ पर बॉक्सी शेप का है, तो इसमें अगर कुछ आपको इस तरह से स्केल वगैरह एक साइड में कुछ करना है तो कर सकते हैं। ओके, अब ग्रेनाइट का एक यहाँ पर इस इनके लिए मैं एक मटेरियल तैयार कर देता हूँ, बिटमैप, ये ब्लैक वाला ले लेते हैं, drag and drop, drag and drop. तो इसमें भी मुझे right click convert to editable poly, इसको भी right click convert to editable poly, and then U V W map, box shape, इसको भी select, U V W map, box shape. देखिए बॉक्स शेप अभी करते ही अच्छे से नज़र आने लगे। ओके, और कुछ मटेरियल बना लेते हैं, ये वाला ले लेते हैं, एक कॉलम्स में अप्लाई कर देते हैं। F four, F four press करके लाइन्स हाइड हो जाएंगे। अब नीचे ग्राउंड, ग्राउंड में जो भी अप्लाई करना है ग्रास वगैरह, एम फॉर मटेरियल, आप ग्रास बना सकते हो, ग्रास मटेरियल कैसे, बिटमैप के थ्रू। जस्ट, uh, ग्रास का इमेज आपको चाहिए होगा, तो यहाँ पर ग्रास वगैरह के इमेज देखते हैं हम, यहाँ पर तो नहीं है। यहाँ पर देखते हैं ग्रास, जी फॉर ग्रास, देखिए यहाँ पर है, ठीक है, यही वाला ग्रास ले लेता हूँ मैं, ड्रैग एंड ड्रॉप। तो ये तो ग्रास आ गया, बट इसमें साइज़ बहुत बड़ी आ रही है, तो इसमें यू वी डब्ल्यू मैप और प्लेन, प्लेन ही है, यहाँ पर प्लेन ही रखेंगे, बट गिज्मो को यहाँ पर लेके स्केल कर देंगे।
ओके, आप चाहो तो इसके कंपाउंड वॉल भी बना सकते हो। अब जस्ट लास्ट हमारा डोर विंडोज़ के लिए ग्लास मटेरियल रह गया है। ये डोर के लिए, इस डोर के लिए मैं यहाँ पर हमारा डोर है, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। सिलेक्ट यहाँ से U V W map apply कर देते हैं, हो गया काम। अब ग्लास मटेरियल ले लेते हैं। अब ग्लास मटेरियल तो हम बना नहीं सकते फ़िलहाल, बेसिक के लिए मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा ग्लास मटेरियल। यहाँ पर हमारा जो ऑटोडेस्क का रेडीमेड हमने लिया था वो वाला यहाँ पर है, तो उसी को अप्लाई करेंगे। तो देखिए कैसे अप्लाई करेंगे। अगर हम यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करते इसको, तो यहाँ पर देखिए ड्रैग एंड ड्रॉप, तो ये पूरा जो विंडो होगा पूरा ग्लास का हो जाएगा, इसके फ्रेम भी ग्लास के। तो ऐसा तो नहीं चाहिए हमें। कंट्रोल जेड करता हूँ मैं, बस ग्लास में अप्लाई करना है। तो ग्लास के लिए आपको क्या करना होगा, अब इसमें थोड़ा प्रोसेस बड़ा हो रहा है। यहाँ पर right click convert to editable poly करना होगा, पॉलीगॉन लेना होगा, इस दोनों को पॉलीगॉन को सिलेक्ट करना होगा और डिटैच ऑप्शन आता है इसमें, डिटैच, इस दोनों पॉलीगॉन को डिटैच। अब एम फॉर मटेरियल, अब ग्लास मटेरियल अगर हम इन दोनों में अप्लाई, इसमें क्या हुआ, ओनली ग्लास में अप्लाई होगा, और इस फ्रेम के लिए अलग मटेरियल। तो यहाँ पर स्लॉट तो ख़त्म हो गए, अब तो बढ़ा सकते हो आप स्लॉट थ्री बाई टू को यहाँ पर फाइव बाई फाइव कर सकते हो। देखिए एक्स्ट्रा स्लॉट आ गए। राइट क्लिक करना है और यहाँ पर जितने ज़्यादा स्लॉट चाहिए उतना सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब हमें एल्यूमिनियम का मटेरियल चाहिए अपने फ्रेम के लिए, तो यहाँ पर राइट इस पर हम फिजिकल मटेरियल में जाएंगे और ऑटोडेस्क में देखेंगे हम रेडीमेड हमें मिल जाए तो अच्छा है। मेटल्स एंड एल्यूमिनियम है यहाँ पर, aluminium, okay, aluminium material apply कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर है aluminium, drag, dark, flat, black चाहिए तो ब्लैक ले लेते हैं हम, ब्लैक एल्यूमिनियम कोटेड, ये ड्रैग एंड ड्रॉप। तो देखिए विंडो में भी अप्लाई कर दिया। इसी तरह हमें सारे विंडोज़ को करना होगा। ओके, इसका शॉर्टकट तरीका भी है, थोड़ा सा एडवांस है, इसलिए मैं इस वीडियो में उसे एक्सप्लेन नहीं कर सकता। आने वाले एडवांस वीडियो में आपको वो चीज़ें सीखने को मिलेंगी, या फिर आप हमारे Complete Course को बाय कर सकते हो, उसमें मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है। तो इस तरह से डिटैच करके हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं अपने मटेरियल को। तो ये हमने सीख लिया है मटेरियल कैसे बनाना है, मटेरियल को कैसे अप्लाई करना है, विंडोज़ के मटेरियल और ऑटोडेस्क के मटेरियल को कैसे हमें यूज़ करना है, बिटमैप इमेज के थ्रू कैसे हम मटेरियल बना सकते हैं, यूवीडब्ल्यू मैप कैसे अप्लाई करना है, उसमें क्या-क्या सेटिंग्स होते हैं, सारी चीज़ें हमने यहाँ पर मटेरियल एंड टेक्सचर में देख लिया है। अब लास्ट टॉपिक यहाँ पर हम देखने वाले हैं जो कि है रेंडर। अब हम जो है यहाँ पर एडवांस एक प्रोजेक्ट का यहाँ पर रेंडर निकालने वाले हैं जो कि रियलिस्टिक रेंडर होगा और कोरोना सॉफ्टवेयर का यूज़ करके हम इसका रेंडर निकालेंगे, क्योंकि हमें 3ds max में जो रेंडर मिलता है वो उतने अच्छे क्वालिटी का नहीं होता, इसलिए हमें कोरोना या फिर वीरे यहाँ पर प्लगइन के थ्रू रेंडर निकालना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कि हम एडवांस रियलिस्टिक रेंडरिंग कैसे कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर फाइनल रेंडरिंग देखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने एक फाइनल प्रोजेक्ट को लोड कर लिया है जिसमें हमने मटेरियल, टेक्सचर और यहाँ पर सारे एलिमेंट जो भी होते हैं उसे हमने यहाँ पर डाल दिया है। आप देख सकते हैं कि ट्रीज वगैरह भी डाल दिया है, टेक्सचरिंग भी यहाँ पर की हुई है, सारी चीज़ें हमने इसमें कर रखी है। और अब हमें बस यहाँ पर फाइनल रेंडर इसका करना है। तो अगर आपको इस सेम प्रोजेक्ट का कंप्लीट ट्यूटोरियल देखना है तो आप हमारे 3ds max course को CADDapp में एक्सेस कर सकते हो। CADDapp में मैंने इस कंप्लीट प्रोजेक्ट का ट्यूटोरियल डाला हुआ है, आप वहां से इस प्रोजेक्ट को एक्सेस कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर जो हमने प्रोजेक्ट बनाया उसका front view, top view and left view हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। मैं यहाँ पर चाहूँ तो सेंटर पे क्लिक करके हमारे पर्सपेक्टिव व्यू को बड़ा कर सकता हूँ। देखिए यहाँ पर बड़ा हो गया। मैं इस पर्सपेक्टिव व्यू को अल्ट प्लस डब्ल्यू प्रेस करके बड़ा भी कर सकता हूँ ताकि मैं इस व्यू में अभी काम कर पाऊँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारे ट्रीज वगैरह हैं, यहाँ पर बहुत सारे एलिमेंट्स हमने ऐड किए हुए हैं। ये सारे जो एलिमेंट्स हैं मैंने गूगल से डाउनलोड किए हुए हैं। वेबसाइट का नाम है आर्चिव थ्री डी डॉट इन। तो आर्चिव थ्री डी डॉट इन पे जाके आप ये सारे एलिमेंट्स, रेडीमेड एलिमेंट डाउनलोड कर सकते हो। याद रखिए इन सबको बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है, ये सारे इंटरनेट में अवेलेबल होते हैं, सारे ट्रीज अवेलेबल होते हैं, आप वहां से ले सकते हो। अगर आपको ये रेडीमेड फाइल्स आपको चाहिए तो हमारे CADDapp में सारे फाइल्स अवेलेबल हैं, आप वहां से जाकर ले सकते हो। तो यहाँ पर हमें फाइनल रेंडरिंग के लिए हमारा प्रोजेक्ट रेडी करना है। तो फाइनल रेंडरिंग की से पहले हमें इसमें कुछ चीज़ें ऐड करनी होती है, जैसे कि कैमरा एंड लाइट्स। तो कैमरा एंड लाइट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे प्रोजेक्ट में फाइनल रेंडरिंग के लिए। तो उसको कैसे ऐड करना है देखते हैं। तो यहाँ पर आप अगर जाते हो तो यहाँ पर आपको देखिए लाइट्स ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर कैमरा ऑप्शन दिखेगा। तो हमें अगर यहाँ पर लाइट्स में जाते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे लाइट्स मिलेंगे। और अगर आपने कोरोना प्लगइन या फिर वीरे प्लगइन इंस्टॉल किया है तो वीरे और या फिर कोरोना के कैमरा और लाइट्स भी आपको नजर आएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर लाइट्स में हमें कोरोना नजर आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर देखिए कोरोना सॉफ्टवेयर का प्लगइन यहाँ पर इंस्टॉल कर रखा है। मार्केट में बहुत सारे प्लगइन अवेलेबल हैं ताकि हम 3ds max में उसे इंस्टॉल करके रियलिस्टिक रेंडर यहाँ पर बना पाएं। तो मैंने यहाँ पर देखिए कोरोना का यहाँ पर प्लगइन इंस्टॉल किया हुआ है, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर कोरोना लाइट्स हमें मिल रहा है। कोरोना सन भी यहाँ पर है। तो हमें लाइट्स पहले यहाँ पर सेट करने होंगे। तो मुझे ये डे लाइट के लिए रेंडरिंग करना है तो मैं यहाँ पर कोरोना सन ले लूंगा।
कोरोना सन लेने के बाद मैं यहाँ पर कोरोना सन को इस डायरेक्शन से अप्लाई कर दूंगा। देखिए क्लिक एंड ड्रैग एंड ऊपर की तरफ हम इसे उठा देंगे। देखिए ड्रैग करके यहाँ पर ऊपर की तरफ ले जा सकते हैं। क्लिक करेंगे, ये हमारा सेट हो गया। देखिए ये कोरोना सन हमने यहाँ पर सेट कर लिया। आप चाहो तो 3ds max का भी सन यूज़ कर सकते हो, बट 3ds max का जो सन वगैरह है या फिर लाइट्स है उतने एडवांस नहीं है, तो इसलिए आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप प्लगइन इंस्टॉल कीजिए वीरे या फिर कोरोना। अगर आपको सिंपल रखना है तो कोरोना प्लगइन बहुत अच्छा है, बिगनर्स के लिए कोरोना प्लगइन बेस्ट है। ओके, तो यहाँ पर हमने सन देखिए यहाँ पर सेट कर लिया है और हमारा अब नेक्स्ट काम है यहाँ पर कैमरा सेट करना हो। इस प्रोजेक्ट का फोटो लेने के लिए हमें एक कैमरा यहाँ पर सेट करना होगा। तो यहाँ पर आपको जाना है, देखिए कैमरा ऑप्शन। कैमरा ऑप्शन में देखिए यहाँ पर अलग-अलग टाइप के कैमरा है, मगर मुझे यहाँ पर कोरोना कैमरा यूज़ करना है। आप चाहो तो फिजिकल टारगेट कैमरा भी यूज़ कर सकते हो, जो कि 3ds max में ऑलरेडी अवेलेबल है, बट मैंने कोरोना इंस्टॉल किया हुआ है तो कोरोना कैमरा मुझे यहाँ पर मिल रहा है। इस पर क्लिक करूँगा और किस तरह से अप्लाई करूंगा देखिए क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो इस तरह से फोकस इस तरफ आ जाएगा। देखिए ये आ गया हमारा कोरोना कैमरा सेट। अब मैं थोड़ा सा अल्ट प्लस मिडल माउस दबा के इसको ऑर्बिट करूंगा, डब्ल्यू प्रेस करके थोड़ा सा कैमरे की हाइट मैं ऊपर करूंगा, क्योंकि देखिए अभी जो है कैमरा बिल्कुल ग्राउंड में है तो हमें ठीक से हमारा प्रोजेक्ट नज़र नहीं आएगा। अगर आपको कैमरा व्यू देखना है तो क्या करेंगे, अल्ट प्लस डब्ल्यू करेंगे। यहाँ पर अभी चार व्यूज़ ओपन है, वैसे हमें चार व्यू की ज़रूरत नहीं है, मैं दो व्यू में यहाँ पर स्विच कर लेता हूँ। तो देखिए दो व्यू में यहाँ पर स्विच कर लिया। अब देखिए दो व्यू में स्विच करने के बाद मैं यहाँ पर इस व्यू में सी प्रेस करता हूँ। यहाँ पर सी प्रेस करने से आपको कैमरा व्यू नजर आएगा, जो भी कैमरे में नजर आ रहा है वो यहाँ पर नजर आएगा। या फिर आप ऐसे भी जा सकते हो, देखिए यहाँ पर ऑप्शन है एक कॉर्नर पे कैमराज एंड कोरोना कैमरा, इस तरह से जाएंगे तो कैमरा एक्सेस कर पाएंगे। तो सी फॉर कैमरा व्यू, तो कैमरा में देखिए अभी क्या कैसा नजर आ रहा है ये। तो आप यहाँ से इस तरह से ड्रैग भी कर सकते हो। यहाँ से इस तरह से ड्रैग करोगे तो देखिए कैमरा भी ऊपर की तरफ मूव हो रहा है। देखिए ऊपर की तरफ कैमरा मूव होगा इस तरह से, या फिर आप यहीं से इस कैमरा को क्लिक कीजिए और इस तरह से ऊपर की तरफ मूव कीजिए। देखिए आप चाहो तो इसको लेफ्ट राइट भी कर सकते हो, अगर व्यू में सही से नज़र नहीं आ रहा है आपका तो आप इस तरह से कैमरा को अच्छे से ओरिएंटेशन दे सकते हो। ये हमने पोजीशन कर लिया है हमारा कैमरा। अब जैसा कि हमने यहाँ पर जो है कैमरा ऐड किया हुआ है, ये कैमरा, कैमरे के भी सेटिंग्स यहाँ पर बहुत सारे आते हैं, ठीक है। ये सारे सेटिंग्स कैमरा के यहाँ पर, कोरोना कैमरा के। यहाँ पर आपको एक बटन पे क्लिक करना होता है। यहाँ पर नीचे अगर आएंगे, यहाँ पर ऑटोमेटिक वर्टिकल टिल्ट पे आपको क्लिक करना होगा। थोड़ा सा ये जो है वर्टिकल वॉल्स जो हैं थोड़े एंगल में नज़र आते हैं, उसके लिए आपको ऑटोमेटिक वर्टिकल टिल्ट पे ऑन करना होगा यहाँ पर। तो ये वाला एक सेटिंग करना होगा और यहाँ पर सन पे जाके, सन में जाने के बाद add Corona sky environment, add Corona sky environment पे क्लिक करना होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, कोरोना का स्काई ऐड हो जाएगा। तो ये फिलहाल दो सेटिंग मैंने बता दी है आपको। और भी ज़्यादा अगर कॉम्प्लिकेटेड की तरफ जाऊंगा तो आपको बिगिनर्स में ये सारी चीज़ें समझ नहीं आएंगी, तो इसलिए मैं ज़्यादा कॉम्प्लेक्स की तरफ नहीं जाता हूँ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर रेंडर सेटिंग्स देखेंगे। तो यहाँ पर मैं ड्रैग करूँगा और ये देखिए यहाँ पर रेंडर सेटिंग मिलेंगे, शॉर्टकट है एफ टेन, एफ टेन दबाता हूँ मैं यहाँ पर, या फिर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो ये रेंडर सेटिंग हमारे ओपन हो गए। अब रेंडर सेटिंग में क्या-क्या सेट करना है देखिए, यहाँ पर तो रेंडर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप कोरोना में रेंडर करना चाहते हो या फिर 3ds max के डिफ़ॉल्ट रेंडर यूज़ करना चाहते हो, जैसे कि स्कैन लाइन, ये सब आपको ऑलरेडी मिलेंगे 3ds max में। कोरोना या फिर वीरे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आपको रियलिस्टिक रेंडर करना है तो आपको कोरोना या फिर वीरे ज़रूर यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं कोरोना का यहाँ पर रेंडर सिलेक्ट कर लेता हूँ। और कौन से व्यू को हमें रेंडर करना है, तो मुझे रेंडर करना है कैमरा व्यू। देखिए यहाँ पर कोरोना कैमरा व्यू मुझे रेंडर करना है। अब कोरोना कैमरा व्यू सिलेक्ट कर, कर लिया मैंने, इस व्यू को मुझे रेंडर करना है। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आपके इमेज की रिजोल्यूशन क्या होने वाली है। मीन्स आप फुल एच डी, एच डी या फिर फोर के में अपनी इमेज को क्रिएट करना चाहते हो तो यहाँ पर रिजोल्यूशन सेट करना होगा आपको। अभी जैसे कि 2500 बाय 1800 का रिजोल्यूशन है, मीन्स टू के से भी ये थोड़ा सा ऊपर है का क्वालिटी हमें मिलेगा। तो टू के क्वालिटी याद रखिए, जितना क्वालिटी हाई रखेंगे रेंडर के लिए उतना ही ज़्यादा टाइम लगेगा। और रेंडर के लिए याद रखिए हाई स्पेसिफिकेशन का आपके पास कंप्यूटर भी होना चाहिए, वरना आपका कंप्यूटर जो है हैंग होने के पॉसिबिलिटीज ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर विड्थ एंड हाइट मैंने यहाँ पर सेट कर ली है। अब मैं क्या करूँगा, इस कैमरा व्यू में जाऊँगा और शिफ्ट प्लस एफ प्रेस करूँगा। Shift plus F, shift plus F से मुझे क्या नजर आएगा, एक बॉक्स नजर आएगा। यहाँ पर देखिए ये बॉक्स मुझे दिखा रहा है कि हमारा कितना व्यू रेंडर होने वाला है। ओके, तो देखिए ऊपर, अ, स्काई बिल्कुल नजर नहीं आ रहा, तो मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा इसको ऐसे नीचे कर लूंगा, तो अब मेरा स्काई भी यहाँ पर नजर आएगा। तो इस तरह से आप सेट कर लीजिए। ये जो रेक्टेंगल है इतना व्यू मुझे मिलना, मिलने वाला है यहाँ पर रेंडर में। तो शिफ्ट प्लस एफ से ये ऑफ भी हो जाता है, शिफ्ट प्लस एफ से यहाँ पर ऑन भी कर सकते हो। अब बाकी के जो सेटिंग्स है वो जब आप कोरोना इंस्टॉल करोगे तभी आपको ये सारे सेटिंग्स मिलेंगे, वरना 3ds max में ये सेटिंग्स नहीं होते। मैं बता देता हूँ फिर भी आपको, सीन में आपको यहाँ पर पासेज सेट करने हैं, जितने ज़्यादा पासेज होंगे उतनी ज़्यादा क्लैरिटी आपको मिलेगी। आपको जनरली लिमिट पासेस की कम से कम 150 तो रखना ही है, तो 150 कम से कम आप यहाँ पर रख लीजिए। और बाकी के सेटिंग्स नहीं भी करेंगे तो चलेगा। रेंडर एलिमेंट में कुछ पोस्ट प्रोडक्शन वर्क के लिए हमें यहाँ पर कुछ रेंडर एलिमेंट ऐड करने होते हैं, तो ये सारे रेंडर एलिमेंट यहाँ से ऐड करने होंगे आपको। ऐड ले लीजिए और यहाँ पर direct emission, indirect, reflect, refract, translucency और सी मास्किंग आईडी और सी टेक्स्ट मैप, इन सबको यहाँ पर ऐड कर लीजिए। बस क्लिक करना है, क्लिक करना है सब में कंट्रोल प्रेस करके और यहाँ पर ओके कर देना है। तो ये सारे ऐड कर लीजिए ताकि आप यहाँ पर फोटोशॉप में इसको और भी ज़्यादा एडिट करके इन्हेंस कर सको। तो फोटो को फाइनल टचअप देने के लिए आपको फोटोशॉप में एडिट करना होगा, तो उसके लिए ये सारे सेटिंग्स आपको यहाँ पर करने पड़ेंगे, ये सारे फोटोज ऐड करने पड़ेंगे। अब यहाँ पर डायरेक्टली आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर रेंडर में क्लिक कर सकते हो। रेंडर में जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा वैसे ही हमारा रेंडर यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। देखिए कुछ एरर से मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ प्री सेटिंग्स भी किए हुए थे, लाइक स्काई वगैरह के पहले से मैंने सेटिंग्स किए हुए थे, तो स्काई वगैरह भी यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो इसी तरह आप कुछ देर अगर वेट करते हो तो आपको यहाँ पर फाइनल आपका रेंडर इमेज मिल जाएगा। अब मैं इसे स्टॉप करता हूँ। यहाँ पर इमेज को सेव करने के लिए यहाँ पर जाना है आपको, देखिए सेव, और यहाँ पर इमेजेस को सेव करना है। फॉर्मेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जेपेग या फिर पीएनजी। पीएनजी में फुल क्लैरिटी में आता है तो यहाँ पर पीएनजी सिलेक्ट कर सकते हो आप, ओके। तो यहाँ पर मैं कैंसिल कर देता हूँ यहाँ पर और इसे क्लोज कर देता हूँ, इसे भी क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा फाइनल रेंडर है। इसमें मैंने फोटोशॉप में कुछ थोड़ी बहुत एडिटिंग भी की हुई है, तो इसलिए थोड़ा सा इमेज जो है इन्हेंस हो गया यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर ये प्रोजेक्ट जो है बहुत ही ज़्यादा क्लियर हमें मिला है। कोरोना का रेंडर हमने इसमें यूज़ किया हुआ है। ये सारे जो एलिमेंट्स हैं ट्री वगैरह मैंने डाउनलोड किए हुए हैं गूगल से। अगर आपको ये सारे एलिमेंट्स चाहिए तो आप हमारे 3ds max course को CADDapp से एक्सेस कर सकते हो, उसमें सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी अवेलेबल की हुई हैं। तो ये हमारा हो गया। और कुछ चीज़ें मैं दिखा देता हूँ आपको, जैसे कि हमने बताया था कि पोस्ट प्रोडक्शन के लिए आपको कुछ इमेजेस यहाँ पर मिलेंगी, तो कुछ इस तरह की इमेजेस आपको यहाँ पर मिलती हैं पोस्ट प्रोडक्शन फोटोशॉप में करने के लिए। तो इनका यूज़ करके आप फोटोशॉप में अपने फ़ोटो को और भी ज़्यादा रियल बना सकते हो और भी ज़्यादा उसमें इन्हेंस कर सकते हो। तो इन फोटोज़ का भी यूज़ करना है, आपको फाइनल इमेज इस तरह का मिलेगा। ये प्रोजेक्ट मैंने अपने कोर्स में अवेलेबल कर रखा है। इस वीडियो में जितना हो सका मैंने बिगनर्स के लिए 3ds max को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। इन सभी चीज़ों को आप प्रैक्टिस कीजिए और भी एडवांस चीज़ें आपको सीखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे मैं और भी एडवांस चीज़ें डालने वाला हूँ। और अगर आपको कंप्लीट सर्टिफाइड कोर्स करना है तो आप हमारे CADDapp को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या फिर Udemy dot com में भी हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।